हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। टीम की ओर से मैं रमन मिश्रा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल मैंने लाइव के तौर पर क्लासेस ली थी जिसमें मैंने मार्च महीने के प्रथम सप्ताह से संबंधित लगभग 60 प्रश्नों को आपके सामने रखा था जो एग्जाम के दृष्टि से बहुत ज़रूरी हैं। 22 मार्च को जो आपकी परीक्षा इस समय बीओ की लगी हुई है, इन्हीं के दृष्टिगत इस समय इन सारे करेंट्स को मैं आपसे लगातार करवा रहा हूं। टीम की ओर से पूरी मेहनत है कि आपको लगभग छः महीने के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करा दिए जाएं जो कि आपके बीओ एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगे। इन करंट अफेयर्स का पीसीएस प्रीलिम्स में भी बहुत बड़ा आपको रोल अदा करना होगा, ठीक है, यानी ये वो सीरीज उसमें भी आपके बहुत अच्छे से काम आएंगे। इसीलिए इस सीरीज को जो भी लोग उत्तर प्रदेश एसआई या UPSSSC की किसी भी परीक्षा के लिए तैयारी करा, कर रहे हैं वो सभी बहुत ध्यान से देखें, ठीक है। इसकी महत्वपूर्ण भूमिका हर एक आपके लोक सेवा आयोग चाहे किसी राज्य की आप दे रहे हैं सभी में समान रूप से बराबर साबित होगी। इसीलिए इस सीरीज को रामबाण के तौर पर रखा गया है। आज मैं लाइव ना होके रिकॉर्डेड फॉर्म में आपके सामने हूं क्योंकि आज जो प्रश्नों को रखा है मैंने ये लगभग 250 प्रश्न से ऊपर हैं, ठीक है, जिनको लाइव में कराना एक तरीके से बहुत लंबा वक्त ले जाएगा, इसीलिए मैंने इन सभी को जो है आपके उसमें सेलेक्ट किया है, रिकॉर्डेड फॉर्म में किया है। तो जो लोग नए मित्रगण हैं वो सारे लोग चैनल सब्सक्राइब कर लें। मार्च की वीडियो पड़ी हुई है उसको देख लीजिए। ऐसे लगभग छः महीने तक, ये अभी फरवरी है, जनवरी भी मिल जाएगा, फिर दिसंबर 19 का, फिर नवंबर, ऐसे ही सब कुछ मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा। आगामी जो भी परीक्षाएं होंगी सभी के लिए डेली बेसिस पर हमारे यहाँ करंट की सीरीज चलती ही चलती है, उसको ज़रूर अटेंड करिए, ठीक है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है जो नए मित्रगण हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए शुरुआत कर रहा हूँ मैं आपके सामने, ठीक, इस सीरीज के बारे में कुछ ज़रूरी सूचनाएं जो नए मित्र हमसे जुड़े हैं उन सभी के लिए। भाई ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए ये है कि कुछ चीज़ें विशेष तौर पर आप लोग ज़रूर ज्वाइन करें। इसमें आपका, ठीक है, ये फरवरी माह की करंट है ना कि जनवरी की, सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है। दूसरी बात, फेसबुक का हमारा ग्रुप है Pariksha Plus, इससे ज़रूर ज्वाइन हो जाए। इन पर एग्जाम ओरिएंटेड बहुत सारी जानकारियां मिलेंगी। सारी की सारी पीडीएफ आपकी Pariksha Plus हमारे टेलीग्राम पर दी जाती है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी वहां होती है, इसलिए Pariksha Plus आपको जरूर ज्वाइन करना है, ठीक है, टेलीग्राम चैनल। तीसरी चीज, इस पर एक क्लास नहीं कि सिर्फ आपको करंट, लगभग सभी क्लासेस, जीएस की क्लासेज अलग होती हैं, ठीक है, लाइव क्लासेज अलग होती हैं, कुछ और भी चीज़ें इंफॉर्मेशन होती, बीच बीच में टीम के कोई ना कोई सदस्य के तौर पर लाइव भी मिलते हैं, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ इसकी बेल आइकन पुश कर दे ताकि समय पर आपको लाइव की नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारे जितने भी प्रोग्राम होते हैं वो हमारी वेबसाइट Pariksha Plus dot O R G पर होते हैं। साथ ही साथ हमारा ऐप गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करिए, Pariksha Plus डाल के सर्च करेंगे, इस पर बहुत सारी चीज़ें आपको लोअर मेंस के हो गए, ठीक है, फ्री डेमो टेस्ट हो गए, पीसीएस प्रीलिम्स का डेमो टेस्ट हो गया, ये सब आपके उपलब्ध है। जल्दी वन रक्षक और अन्य परीक्षाओं के जो है इस पर आपको टेस्ट अपलोड कर रहे मिल जाएंगे, तो आपको ये भी ज्वाइन करना है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश विशेष की हमारी अभी श्रृंखला मैंने प्रश्नों की कराई है, लगभग 500 प्रश्न उसमें है, प्लस अभी 200 250 प्रश्नों के करीब मैं इसके करंट कराऊंगा, तो 800 प्रश्नों की एक सीरीज है। उसको जो लोग परचेज करना चाहें वहीं ऐप से डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं, आपको संपूर्ण पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है, और पूरी क्लासेज मिल जाएंगी। अब मैं क्वेश्चंस की ओर बढ़ रहा हूं, तो कंसंट्रेट हो जाए। दूसरी बात, मैं लाइव नहीं हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको जवाब कमेंट नहीं करना है, ठीक है, आपको अपने जवाब जरूर कमेंट करना है। लास्ट में मैं उतना वक्त आपको दूंगा कि आप जवाब अपने कमेंट कर ले, वीडियो देख रहे हैं तो जवाब कमेंट करने करते रहना है, आलस्य मत बरतें, क्योंकि जब आप पूरी तरीके से कंसंट्रेट होंगे तभी, ठीक है, दिलो दिमाग का पूरी तरीके से जुड़ाव उस वीडियो के साथ बनेगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत कर रहा हूं, सारे लोग ध्यान दें। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसे दिल्ली का नया पुलिस कमिश्नर बनाए जाने की घोषणा की गई है। विकल्प कह रहा है एस एन श्रीवास्तव, अमित प्रधान, देवनाथ प्रधान या एस के चतुर्वेदी। अगर इसमें से विकल्प आपका सही विकल्प देखा जाए कि कौन सा वह व्यक्ति रहा जिसे दिल्ली का नया पुलिस कमिश्नर बनाया गया है, तो हमेशा इसमें जो सही उत्तर होगा ध्यान रखिएगा, एस एन श्रीवास्तव वह व्यक्ति हैं जिनको दिल्ली का नया पुलिस कमिश्नर बनाए जाने की घोषणा हुई है, ठीक है। ये अमूल्य पटनायक का स्थान लेंगे किसका, इससे पहले यहां पर दिल्ली के जो पुलिस कमिश्नर थे अमूल्य पटनायक थे, उनका स्थान अब आप लेने जा रहे हैं कौन, एस एन श्रीवास्तव, तो इनको मत भूलिएगा, ठीक है। अभी दिल्ली में हिंसा जो हुई थी कुछ दिन पहले, उसमें इनकी जो तैनाती थी ये विशेष आयुक्त, विशेष पुलिस आयुक्त लॉ एंड ऑर्डर के तौर पर थी, ठीक है। विशेष पुलिस आयुक्त इनको बनाया गया था लॉ एंड ऑर्डर के लिए। अब इनको दिल्ली पुलिस का नया कमिश्नर जो है बनाए जाने की घोषणा हुई है। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा है, सामान्य सा प्रश्न है लेकिन इसमें सब कुछ आपका कवर होगा, खासकर फरवरी वाले में आपका विशेष रूप से कवर होगा जो चीजें आपकी ये रही आर्थिक समीक्षा वाली। आर्थिक समीक्षा 2019-20 द्वारा भारत में भोजन की थाली का अर्थशास्त्र किस नाम से दर्शाया गया है? Thalinomics, food to finance, plate to pocket, pocket and plate. अगर इसमें सही उत्तर देखें कि भोजन, भारत में भोजन की थाली को का अर्थशास्त्र जो है किस नाम से दर्शाया गया है, तो इसको नया नाम दिया गया है थालीनॉमिक्स। आर्थिक समीक्षा 19-20 में इसको थालीनॉमिक्स नाम दिया गया है, यानी एक आम आदमी, थालीनॉमिक्स का मतलब क्या हो गया कि एक आम आदमी है वो हो अपने दैनिक जो उसकी पौष्टिक थाली होती है, यानी जितना एक भरपूर भोजन माना जाता है, उस भोजन की में किए जाने वाले खर्च की यह समीक्षा है थालीनॉमिक्स, थाली, ठीक है। यानी एक व्यक्ति अपने भोजन पर कितना रुपए खर्च करता है प्रतिदिन, इसी को थालीनॉमिक्स दिया गया। पूरे भारत के लिए जो हर व्यक्ति आपका भुगतान करता है, यानी एक जो है टाइम का खाना खाने के लिए, इन सभी का अध्ययन है आपका, ठीक है। चलिए, और इसमें अगर देखा जाए सबसे जरूरी बात और क्या निकल के आई है, इसमें यह कहा गया है कि दो हज़ार छह सात से लेकर के अगर 2019-20 तक देखा जाए, 2006-7 से लेकर 2019-20 तक देखा जाए तो भारत में शाकाहारी थाली की वहनीयता में 29 परसेंट का सुधार हुआ है। 29 परसेंट लोग अब शाकाहारी में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को शामिल कर रहे हैं। 2006-7 से लेकर के 19-20 के दरमियान इतने वर्षों के अंतराल पर थाल जो शाकाहारी थालियां भारत में हैं, इनमें कहीं ना कहीं 29 परसेंट का सुधार दिखाई दे रहा है, यानी शाकाहार में लोग अब लगभग सबको शामिल कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, तीसरा नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है कि आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार ट्रिलियन डॉलर में जीडीपी के संदर्भ में दुनिया का शीर्ष 10 अर्थव्यवस्थाओं में भारत की अर्थव्यवस्था कौन से स्थान पर है। अगर देखा जाए 19-20 की जो हमारी आर्थिक समीक्षा रही, इसमें ट्रिलियन डॉलर में जीडीपी देख लें, किसके संदर्भ में, दुनिया के संदर्भ में देखें, टॉप टेन जो आपकी अर्थव्यवस्थाएं हैं इनमें से भारत की रैंकिंग के बारे में जब हम बात करेंगे तो भारत आपका पांचवें स्थान पर है। सी विकल्प आपका सही है, ठीक है। आपको बोलते भी रहना है, मान लीजिए बहुत आलस्यपन हो गया तो जहां बैठे हैं, जहां वीडियो देख रहे हो वहां पर बोलते ही रहो, ठीक है, कि ये सही है, बी सही है, सी सही है। इससे क्या होगा, हमारा आपका जुड़ाव एक अच्छी तरीके से होगा। तो भारत जो है अर्थव्यवस्था, अगर भारतीय अर्थव्यवस्था देखें तो दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, ठीक है, सी विकल्प में जो दिया हुआ है। अगर वर्ष 2019 के अनुसार हम बात करें तो 2019 में भारत की अर्थव्यवस्था का आकार 2.9 ट्रिलियन था। कितना? 2.9 ट्रिलियन डॉलर हमारी इकॉनमी रही है। अब इसको 5 ट्रिलियन जो है इकॉनमी की ओर ले जाने का लक्ष्य है, ठीक है। चलिए, तो इसको समझ गए ना, 2.9 ट्रिलियन डॉलर इस समय हमारी इकॉनमी है, इसको हम दो गुना लगभग करने चाह रहे हैं, पांच ट्रिलियन इकॉनमी बनना चाह रहा है भारत, ठीक है। तो टॉप टेन में हम पांचवें नंबर पर इस समय वर्तमान में हैं। तीसरे के बाद चौथा नंबर प्रश्न आपके सामने है। चौथा नंबर प्रश्न पूछा है, मुख्य आर्थिक सलाहकार जो कृष्ण मूर्ति सुब्रमण्यम है ने वित्त वर्ष 2020-21 में कृषि और इससे जुड़े क्षेत्र में कितना प्रतिशत वृद्धि का अनुमान जताया है। अगर इसमें देखें कि सही उत्तर आपका क्या हो सकता है तो हमेशा ध्यान रखिए जो आर्थिक सलाहकार हैं, मुख्य आर्थिक सलाहकार जिनका नाम कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है, इन्होंने 2020-21 के लिए जो बातें कही हैं, आर्थिक आपकी जो ग्रोथ के बारे में बात किया है, इकोनॉमिक ग्रोथ अगर हम परसेंटाइल में देखें तो वो इनके अनुसार 2.8 प्रतिशत है, यानी सी विकल्प आपका सही है। जिन लोगों ने भी चुना है एकदम सही है भाई। जो कारोबार में हमारी सुगमता है इसको बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है कि कारोबार में जो भारत में सुगमता है इस चीज़ को बढ़ाया जाए ज़्यादा से ज़्यादा और लचीले श्रम कानून अपने यहाँ लाए जाएं। ऐसा उन्होंने परिभाषित किया है कि भारत में लचीले आपके श्रम कानूनों का लाना भी बहुत जरूरी है। समझ गए? इससे क्या होगा, जो आपके देश के अधिकतर जिले हैं इनमें रोजगार का सृजन बहुत ज्यादा होगा। जब रोजगार का आपका सृजन बढ़ेगा तो साथ ही साथ क्या होगा, इसमें 20-21 के बारे में अगर हम बात करें, 2020 से लेकर के 21 के बारे में, ठीक है, इसमें कृषि और जो आपके अन्य मतलब इससे संबंधित क्षेत्र हैं उनमें 2.8% रोजगार की बढ़ोतरी होगी। समझ गए? तो 20-21 में कृषि और अन्य क्षेत्रों से संबंधित 2.8% रोजगार के बढ़ने की आशंका है। अगला है, ठीक है, संभावना है, आशंका, सॉरी। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि हाल ही में किस संगठन ने भुवन पंचायत पोर्टल लॉन्च किया? चलिए भाई, अगर वो भुवन पंचायत पोर्टल के बारे में बात किया जाए कि भुवन पंचायत पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो आप सारे लोग जानते हैं, घटना थी 29 जनवरी की, ठीक है, 2020 की। उस दिन इसरो के द्वारा जो है भुवन पंचायत पोर्टल लॉन्च किया गया है। बी विकल्प आपका सही है। ये भुवन जो पंचायत पोर्टल है, ठीक, इसका पूरा नाम अगर देखा जाए तो भुवन पंचायत 3.0 इसको उसने नाम दिया है इसरो ने, ठीक है। इस प्रोजेक्ट के तहत क्या करना है, ये प्रोजेक्ट विशेष तौर पर ग्राम पंचायत के सदस्यों के साथ मिलकर कार्य करेगी। किसके साथ? ग्राम पंचायतों के सदस्यों के साथ मिलकर कार्य करेगी। और यह पोर्टल इसरो की उपग्रह टेक्नोलॉजी के आधार पर कार्य कर रहा है। जो इसरो की सैटेलाइट्स हैं उनके आधार पर कार्य करता है। ये प्रोजेक्ट दो सालों तक चलना है। कब तक? दो सालों तक चलना है। और इस प्रोजेक्ट की सहायता से ग्रामीण विकास नियोजन में काफी ज्यादा जो है लाभदायक ये या लाभकारी ये साबित होगा। उसके लिए विशेष तरीके से इसरो का ये प्रोजेक्ट रहा। तो भुवन 3.0 पंचायत पोर्टल जो है इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है। समझ गए? पांच के बाद छह नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। छह नंबर आपसे बोल रहा है कि फरवरी माह में किस ई कॉमर्स कंपनी ने स्थानीय हस्तशिल्प को बढ़ावा देने हेतु गुजरात हथकरघा व हस्तशिल्प विकास कॉरपोरेशन के साथ ज्ञापन समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अगर देखा जाए कि फरवरी माह की यह घटना रही जिसमें ई कॉमर्स कंपनी ने स्थानीय हिल जो है हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए गुजरात हस्त जो है हथकरघा व हस्तशिल्प विकास कॉरपोरेशन के साथ एक समझौता किया। तो इसमें हमेशा ध्यान रखिएगा वो कंपनी आपकी है फ्लिपकार्ट। डी विकल्प जिन लोगों ने चुना है एकदम सही है भाई, डी विकल्प ही सही है। ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने गुजरात के हथकरघा व हस्तशिल्प विकास कॉरपोरेशन के साथ एक ज्ञापन पर समझौता किया है। ठीक है, ये समझौता क्यों किया गया है? क्योंकि स्थानीय शिल्प को बढ़ावा देना है। और ये फ्लिपकार्ट ने एक कुछ दिन पहले आपको याद होगा एक पहल चलाई थी जिसका नाम दिया था समर्थ। ठीक है, फ्लिपकार्ट की एक पहले जिसका नाम दिया गया था समर्थ, ये समर्थ का एक हिस्सा है, समर्थ का एक हिस्सा है जिसके द्वारा उसने क्या किया है, स्थानीय हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता किया है। समझ गए? सात नंबर प्रश्न आपके सामने है, बोला भारत की किस फुटबॉल खिलाड़ी ने किसी विदेशी फुटबॉल क्लब से जोड़ने वाली प्रथम महिला फुटबॉलर का गौरव प्राप्त किया? ठीक है, बताइए भारत की वह कौन सी खिलाड़ी है? ठीक है, इन चारों में से जिसने प्रथम महिला फुटबॉलर का गौरव प्राप्त किया है किसी विदेशी फुटबॉल क्लब से जुड़ने का। हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा भारत की वो खिलाड़ी बाला देवी है जिसने किसी विदेशी आपके फुटबॉल क्लब से जुड़ करके एक गौरव क्षण जो है भारत के लिए दिया है।
और ये भी ध्यान रखिएगा, ये यूरोपीय क्लब से जुड़ी हैं। किससे? यूरोपीय क्लब, जिसका नाम क्या है? अगर उस क्लब का हम नाम देखें तो इस क्लब का नाम है रेंजर्स, ठीक है, इस क्लब का नाम है रेंजर्स। रेंजर्स से ये जुड़ी फुटबॉलर बन गई हैं और इनकी अवधि जो है जुड़ने की अट्ठारह माह है, अवधि अट्ठारह माह है जुड़ने की, ठीक है। और बाला देवी भारतीय महिला टीम की जो आपकी फुटबॉल टीम रही है उसकी कप्तान भी रह चुकी हैं, समझ गए। आठ नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। आठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि किस अंतर्राष्ट्रीय स्मार्टफोन फर्म ने हाल ही में आईआईटी हैदराबाद के साथ अनुसंधान और विकास परियोजनाओं के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। अगर बात करें कि वो स्मार्टफोन जो है, स्मार्टफोन फोन फर्म कौन सी है जिसने आईआईटी हैदराबाद के साथ अनुसंधान और विकास परियोजनाओं के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा वो फर्म आपकी कौन सी है। चीनी का जो ब्रांड है अप्पो, ठीक है, ओप्पो के तौर पर आप जानते हैं। चीनी स्मार्टफोन ब्रांड ओप्पो ने विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी हैदराबाद के साथ एक हस्ताक्षर किया है, ठीक है, समझौता ज्ञापन किया है, जिसको आप मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बोलते हैं, ठीक है। अनुसंधान कार्य का जो मुख्य अनुसंधान है वो किस पर है? फोकस कैमरा पर, छवि प्रसंस्करण पर, फोकस कैमरा पर यह काम करेगा ओप्पो, और जो आपकी इमेज होती है उस पर कार्य करना है, ठीक है। साथ ही साथ बैटरी नेटवर्क हो गया 5G खासकर, सिस्टम प्रदर्शन हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, अन्य सारी चीज़ों को ये फीचर्स को अपने फ़ोन में कहीं ना कहीं बढ़ावा देने के लिए ऐसा इसने समझौता किया है। नौ नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। नौ नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार आगामी वित्त वर्ष के लिए आगामी वो आर्थिक वृद्धि दर कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? बताइए भाई। 19-20 के लिए जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ 2019-20 के लिए, इसमें आगामी वित्त वर्ष के लिए आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया? चलिए फटाफट आप सारे लोग जवाब कमेंट करिए। ध्यान रखिएगा छह से साढ़े छह प्रतिशत वो आपका रेट रखा गया है, आर्थिक वृद्धि दर रखी गई है जो आगामी 2019-20 के आगामी वित्त वर्ष के लिए होगी। समझ गए? आगे अगर इसमें बात करें इससे जुड़ी सारी चीजें, तो सर्वेक्षण में यह भी बताया गया कि पांच ट्रिलियन जो भारत का इकोनॉमी बनने का लक्ष्य है, ठीक है, पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनने का लक्ष्य है, उसमें उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए कुंजी जो है उसकी औद्योगिक क्षेत्र का प्रदर्शन होगा, ठीक है। उसकी कुंजी जो है, अगर हमारे यहाँ उद्योग क्षेत्र में बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा है तो फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बढ़ने की ओर हमारे लिए कहीं ना कहीं जो है ये फायदेमंद होगा। तो आगे बढ़ते हैं नौ के बाद दस नंबर पर। दस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। दस नंबर पूछ रहा है कि world games athlete of the year किस हॉकी खिलाड़ी को मिला है।
चलिए फटाफट अपने जवाब कमेंट करिए कि वो कौन सी हॉकी खिलाड़ी है जिसको World Games Athlete of the Year के तौर पर सम्मानित किया गया। हमेशा ध्यान में बनाए रखिएगा रानी रामपाल को। रानी रामपाल को World Games Athlete of the Year के तौर पर सम्मानित किया गया है और ये ऐसा करने वाली पहली हॉकी जो है प्लेयर हैं, पहली हॉकी खिलाड़ी हैं जिन्हें ये पुरस्कार मिला है, इसलिए ये आपका और ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। समझ गए? टेन के बाद इलेवन नंबर प्रश्न आपके सामने है। ग्यारह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि भारत ने किस वर्ष तक पांच ट्रिलियन डॉलर का सकल घरेलू उत्पाद हासिल करने का लक्ष्य बनाया है। पांच ट्रिलियन डॉलर हम कब तक हासिल कर लेंगे, हमारी जीडीपी पांच ट्रिलियन डॉलर कब तक जाएगी? फटाफट अपने जवाब कमेंट करते रहें। ध्यान रखिए वो हमारा जो अनुमान है ये 2024 से 25 तक है, हमारा जो लक्ष्य है ये 2024-25 तक है कि हम 2024-25 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर का सकल घरेलू उत्पाद हासिल कर लेंगे। ठीक है, इसके लिए भारत को अपने मूलभूत जो इसकी संरचना है इस पर 100 लाख करोड़ रुपए लगभग खर्च करने होंगे। 100 लाख करोड़ रुपए भारत जब अपने मूलभूत इंफ्रास्ट्रक्चर पर जो है खर्च करेगा तो 5 ट्रिलियन जो है इकोनॉमी को 2024-25 तक हासिल कर लेगा। 11 के बाद 12 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 12 नंबर सवाल आपसे कह रहा है चौंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का आयोजन किस राज्य द्वारा किया गया? ठीक है, चौंतीसवां थर्टी फोर्थ नंबर का जो सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला रहा ये किस राज्य के द्वारा किया गया है? हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा जब हम बात करेंगे वह राज्य कौन सा है, राज्य रहा आपका हरियाणा। ए विकल्प आपका सही होता है। ठीक है, ये थोड़ा सा जरूरी इसलिए है क्योंकि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हरियाणा के फरीदाबाद शहर में इस मेले का उद्घाटन किया है। कौन? जो इस समय मौजूदा प्रेसिडेंट हैं उनके द्वारा फरीदाबाद शहर में इसका उद्घाटन किया गया है। ठीक है, इसलिए ये थोड़ा सा जरूरी बनता है। इस साल उज्बेकिस्तान भागीदार देश और हिमाचल प्रदेश थीम राज्य है, समझ गए। और इस मेले का आयोजन 1987 से होता चला आ रहा है, उन्नीस सौ सतासी से शुरुआत है और इस बार ये चौंतीसवां सूरजकुंड आपका अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद 12 के बाद 13 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 13 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि आयुष्मान भारत के अंतर्गत जनवरी 2020 तक कितने स्वास्थ्य और वेलनेस केंद्रों की स्थापना की गई है। ठीक है, चलिए भाई फटाफट इसमें से अगर हम जवाब देखें कौन सा उत्तर आपका सही होगा, तो जनवरी अगर 2020 तक देखा जाए कि भारत में स्वास्थ्य और वेलनेस केंद्रों की स्थापना वो संख्या अट्ठाईस हजार पाँच है। सी विकल्प आपका राइट है। स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच में सुधार लाने और बड़े पैमाने पर सुधार जो है स्वास्थ्य सेवाओं को लोगों को उपलब्ध कराने की वजह जो है कराने के लक्ष्य से, ठीक है, या कराने की दिशा में दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सेवा योजना जिसको जिसका नाम क्या है, आयुष्मान भारत। ठीक है, आयुष्मान भारत ने 14 जनवरी 2020 तक कितना अट्ठाईस हजार पाँच।
ठीक है, स्वास्थ्य एवं वेलनेस केंद्रों की स्थापना की है। समझ गए? तो तेरह का सही विकल्प आपका सी है। आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर आपसे सवाल पूछ रहा है कि आर्थिक समीक्षा में सतत विकास लक्ष्य जो है, जिसको एस डी जी फोर नाम दिया गया है, के तहत किस वर्ष तक सभी लोगों को समावेशी एवं समान गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया? यानी एजुकेशन सभी को कब तक बराबर रूप से, समान रूप से गुणवत्तापूर्ण अगर देखा जाए सभी तक पहुंचाने का सरकार का लक्ष्य है, तो विकल्प आपका सी सही है। 2030 तक गवर्नमेंट ने यह प्रयास किया है कि सभी को, ठीक है, जो एस डी जी फोर है इसके तहत 2030 तक सभी लोगों को समावेशी एवं समान गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराया जाए। तो सी विकल्प आपका सही है। गवर्नमेंट इस चीज पर कार्य कर रही है कि 2030 तक सभी को समावेशी और संतुलित शिक्षा मिले। पंद्रह नंबर प्रश्न आपके सामने है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार 2018 में भारत में जितनी नई कंपनियों का गठन हुआ उनकी संख्या कितनी है? चलिए भाई, आर्थिक अगर हम समीक्षा देखें जो 2000 आपकी 18 की रही, इसमें अगर देखा जाए कितनी कंपनियों का गठन हुआ है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा उन कंपनियों की संख्या एक लाख चौबीस हजार है। एक लाख चौबीस हजार नई कंपनियां भारत में बनी हुई हैं, तो समझ सकते हैं कितना बड़ा आंकड़ा है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद पंद्रह के बाद सोलह नंबर प्रश्न आपके सामने है। सोलह नंबर सवाल आपसे कह रहा है कि आम बजट 2020-21 के तहत, ठीक है, 20-21 के तहत कितनी वार्षिक आय तक इनकम टैक्स को माफ कर दिया गया? इनकम टैक्स स्लैब के बारे में आपसे सवाल पूछा है। चलिए अपना जवाब कमेंट करिए और सही उत्तर मैं बता रहा हूं, फिर मिलान करिए। पांच लाख रुपए तक जो व्यक्ति आते हैं जिनकी वार्षिक आपकी आय पांच लाख रुपए है, उन्हें कोई भी टैक्स नहीं पे करना होगा। समझ गए? और पांच से जो साढ़े सात के बीच में आते हैं, पांच से साढ़े सात लाख के बीच में जिनकी सालाना इनकम है, उनको क्या करना है, दस परसेंट आयकर देना है। दस परसेंट उन पर इनकम टैक्स लगेगा। और जिनकी आय दस से साढ़े बारह लाख है, ठीक है, जिनकी आय जो है दस से साढ़े बारह लाख है, उनकी वार्षिक आय पर बीस परसेंट इनकम टैक्स है। दस से बारह पॉइंट पाँच के बीच में जो आते हैं लाख के बीच में, इनके बीस परसेंट इनकम टैक्स इनको सालाना देना होता है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। सोलह के बाद सत्रह नंबर प्रश्न आपके सामने है। सत्रह नंबर आपसे पूछा है कि बजट 2020 में भारत में मौजूद कितने पौराणिक स्थलों को पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किए जाने की बात कही गई है। चलिए भाई देखते हैं कि आखिर बजट 2020 में ऐसे कितने स्थलों को इस तरीके से डेवलप करने के बारे में बात किया गया, तो वो स्थलों की संख्या पांच है। पांच आपके ऐसे स्थल हैं जिनको पर्यटन विकास के क्षेत्र में 2500 करोड़ रुपए खर्च करके, कितने करोड़, 2500 करोड़ रुपए खर्च करके इन सभी को धीरे धीरे बढ़ाया जाएगा। उनमें कौन कौन से क्षेत्र हैं ये भी आप ध्यान रखिए। पहला तो आपका हस्तिनापुर का पड़ता है, उत्तर प्रदेश, ठीक है।
पहला हो गया हस्तिनापुर क्षेत्र, ये उत्तर प्रदेश वाला। दूसरी चीज अगर देखें शिवसागर क्षेत्र आपका है, इन सभी पर डेवलपमेंट कार्य होने हैं। शिवसागर क्षेत्र है, ये शिवसागर क्षेत्र आपका पड़ता है कहाँ पर? ये पड़ता है असम में, ठीक है, असम का शिवसागर क्षेत्र। तीसरा अगर देखा जाए तो धौलावीरा पर भी आ, सरकार काम करेगी, धौलावीरा पर कार्य करेगी। धौलावीरा आप जानते हैं गुजरात प्रांत में पड़ता है। चौथा जो है ये अधिचलनूर है, चौथा जो आपका नाम है ये नाम है अधिचलनूर नूर का, अधिचल नूर। ये प्रांत जो क्षेत्र पड़ता है ये क्षेत्र आपका पड़ता है कहां पर? ये क्षेत्र आपका तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है, ये तमिलनाडु का क्षेत्र है। और पांचवा जो क्षेत्र है ये राखीगढ़ी हरियाणा का है। पांचवा क्षेत्र आपका राखीगढ़ी हरि, हरियाणा का क्षेत्र है, तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। समझ गए, पांच क्षेत्रों को विकसित करने का लक्ष्य है हमारा। आगे बढ़ते हैं 18 नंबर प्रश्न पर। 18 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि वित्त मंत्री के बजट भाषण के अनुसार किस वर्ष तक भारत को टीबी मुक्त बनाने की घोषणा की गई? बताइए फटाफट, सही उत्तर क्या होगा? वित्त मंत्री के बजट के भाषण के अनुसार किस वर्ष तक भारत को टीबी मुक्त बनाने की घोषणा की गई? अगर इसमें सही उत्तर देखा जाए 18 नंबर प्रश्न में, हमेशा दिमाग में बना लो 2025 तक भारत को पूर्णतया टीबी मुक्त बनाने की घोषणा की गई है, ठीक है। बजट में ऐसा उन्होंने कहा कि किसानों के लिए दूसरी भी चीजें, बहुत सारी योजनाएं रही हैं, तो इस वीडियो को आप ध्यान से पूरा देखिए, सब कुछ कवर हो जाना है। आर्थिक को, बजट को, सब कुछ मैंने शामिल कर लिया है इसमें। तो 18 का सही जवाब होगा 2025 तक, ठीक है। और इस अभियान का जो नाम रखा गया है, इस अभियान को किस हिसाब से शुरू किया गया? टीबी हारेगा देश जीतेगा। क्या नाम दिया गया है? टीबी हारेगा और देश जीतेगा, इसी नाम से इस अभियान को शुरू किया गया है। तो इसको मत भूलिएगा कि टीबी हारेगा देश जीतेगा, कब तक? 2025 तक। समझ गए, आगे बढ़ लेते हैं। 18 के बाद 19 नंबर सवाल आप सभी के सामने है। 19 नंबर पूछ रहा, बजट 2020 के भाषण में वित्त मंत्री द्वारा किसानों को अपनी फसल जल्द से जल्द बाजार में पहुंचाने के लिए किस नाम से नई योजना आरंभ किए जाने की घोषणा की गई? चलिए भाई बताइए, किसानों की फसल बाजार में बहुत जल्द से जल्द पहुंचे, इसके लिए सरकार ने कौन सी एक नई योजना शुरू की है? हमेशा दिमाग में बना लीजिए, उस योजना का नाम कृषि जो है कृषि उड़ान योजना दिया गया है, कृषि उड़ान योजना, ठीक है। तो उड़ान योजना की, इस कृषि उड़ान योजना के तहत क्या किया जाएगा? किसानों की फसल को जल्द से जल्द मार्केट में पहुंचाना पहुंचाया जाएगा। समझ गए, ये विकल्प आपका इसमें सही है। 19 के बाद 20 नंबर पर बढ़ते हैं। 20 नंबर प्रश्न आपसे बोल रहा है कि बजट 2020 के अनुसार किस संस्थान में सरकार के एक हिस्से को बेचे जाने की घोषणा की गई? ठीक है, बजट 2020 में आखिर किस संस्थान को के एक हिस्से को बेचे जाने की घोषणा की गई है? तो आप सारे लोग जानते हैं वो संस्थान आपका एलआईसी है, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। इसके एक हिस्से को आईपीओ के माध्यम से बेचा जाएगा। ठीक है, अभी बहरहाल अगर देखा जाए भारत जीवन बीमा निगम में सरकार की जो हिस्सेदारी है यह सौ फीसदी है, लेकिन अब सरकार इस सौ फीसदी में से एक हिस्से को बेचने जा रही है। समझ गए? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। बीस के बाद इक्कीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। बीस नंबर सवाल, इक्कीस नंबर आपसे पूछा है कि निम्न में से किस बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए twenty four into seven iBax नाम से एक नई सेल्फ सर्विस डिलीवरी बुक जो है सुविधा लॉन्च की है। चले भाई बताइए, twenty four into seven iBax नाम से नई सेल्फ सर्विस डिलीवरी सुविधा लॉन्च की है, तो वो बैंक कौन सा है भारत का? अगर इसके बारे में बात किया जाए तो वो बैंक आपका है आईसीआईसीआई। ठीक है, सी विकल्प आपका सही है। आईसीआईसीआई बैंक ने अभी क्या किया है, twenty four into seven iBax नाम से एक सेल्फ जो है सर्विस डिलीवरी सुविधा शुरुआत की है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। इक्कीस के बाद बाईस नंबर प्रश्न आपके सामने है। बाईस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, आसान सा प्रश्न है, क्रिस्टीना म्लादेनोविच और टिमिया बाबोस की जोड़ी ने स्वीवेदी और स्टिकोवा को हराकर कौन सी बार वीमेंस डबल में ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीत लिया? ऑस्ट्रेलियन ओपन का जो डबल खिताब रहा वो क्रिस्टीना म्लादेनोविच और टिमिया बाबोस ने जीता है। तो ये कौन सा लगातार बार रहा है जब उन्होंने ऐसा किया है? ये लगातार दूसरी बार ऐसा रहा है जब इन दोनों की जोड़ी ने इन दोनों को हराया है। समझ गए? ऑस्ट्रेलियन ओपन में। तो अब मत गलत करिएगा, ये दूसरी बार रहा है। बाईस के बाद तेईस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। कह रहा ले, लियोनेल मेसी स्पेनिश फुटबॉल के इतिहास में कौन कितने मैच जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने? चलो भाई फटाफट जवाब दो। मेसी लगातार कितने मैच जो है जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो हमेशा ध्यान रखिएगा मेसी ने 500 मैच जीते हैं। अपने आप में एक बहुत ही अनोखा रिकॉर्ड है। ठीक है, पांच जीरो से इन्होंने football league Copa del Rey में हराया था स्पेन को, और स्पेन को हरा दिया, तो अब ये इनकी ये उपलब्धि भी पूरी हो गई कि ये 5000 मैच खेल चुके हैं। तेईस के बाद चौबीस, पांच हजार सॉरी पांच सौ। चौबीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि कौन सा देश दूसरी बार राष्ट्रमंडल का चौवनवां अध्यक्ष जो है सदस्य बना। ठीक है, फिफ्टी फोर्थ नंबर का सदस्य फिर से कौन बना है? तो ये प्रश्न भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमेशा दिमाग में बना लीजिए। वह देश आपका मालदीव है। मालदीव अभी क्या हुआ है, दूसरी बार राष्ट्रमंडल देशों में का चौवनवां सदस्य बन चुका है। तो चौबीस का विकल्प आपका ये सही होगा। ठीक है, मत भूलिएगा आप, क्योंकि मालदीव ने अभी कुछ दिन पहले इस्तीफा दे दिया था इससे निकलने का बाहर, लेकिन नए राष्ट्रपति का जब से चुनाव हुआ है तब से वो फिर से राष्ट्रमंडल देशों की सदस्यता उन्होंने ग्रहण की है। अगला है पच्चीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने। पच्चीस नंबर आपसे पूछ रहा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन का महिला वर्ग का सिंगल खिताब किसने जीता? अभी मैंने डबल वाला आपसे बात किया, अब सिंगल खिताब के बारे में बताइए कि किसने जीता। ठीक है, सिंगल खिताब, चलिए इसमें सही उत्तर की बात करें कि सिंगल खिताब जीतने वाली कौन नहीं, तो इसमें भी विकल्प आपका सही है, सोफिया केनिन ने, ठीक है, महिला वर्ग का सिंगल खिताब जीत लिया है। समझ गए?
एकदम कूल माइंड से रहो। पहले आप अपना जवाब कमेंट करिए। जो लोग मतलब ये समझ रहे हैं कि हमें लाइव का एकदम फुल माइंड चाहिए, वो कॉपी किताब लेकर बैठ जाओ भाई। जो मैं प्रश्न बोल रहा हूँ उत्तर देख के खट से अपने लिख लीजिए, सही हो रहे तो उसको टिक करते चलो, लास्ट में कमेंट करना, मैं जवाब दूंगा कि किसके कितने सही होते हैं। ठीक है, लास्ट में कमेंट करिएगा, मैं जवाब दूंगा कि हाँ भाई किस हिसाब से किसके कितने सही रहे। आगे बढ़ते हैं 25 के बाद 26 नंबर प्रश्न पर। 26 नंबर सवाल आपसे पूछ रहा है कि हाल ही में मैथ्यू सत्याबाबू का निधन हुआ, वह किस खेल से संबंधित हैं? चलिए बताइए, मैथ्यू सत्याबाबू का निधन हुआ है, सत्यबाबू का, ये किस खेल से आपके संबंधित हैं? हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, ये बास्केटबॉल बॉल के खिलाड़ी थे। बी विकल्प आपका सही है। बास्केटबॉल जो भारतीय टीम रही उसके ये कप्तान भी थे। कौन? मैथ्यू सत्यबाबू, ये भारतीय बास्केटबॉल टीम के जो है कप्तान भी थे। इनका हाल ही में निधन हुआ है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका है 27 नंबर। 27 नंबर आपसे पूछा है कि हाल ही में किसने विप्रो के सीईओ पद से इस्तीफा देने के लिए का फैसला किया? ठीक है, सही उत्तर चुनिए। विप्रो के सीईओ पद से इस्तीफा देने का किसी ने फैसला लिया है तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, वह व्यक्ति आपके आबिद अली जेड नीमच वाला है। डी विकल्प आपका सही होगा। आबिद अली जेड नीमच वाला ने अभी विप्रो कंपनी के सीईओ से के पद से इस्तीफा देने की बात कही है। 27 के बाद 28 नंबर है। 28 नंबर आपसे पूछ रहा है कि बजट 2020 में शिक्षा क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई। ठीक है, बजट में देखा जाए तो शिक्षा क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए की जो है क्या बोलते हैं राशि आवंटित की गई है, तो इसमें हमेशा दिमाग में बना लीजिए, ठीक है, कि वो राशि आपकी कितनी है, तिरान निन्यानवे हजार तीन सौ करोड़ रुपए है, जिसको शिक्षा बजट पर खर्च किया जाना है। बी विकल्प आपका एकदम सही है अगर आपने चुना है, ठीक है, गलत है तो ध्यान रखिए। 28 के बाद 29 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 29 नंबर आपसे कह रहा है कि बजट 2020 में महिला बाल विकास क्षेत्र में पोषण के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है। बताइए भाई, पोषण के लिए महिला बाल विकास कल्याण जो क्षेत्र है इसमें कितनी राशि आवंटित की गई है। चलिए सही उत्तर को देखते हैं। तो 29 नंबर प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा 35,600 करोड़, यानी विकल्प ए सही है। 35,600 करोड़ रुपए अब जो है महिला बाल विकास क्षेत्र में पोषण के लिए खर्च होगा। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। 30 नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। 30 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि बजट 2020 के अनुसार कितने लंबे ट्रेन रूट को इलेक्ट्रॉनिक बनाए जाने की घोषणा की गई है। चलिए फटाफट उत्तर दीजिए, कितने लंबे जो है जो ट्रेन के रूट होते थे इन सभी पर विद्युतीकरण जो है करने का फिर से आह्वान हुआ है। तो 30 नंबर प्रश्न में अगर सही उत्तर देखा जाए कि इसमें कौन सा जवाब सही होता है, हमेशा दिमाग में बना लो कौन सी बात, लगभग वो चौबीस हजार किलोमीटर आपकी लाइन है जिसको अब इलेक्ट्रीफाई किया जा रहा है, यानी यहाँ पर विद्युतीकरण का कार्य चल रहा है। तो सी विकल्प जिन लोगों ने सोचा है, बोला है, कमेंट किया है, वो लोग एकदम सही है। इकतीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। इकतीस नंबर पूछ रहा है कि निम्न में से किस पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर को पीसीबी की प्रभावशाली क्रिकेट समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो अगर हम बात करते हैं कि पाकिस्तान का वह कौन सा क्रिकेटर रहा जिसको क्रिकेट समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, तो हमेशा दिमाग में बना लो इकबाल कासिम का। ठीक है, सी विकल्प में जो लिखा हुआ है एकदम सही है, इकबाल कासिम ने, ठीक है, ऐसा किया है, इनको जो है अध्यक्ष बना दिया गया है। तो इकतीस के बाद अब बत्तीस नंबर पर बढ़ते हैं। बत्तीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। बत्तीस नंबर आपसे कह रहा है कि नाडा ने डोप टेस्ट में फेल होने पर भारतीय पहलवान रविंदर कुमार पर कितने वर्ष का बैन लगाया। ठीक है, नाडा के डोप टेस्ट में ये फेल हो गए थे रविंदर कुमार, इन पर इसीलिए नाडा जो है बैन लगा दिया गया था। अगर सही उत्तर देखें, ठीक है, नाडा ने हाल ही में डोप टेस्ट में फेल होने पर भारतीय पहलवान रविंदर कुमार पर चार साल का जो है क्या लगाया था, प्रतिबंध लगाया था। बी विकल्प आपका सही है। जिन लोगों ने भी उत्तर कमेंट किया है वो लोग एकदम सही है। चलिए भाई, बत्तीस के बाद तैंतीस नंबर की ओर बढ़ते हैं, थर्टी थ्री की ओर। तो तैंतीस नंबर ध्यान दीजिए, आपसे पूछ क्या रहा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष एकल खिताब किसने जीता। ठीक है, अभी तक तो मैंने महिला के बारे में बात कर लिया, अब पुरुष के बारे में बताओ कि उसको जो है किसने जीता है। चलिए सही उत्तर की ओर बढ़ते हैं कि वो उत्तर कौन सा आपका सही होगा। तो तैंतीस नंबर प्रश्न में अगर सही उत्तर देखा जाए तो वो आपके जोकोविच हैं। नोवाक जोकोविच ने जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष एकल खिताब जो है जीत लिया है। चलिए भाई, तैंतीस के बाद चौंतीस नंबर की ओर चलते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस डबल खिताब आखिर निम्न में से किसने जीता है। ठीक है, मेंस डबल के बारे में फटाफट आप लोग बताएँ कि किसने ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस डबल का खिताब जो है जीत लिया है। चौंतीस नंबर का सही उत्तर अगर देखा जाए तो वो दोनों आपके व्यक्ति, ठीक है, जो मेंस डबल में जिन्होंने भागीदारी ली वो राजीव राम और जय सलिसबरी हैं। समझ गए, ये विकल्प जिन लोगों ने भी चुना है वो लोग एकदम सही हैं भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। पैंतीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। पैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, ठीक है, कह रहा है कि बेस्ट स्पोकन वर्ड एल्बम के लिए किस अमेरिकी महिला ने ग्रैमी पुरस्कार जीता है। बहुत ही जरूरी प्रश्न है, फटाफट अपने जवाब कमेंट करिए। बेस्ट स्पोकन वर्ड एल्बम के लिए किस अमेरिकी महिला ने ग्रैमी अवार्ड जीता है। अगर सही उत्तर की बात करें कि इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा, ठीक है, जिन लोगों ने विकल्प ए चुना है मिशेल ओबामा, वो लोग एकदम सही है। मिशेल ओबामा को बेस्ट स्पोकन वर्ड एल्बम के लिए अवार्ड दिया गया है, समझ गए, और वो भी ग्रैमी पुरस्कार। मिशेल ओबामा ने अपने संस्करण जिसका नाम है बिकमिंग, उस संस्करण का नाम क्या है, बिकमिंग, बिकमिंग की ऑडियो बुक रिकॉर्डिंग के लिए यह पुरस्कार जीता। ठीक है, बिकमिंग इनकी आगामी पुस्तक है, उसके ऑडियो बुक इन्होंने रिकॉर्ड किया था, उसके लिए उनको यह अवार्ड दिया गया है।
छत्तीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड का चेयरमैन हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? ठीक है, केंद्रीय जो आपका अप्रत्यक्ष कर है और सीमा शुल्क बोर्ड है, इसका चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया है? सही उत्तर के बारे में अगर बात करें तो अजीत कुमार, एम अजीत कुमार जो विकल्प एक तौर पर दिया है, यह आपका विकल्प सही है। इनको जो है किसका बनाया गया है? इनको केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। समझ गए? आगे बढ़ लेते हैं। अगला है छत्तीस के बाद सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस दिन अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला की पुण्यतिथि मनाई गई? बताइए भाई, कौन सा इसमें से जवाब सही होगा? हमेशा दिमाग में बनाए रखिए। इकतीस जनवरी की बात है, जब जो है अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला की पुण्यतिथि मनाई जाती है। ये भारतीय मूल की पहला महिला जो है अंतरिक्ष यात्री रही। एक फरवरी 2020 की बात है, ठीक है, को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दी गई। इनकी मौत जो हुई थी 2003 में हुई थी। 2003 में आप जानते हैं कोलंबिया स्पेस शटल हादसे में इनकी मौत हुई थी, ठीक है, कोलंबिया स्पेस शटल जो है हादसे में इनकी मौत हुई थी। सैंतीस के बाद अड़तीस नंबर आपसे सवाल पूछ रहा है, प्रसिद्ध लेखक और साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित जसवंत सिंह कंबल को का हाल ही में निधन हो गया। ये किस भाषा के लेखक थे? जसवंत सिंह कंबल किस भाषा के लेखक थे? अगर बात किया जाए कि इनकी भाषा क्या थी, किसमें ये रचनाएं करते थे, हमेशा दिमाग में बना लीजिए पंजाबी भाषा, ठीक है। ये पंजाबी भाषा के एक बहुत ही फेमस आपके लेखक थे। इनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है। और उन्नीस सौ छियानवे में इनकी बहुत एक फेमस किताब आई थी जिसका नाम था पाखी। उन्नीस सौ छियानवे में इनकी एक किताब आई थी जो प्रसिद्ध, बहुत प्रसिद्ध हुई, इसका नाम था पाखी, समझ गए। और इस पर इनको साहित्य अकादमी ने फेलोशिप दी थी। और 2000 फिर उसके दो साल बाद ही उन्नीस सौ छियानवे के दो साल बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में इन्होंने एक उपन्यास लिखा था, ठीक है, जिसका नाम था तौसाली, जिसका नाम क्या था, पूरा नाम है तौसाली दा दी हांसो। इस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। तौसाली दी हांसो पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला और पाखी पर इनको फेलोशिप मिली गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अड़तीस के बाद उनतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। उनतालीस नंबर आपसे पूछ रहा है कि लोकसभा में एक फरवरी 2020 को पेश किए गए बजट के तहत लद्दाख में विकास कार्य हेतु कितना बजट आवंटित किए जाने की घोषणा की गई। बताइए भाई, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश बना है तो जाहिर सी बात है अभी जो बजट आया उसमें वहां लद्दाख में विकास से संबंधित कई योजनाओं को लागू करने के लिए उनसठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए जो है स्वीकृत किए गए हैं सरकार के द्वारा, ठीक है। उनसठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए से वहां पर क्या किया जाएगा, वहां पर जो आपका संघ शासित प्रदेश लद्दाख है विकास के कार्यों को बढ़ावा देना है। उनतालीस के बाद चालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है।
चालीस नंबर आपसे पूछा है कि ओएनजीसी और एचपीएल ने किस कंपनी में चौंतीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है। ठीक है, इन दोनों कंपनियों ने खरीदा है और वह कंपनी आपकी है पेट्रोनेट एमएसबी। बी विकल्प आपका एकदम राइट है, जिन लोगों ने भी सुना है वो लोग एकदम सही होंगे। पेट्रोनेट एमएसबी में अभी ओएनजीसी और एचपीएल ने मिल करके क्या किया है, लगभग चौंतीस दशमलव पाँच छह परसेंट हिस्सेदारी खरीद ली है, शेयर खरीद लिया है। ठीक है, चालीस के बाद इकतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। इकतालीस नंबर कह रहा है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, जिसको पीएमएमवीवाई पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ प्र, जो प्रदर्शन रहा, इस श्रेणी में पहला पुरस्कार किस राज्य को दिया गया? चलिए बताइए भाई, जो प्रधानमंत्री आपकी मातृवंदना योजना रही, इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की श्रेणी में पहला पुरस्कार किस राज्य को दिया गया? अगर इसमें उत्तर की बात करते हैं तो वह राज्य आपका है मध्य प्रदेश। सी विकल्प आपका राइट होगा। ठीक है, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास तथा वस्त्र मंत्री स्मृति जुबानी जुबिन ईरानी ने क्या किया, नई दिल्ली में यह समारोह का आयोजन किया गया, वहीं पर इस पुरस्कारों की वितरण की है। ठीक है, इसमें दो चीजें बहुत ध्यान रखिएगा, कौन सी, इसमें सबसे ज्यादा, ठीक है, आबादी वाले, एक करोड़ से अधिक आबादी वाले राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में इस योजना की शुरुआत से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की श्रेणी में पहला पुरस्कार मध्य प्रदेश को है। ठीक है, अगर दूसरा आंध्र प्रदेश है, दूसरा जो दिया गया है वो आंध्र प्रदेश को दिया गया है दूसरी रैंकिंग, और तीसरे की जब हम रैंकिंग की बात करेंगे तो तीसरे पर आपका हरियाणा आता है, तीसरे स्थान पर हरियाणा को यह पुरस्कार दिया गया है। समझ गए। अगर इस श्रेणी में एक करोड़ से कम आबादी की बात करें, ये तो एक करोड़ से अधिक आबादी वालों के लिए पुरस्कार हो गया। अगर एक करोड़ से कम आबादी वालों के लिए अगर हम देखें तो इसमें दादर एवं नागर हवेली को पहला स्थान है। किसको? दादर एवं नागर हवेली को पहला पुरस्कार मिला है, मत भूलिएगा। पता चले वहां आपने प्रश्न सही से नहीं पढ़ा और कहीं यह डाल दे। तो इकतालीस का सही उत्तर आप समझ गए हैं। बयालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। बयालीस नंबर आपसे पूछा है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण रमन ने 2024 तक देश में कितने नए एयरपोर्ट बनाने की घोषणा की है? तो 2024 तक भारत में कितने नए और एयरपोर्ट बनाए जाएंगे? तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, सौ नए अड्डे, नए हवाई अड्डे बनाने का सरकार का लक्ष्य है। ठीक है, सौ नए और हवाई अड्डे विकसित किए जाने का लक्ष्य है 2024 तक ही। बयालीस के बाद तैंतालीस नंबर आपके सामने है। तैंतालीस नंबर आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस कंपनी के स्मार्टफोन द्वारा विश्व में पहली बार इसरो का बनाया गया नेविगेशन सिस्टम नाविक इस्तेमाल किए जाने की घोषणा की गई। बताइए भाई, नाविक का प्रयोग कौन सी कंपनी करने जा रही है अपने फोनों में? वो कंपनी है आपकी रियलमी। रियलमी ने अभी घोषणा की है कि वो इसरो के द्वारा बनाए गए नेविगेशन सिस्टम नाविक का इस्तेमाल अपने फोन में करेगी। ठीक है, अभी तक गूगल मैप का इस्तेमाल होता था, अब नाविक का इस्तेमाल होगा। चौवालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। चौवालीस नंबर आपसे कह रहा है, हाल ही में भारतीय अर्थव्यवस्था को किस इंडेक्स के आधार पर मापने की मांग की गई है? ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था को एक नए इंडेक्स के आधार पर मापने की मांग की गई है और वह इंडेक्स आपका है मिजरी इंडेक्स। बी विकल्प आपका सही होगा, इसको मत भूलिएगा। इकोनॉमी का पोर्शन, आर्थिकी का पोर्शन आपकी हर एक परीक्षाओं में बहुत ज्यादा बढ़ रहा है।
इसलिए इनको तो कदा भी नहीं भूलना है आप सभी को, ठीक है। तो 44 का आपका विकल्प बी सही होगा। मिजरी जो इंडेक्स है ये एक अर्थशास्त्री हैं जिनका नाम है आर्थर ओकुन, ठीक है। इन अर्थशास्त्री का नाम क्या है? आर्थर ओकुन। आर्थर ओकुन द्वारा यह मिजरी इंडेक्स आपका विकसित किया गया है, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर के शुरुआती दशक में अगर देखा जाए, ठीक है, तो अमेरिका की जो आर्थिक स्थिति रही उसको मापने के लिए यह फेमस हुआ था आपका मिजरी इंडेक्स। उसके बाद अब भारत में भी इस चीज की मांग चल रही कि भारतीय अर्थव्यवस्था को मिजरी इंडेक्स के तौर पर मापा जाए। 45 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि किस राज्य सरकार ने वर्चुअल पुलिस स्टेशन, ठीक है, की शुरुआत की है। वर्चुअल मतलब थाना है, बस पता है, मोबाइल से आप सब कुछ कर लें अपना काम। हमेशा ध्यान रखिएगा वो राज्य जिसने वर्चुअल पुलिस स्टेशन की शुरुआत की है ओडिशा है। डी विकल्प आपका सही होगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे मोबाइल आपकी मान लो बाइक चोरी हो गई, इन सब की कंप्लेन करानी है, कुछ भी करना है तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन से। डी विकल्प आपका सही है, समझ गए। 45 के बाद 46 नंबर आप सभी के सामने है। 46 नंबर पूछ रहा विश्व कैंसर दिवस किस दिन मनाया जाता है, ठीक है। विश्व कैंसर दिवस किस दिन मनाया जाता है, फटाफट अपने जवाब कमेंट करिए और सही उत्तर आपका है 4 फरवरी। सी विकल्प आपका सही है। हर दिन 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है, ठीक। सबसे पहला जो बना था, ये मनाया गया था, सबसे पहले जो शुरुआत की गई थी ये उन्नीस सौ तिरानवे की बात है, जब स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसको मनाया गया सबसे पहला, ठीक है, नाइनटीन आपके 93 में। उसके बाद लगातार ये चलता रहा पूरे की पूरी चीजें, ठीक। और इसकी स्थापना 4 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को यूआईसीसी के कुछ अन्य प्रमुख कैंसर सोसाइटी के सपोर्ट से किया गया था, ठीक है, तिरानवे, चार फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को, और तब से ये लगातार चलता ही आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, सैंतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। सैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि भारत की अंडर 19 क्रिकेट टीम विश्व कप में किस टीम को हराकर फाइनल में पहुंची। अंडर 19 जो क्रिकेट टीम है हमारी, ये जो आपका अंडर 19 विश्व कप होता है उसमें किसको हराई थी इसने, ताकि इसने जो है फाइनल में प्रवेश लिया। तो इसमें अगर सही उत्तर की बात करें तो टीम ने पीटा था पाकिस्तान को। सी विकल्प आपका सही है, ठीक है। पाकिस्तान को हरा कर ये गई, हालांकि फाइनल में भारतीय टीम हार गई, लेकिन कोई बात नहीं, हम फाइनल तक तो जरूर पहुंचे। अंडर 19 ने पाकिस्तान को सेमीफाइनल में हराया, फिर फाइनल में पहुंची थी। आगे बढ़ते हैं, सैंतालीस के बाद 48 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 48 नंबर आपसे पूछ रहा, हाल ही में किस देश में प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार पाया गया, ठीक है। कौन सा वह देश रहा जहां प्राकृतिक गैस बहुत बड़ी मात्रा में मिली है? तो इसमें अगर देखा जाए वह देश कौन सा है, संयुक्त अरब अमीरात है, जहां पर अभी हाल ही में प्राकृतिक गैस का एक बहुत बड़ा भंडार मिला है। समझ गए। चलिए, लगभग वो भंडार जो है ये 80 ट्रिलियन घनफुट है, 80 ट्रिलियन घनफुट के करीब यहां पर मिला हुआ है। आगे बढ़ते हैं, 48 के बाद उनचास नंबर प्रश्न आपके सामने है। उनचास नंबर आपसे कह रहा, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ग्राम पंचायत ग्राम न्यायालयों की स्थापना को लेकर के कितने राज्यों पर जुर्माना लगा है। बहुत दिन से यह कहा जा रहा कि ग्राम न्यायालयों की स्थापना होनी चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा था, इसी वजह से जुर्माना लगाया गया। उनचास में देखें वो कितने ऐसे राज्य रहे, तो सुप्रीम कोर्ट ने आठ राज्यों पर यह जुर्माना लगाया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। उनचास के बाद पचास नंबर, जो डिटेल मैं नहीं बता रहा हूं वो सब कुछ मैंने पीडीएफ में लिख रखी है, ठीक है, वहां पर भी आप उसको प्रिंट करा लीजिएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पचास नंबर है, एक बार इस सीरीज को पूरा अगर आप इस फॉर्मेट में देख ले रहे हैं और फिर आप पीडीएफ प्रिंट करा के पढ़ रहे हैं, समझ जाओ कि ये सीरीज आपके लिए फिर बहुत ही ज़्यादा लाभदारी जो है लाभदायक सिद्ध हो जाएगी वहीं पर ही जहां आपने इस प्रकार किया। पचास नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है, स्वीडन में आयोजित गोल्डन गर्ल चैंपियनशिप में भारत की जूनियर और युवा मुक्केबाजों ने कितने पदक जीते हैं। ठीक है, अभी स्वीडन में आपके आयोजित हुआ था गोल्डन गर्ल चैंपियनशिप, इसमें अगर देखा जाए कि भारत की कितने जो है लड़कियों ने, ठीक है, वो युवा मुक्केबाजों ने और जूनियर और युवा मुक्केबाज सभी ने भाग लिया था, पदक कितने जीते, तो इसमें हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है, इसमें पदकों की संख्या जो भारत के द्वारा जीती गई वो बावन है। ठीक है, ए विकल्प आपका सही होगा, चौदह इसमें स्वर्ण है, बावन पदकों में चौदह आपके गोल्ड हैं, बाकी आपके ब्रॉन्ज और सिल्वर के तौर पर है। आगे बढ़ते हैं, पचास के बाद इक्यावन नंबर प्रश्न आपके सामने है। इक्यावन नंबर आपसे कह रहा है कि हाल ही में तीसरे रक्षा सम्मेलन में रक्षा कूटनीति के क्षितिज में विस्तार करने हेतु रक्षा मंत्री द्वारा कितनी नई रक्षा इकाइयों की स्थापना की घोषणा की गई है। ठीक है, तो रक्षा मंत्री का एक बयान आया था, उस बयान में इन्होंने कहा था कि दस नई रक्षा कंपनियों को अभी जो है स्थापना की जाएगी, जिससे कि क्या होगा, ठीक है, रक्षा कूटनीति के क्षितिज में विस्तार होगा भारत का। ठीक, इसके लिए दस नई इकाइयों की स्थापना की जानी है। डी विकल्प आपका सही है। इक्यावन के बाद बावन नंबर प्रश्न आपके सामने है। बावन नंबर आपसे कह रहा है कि हाल ही में भारत में स्वाइन फीवर को नियंत्रित करने के लिए एक नया टीका विकसित किया गया है। ठीक है, या निम्न में से किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया, बताइए भाई, कौन सा वह संस्थान है जिसने स्वाइन फीवर को कंट्रोल करने के लिए एक नया टीका जो है टीका विकसित किया है। हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, वह संस्थान भारतीय नवज्योति संस्थान है जिसने एक नया टीका बनाया है। ठीक है, चलिए भाई, इसमें ध्यान दीजिएगा सारे लोग। ठीक है, इसमें सही उत्तर जो आपका होगा ये उत्तर प्रदेश में जो आपका स्थित संस्थान है, ठीक है, वो होगा। डी विकल्प नहीं, आपका सी विकल्प इसमें राइट होगा। भारतीय पशु अनुसंधान जो चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है, इसके द्वारा यह टीका विकसित किया गया, ये उत्तर प्रदेश में अपने स्थित है। ठीक है, तो UPP करंट से भी ये संबंधित प्रश्न हो गया और आपका इससे भी, तो ये थोड़ा सा आपका ज्यादा जरूरी है क्योंकि साइंस टेक का भी प्रश्न हो गया। ठीक, सी विकल्प इसमें राइट है, ना कि डी। ठीक है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान के द्वारा यह टीका विकसित किया गया और ये भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान जो है संस्थान जो है उत्तर प्रदेश में स्थापित है। मैंने जीएस वाली क्लास में भी आपको कराया है।
बावन के बाद तिरपन नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, कह रहा है कि राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में भारत के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, तो तिरपन नंबर में अगर सही उत्तर देखा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय जो चैंपियनशिप रही इसमें भारत के किस खिलाड़ी ने जो है स्वर्ण पदक जीता, वो खिलाड़ी आपकी है मैरी कॉम। सी विकल्प आपका सही होगा, जिन लोगों ने भी चुना है वो लोग एकदम सही है। ठीक है, इन्होंने क्या किया, उनचास किग्रा भार वर्ग में प्रवेश जो है वो लिया था, पार्टिसिपेट किया था और वहां पर 203 किग्रा वजन उठाया। ठीक है, 203 किग्रा वजन उठा करके इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया, इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। और अब वहां पर क्या हुआ, राष्ट्रीय भारोत्तोलन जो चैंपियनशिप रही इसमें स्वर्ण पदक जीत लिया मीराबाई ने। समझ गए? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चौवन नंबर प्रश्न आपके सामने है। चौवन नंबर कह रहा है हाल ही में भारत के किस राज्य को घड़ियाल राज्य का दर्जा दिया गया? ठीक है, घड़ियाल स्टेट का किसी राज्य को दर्जा मिला है अपने भारतीय राज्य को, वह राज्य कौन सा है? फटाफट अपने जवाब कमेंट करिए, तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। ठीक है, मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के साथ साथ अब जो है घड़ियाल स्टेट का भी दर्जा मिल चुका है, दोनों चीजें इसके साथ ही साथ आ चुकी है। यह दर्जा मुरैना जिले में चंबल नदी पर जो बना है घड़ियाल अभ्यारण्य, ठीक है, उसमें घड़ियालों की संख्या बढ़ के 1255 हो गई, इस वजह से इसको अब घड़ियाल राज्य का भी दर्जा दे दिया गया। तो टाइगर स्टेट भी मध्य प्रदेश है और घड़ियाल स्टेट भी आपका मध्य प्रदेश हो चुका है। चौवन के बाद पचपन नंबर आपसे पूछ रहा, ठीक है, मूवी भी आई थी, कोंढाणा किला कहाँ अवस्थित है? ये सब टीसीएस वाले पैटर्न है, मैंने कल आपको पूरी अलग अलग करके भी बताया था कि कौन सा टीसीएस पैटर्न है, कौन पीएससी है। बताइए, कोंढाणा किले के बारे में जब बात किया जाएगा, ये किला आपका पुणे में पड़ता है, बी विकल्प आपका सही होगा। ठीक है, बात थी चार फरवरी, बात थी कब की? चार फरवरी 1670 की। उस रात में, ठीक है, यानी आज से लगभग साढ़े तीन सौ साल पहले की बात है। उस दिन क्या हुआ था, सिंहगढ़, तब कोंढाणा को सिंहगढ़ के नाम से जाना जाता था। ठीक है, सिंहगढ़। तो कोंढाणा किले पर शिवाजी के एक वो थे, क्या नाम है, सरदार, जिनका नाम था तानाजी मालासुरे, और मुगल बादशाह औरंगजेब के किलेदार उदयभान राठौर के बीच में युद्ध हुआ था। ठीक है, तो कोंढाणा में जीत हुई थी, मूवी भी आई थी अजय देवगन वाली। पचपन के बाद छप्पन नंबर है। छप्पन नंबर सवाल आपसे पूछ रहा है कि शतरंज की वैश्विक संस्था जिसको एफडीआई के द्वारा हालिया रैंकिंग में प्रथम स्थान पर कौन पर है? ठीक है, शतरंज की जो वैश्विक संस्था है एफडीआई के द्वारा एक लिस्ट जारी की गई है, रैंकिंग जारी की गई, तो प्रथम स्थान पर कौन है भाई बताइए? प्रथम स्थान पर कौन है? प्रथम स्थान पर अगर देखा जाए, ठीक है, जो इसने इसमें खास करके इसमें शतरंज में, तो शतरंज में पहले स्थान पर आपके हैं मैग्नस कार्लसन। ठीक है, मैग्नस कार्लसन ने पहला स्थान अपना बरकरार रखा है। और टॉप टेन अगर देखा जाए महिला वर्ग के टॉप टेन में दो भारतीय खिलाड़ी अपने शामिल हैं महिला वर्ग वाले में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, छप्पन के बाद सत्तावन नंबर प्रश्न आपके सामने है। सत्तावन नंबर आपसे पूछ रहा है कि हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत में मोबाइल डाटा खपत में कितने प्रतिशत इजाफा हुआ है, ठीक है। भारत में मोबाइल परसेंट अब जो डाटा है ये खपत बढ़ चुकी है। तो सत्तावन में अगर देखा जाए कि भारत में मोबाइल डाटा खपत कितनी बढ़ी है, ठीक है, तो छप्पन प्रतिशत की बढ़ोतरी हो चुकी है। भारत में मोबाइल डाटा की चार साल में ही अगर देखा जाए, चार साल में भारत में मोबाइल डाटा की छप्पन प्रतिशत बढ़ोतरी सामने आई है। ये अपने आप में बहुत बढ़ोतरी है। वही चीज और देखा जाए इसमें जो है, ठीक है, दुष्कर्म की भी घटनाएं बढ़ गई हैं जब से ये मोबाइल डाटे आपके जो है वो हुए हैं। और साथ ही साथ, ठीक है, पोर्न वेबसाइट देखने वालों की भी संख्या में देश में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। 16 से 19 के बीच में अगर देखा जाए कीमतों में लगातार कमी से भारत दुनिया में सबसे सस्ता डेटा उपलब्ध कराने वाला देश है, ठीक है। भारत दुनिया में अगर देखा जाए तो सबसे सस्ता डेटा उपलब्ध कराने वाला देश भी है और चार साल में ही छप्पन परसेंट की बढ़ोतरी हो गई भारत में मोबाइल डाटा के खपत की। सत्तावन के बाद अट्ठावन नंबर प्रश्न आपके सामने है। अट्ठावन नंबर कह रहा है पूर्वी आंचलिक परिषद में कितने राज्य शामिल हैं। जो पूर्वी आंचलिक परिषद है इसमें कितने राज्य शामिल हैं। अगर देखा जाए पूर्वी आंचलिक परिषद में राज्यों की संख्या तो इसमें आपके मुख्य रूप से, ठीक है, चार राज्य शामिल हैं। अब ये करंट में क्यों आया? क्योंकि अभी करंट में इसकी बैठक हुई थी, इस वजह से यहाँ पर बेस आपसे पूछा गया है, तो ये पॉलिटी का प्रश्न, ठीक है, लेकिन अब इसमें बेस इसलिए पूछा गया क्योंकि ये करंट का मुद्दा है, ठीक है। पूर्वी जो आपकी पूर्वी आंचलिक परिषद रही कि इसकी चौबीसवीं बैठक हुई है, ठीक है, चौबीसवीं बैठक 28 फरवरी को हुई थी। किस दिन? 28 फरवरी 2020 को हुई है। तो 28 फरवरी 2020 को आयोजित की गई। इसमें आपका कौन कौन से राज्य हैं? चार मैंने बताया, कौन कौन से देख लो उनको भी। बिहार आपका होता है, ठीक है, झारखंड है, बिहार झारखंड हो गया, ओडिशा और पश्चिम बंगाल, ओडिशा और पश्चिम बंगाल। तो इन चार राज्यों से मिलकर के आपके बनती है पूर्वी आंचलिक परिषद। और इसका जो अध्यक्ष होता है ये गृह मंत्री होता है, उपाध्यक्ष लगातार जो है हर साल ऐसे बदलते रहते हैं, ठीक है। हर एक स्टेट का जो मुख्यमंत्री होता है हर साल बदलता रहता है उपाध्यक्ष, लेकिन जो अध्यक्ष होता है ये गृह मंत्री होता है, मौजूदा केंद्रीय गृह मंत्री। आगे बढ़ते हैं, उनसठ नंबर सवाल आप सभी के सामने है। कह रहा है इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटनशिप, जो बैडमिंटनशिप रही इसका खिताब किसने जीता है? तो जब हम बात करते हैं इंडोनेशिया मास्टर बैडमिंटनशिप की, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, ठीक है। उनका नाम क्या है? रच्चा रच्चानोक इंतानन, ठीक। इन्होंने क्या किया है? इस खिताब को जीता है, मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न साठ नंबर आप सभी के सामने है। साठ नंबर आपसे कह रहा है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत जनवरी 2020 तक करीब कितने करोड़ बैंक खाते खोले गए हैं। ठीक है, जनवरी 2020 तक अगर देखा जाए कितने करोड़ बैंक खाते खुले हैं, तो इसमें मत भूलिएगा 38 करोड़ अपने यहाँ बैंक खाते खुल चुके हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। साठ के बाद इकसठ नंबर पूछा है। इकसठ नंबर आपसे कह रहा है कि हाल ही में किस देश ने भारत, बांग्लादेश और मालदीव से आने वाले पर्यटकों पर्यटकों पर सतत विकास टैक्स लगाने की घोषणा की है। कौन सा वह देश रहा जिसने ऐसा किया है? तो वह देश आपका भूटान है। सी विकल्प आपका सही होगा। भूटान ने ऐसा किया है कि अब उसके देश में अगर हम विजिट के लिए जाते हैं तो हमें सतत विकास टैक्स जो है चुकाना पड़ेगा। ठीक है, यानी प्रतिदिन के हिसाब से अगर देखा जाए भारतीयों को तो बारह सौ रुपये हमें हर दिन वहां ज्यादा देने होंगे। प्रतिदिन के हिसाब से बारह सौ रुपये हमें वहां एक्स्ट्रा पे करने होंगे। जितने दिन हम वहां रुकेंगे उतने बारह सौ रुपये ज्यादा हमें देने होंगे। इकसठ के बाद बासठ नंबर प्रश्न आपके सामने है। बासठ नंबर सवाल अब आपसे फिर से अच्छे पैटर्न पर है। काला घोड़ा कला महोत्सव किस शहर में आयोजित होने वाला एक वार्षिक कला महोत्सव है? ठीक है, बताइए काला घोड़ा जो कला महोत्सव होता है ये किस शहर में आयोजित होता है? और वार्षिक महोत्सव भी है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, यह मुंबई में आयोजित होता है। काला घोड़ा जो जो आपका कला महोत्सव है यह मुंबई में आयोजित होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बासठ के बाद तिरसठ नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। तिरसठ नंबर आपसे पूछ रहा है कि कनाडा देश में भारत के किस व्यक्ति को भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। ठीक है, कनाडा देश में भारत के किस व्यक्ति को भारतीय उच्चायुक्त जो है नियुक्त किया गया है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। ठीक है, फरवरी की अभी है, अजय बिसारिया को बनाया गया है। सी विकल्प आपका सही होगा, मत भूलिएगा, गलत मत करिएगा। ठीक है, अजय बिसारिया पाकिस्तान के वर्तमान में क्या थे? ठीक है, उच्चायुक्त थे, लेकिन अब इनकी नियुक्ति जो है कहां पर हुई? कनाडा देश में की गई है। तिरसठ के बाद चौसठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा है। चौसठ नंबर आपसे कह रहा है कि हाल ही में भारत की किस राज्य सरकार ने वर्चुअल पुलिस स्टेशन की शुरुआत की है? ठीक है, अब वहां पर वर्चुअल पुलिस स्टेशन होंगे। ठीक है, फटाफट अपने जवाब दीजिए। ओडिशा सरकार है। ओडिशा सरकार ने जो है क्या किया है, वर्चुअल पुलिस स्टेशन की शुरुआत की है, जहां लोग बिना, ठीक है, जिले के पुलिस स्टेशनों में गए वाहन चोरी से संबंधित रिपोर्ट दर्ज करा पाएंगे। तो समझ गए चौसठ में। पैंसठ नंबर आप सभी के सामने है। पैंसठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसद में की गई घोषणा के अनुसार राम मंदिर ट्रस्ट का नाम क्या रखा गया है? ठीक है, राम मंदिर ट्रस्ट का नाम क्या रखा गया है? अभी ट्रस्ट की जो घोषणा प्रधानमंत्री जी द्वारा की गई थी संसद में, ठीक है, तो ट्रस्ट का नाम हमेशा ध्यान रखिएगा श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र रखा गया है इस ट्रस्ट का नाम। ठीक है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र रखा गया है। पांच फरवरी को जो है लोकसभा में ये घोषणा की कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए एक ट्रस्ट बनाया जाएगा और इस ट्रस्ट को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, और ये भी उन्होंने बताया कि मस्जिद के लिए पांच एकड़ जमीन जो है भी दे दी गई है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है, पैंसठ के बाद छियासठ नंबर है। छियासठ नंबर आपसे बोल रहा है कि केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय ने श्रमिकों व रोजगार प्रदाताओं की शिकायतों का निवारण करने हेतु किस नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है, जो केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय है इसने श्रमिकों और रोजगार प्रदाताओं की शिकायतों का निवारण के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है। अगर इसमें देखा जाए वह पोर्टल कौन सा है तो उस पोर्टल का नाम है संतुष्टि पोर्टल। ठीक है, क्या? संतुष्ट पोर्टल, मत भूलिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं, छियासठ के बाद सड़सठ नंबर आपके सामने प्रश्न है। बोलते रहना, ये नहीं एकदम शांत हो जाओ, मैं बोल रहा हूं लगातार, मन में बोलते रहो, कैसे भी बोलते रहो, लेकिन बोलते रहो। ठीक है, सड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है। सड़सठ नंबर कह रहा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल श्रम और मानव तस्करी के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने हेतु मुक्त कारवां अभियान को शुरू किया है। ठीक है, सड़सठ का अगर सही उत्तर देखें कि मुक्त कारवां अभियान शुरू करने वाला कौन सा राज्य है, तो वह राज्य आपका है राजस्थान। राजस्थान ने जो है मानव तस्करी और बाल श्रम के खिलाफ एक अभियान शुरू किया है, जिससे कि बच्चों के यौन शोषण और जबरन श्रम, बाल तस्करी, इन सारे मामलों को जो है रोकने के लिए लोगों के बीच में भी जागरूकता फैलाई जाए। ठीक है, चलिए भाई, सड़सठ के बाद अड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है। अड़सठ नंबर आपसे पूछ रहा है कि सोलहवें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्मोत्सव में सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म का गोल्डन कोंच पुरस्कार किसे मिला। ठीक है, सोलहवें जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्मोत्सव रहा इसमें सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म अगर देखे जाए का गोल्डन कोंच पुरस्कार किसे मिला है, तो हमेशा ध्यान रखिएगा वो फिल्म है आपकी Bebenco tell me when I die. ठीक है, ये जो फिल्म है यह ब्राजील की बारबारा पाज की फिल्म है, ब्राजील की बारबारा पाज की फिल्म है जिसका नाम है आपका Bebenco tell me when I die. ठीक है, इसको सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्मोत्सव जो मुंबई में रहा डॉक्यूमेंट्री फिल्म का गोल्डन कोंच पुरस्कार प्रदान किया गया है। ठीक है, अड़सठ के बाद उनहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। उनहत्तर आपसे पूछ रहा है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में हाल ही में भारत के किस स्थल को शामिल करने की मंजूरी मिली है, बताइए भाई। तो भारत का आप सारे लोग जानते हैं गुलाबी शहर जयपुर को अभी जो है इस सूची में शामिल करने की मंजूरी मिल गई, इसलिए डी विकल्प जिन लोगों ने चुना है वो लोग एकदम सही होंगे। उनसठ के बाद जो है उनहत्तर के बाद सत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। पूछ रहा है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थानों को राष्ट्रीय संस्थान का दर्जा प्रदान करने की स्वीकृति प्रदान की। चलिए सत्तर नंबर प्रश्न का अगर हम सही उत्तर देखें कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान को राष्ट्रीय संस्थान का दर्जा दिया, तो ऐसे वो संस्थान आपके कुल पांच हैं। पांच संस्थानों को राष्ट्रीय जो है अब संस्थान का दर्जा दिया जा चुका है। आगे बढ़ते हैं, सत्तर के बाद इकहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। इकहत्तर नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, अब ये उत्तर प्रदेश करंट भी हो गया विशेष, कि उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या में सुन्नी वक्फ बोर्ड को किस जगह पांच एकड़ भूमि देने की मंजूरी दी है? ठीक है, कौन सी आखिर जो है अयोध्या में वो जगह है जहां पर पांच एकड़ भूमि देने की मंजूरी मिली है? तो इसमें अगर हम सही उत्तर की बात करें कि उत्तर प्रदेश के फैजाबाद में वो कौन सा मतलब अयोध्या में वो कौन सी जगह है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, सोहावल में इसको जमीन मिली। सोहावल एक तहसील है आपकी, वहां पर इसको जमीन दी गई है। ठीक है, सुन्नी वक्फ बोर्ड को पांच एकड़ भूमि दी गई है कि वहां पर, ठीक है, ये अपना क्या बना सके, मस्जिद बना सके। आगे बढ़ते हैं, इकहत्तर के बाद बहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। बहत्तर नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने आरबीआई गवर्नर शशिकांत दास को एशिया प्रशांत क्षेत्र का central banker of the year 2020 चुना है? ठीक है, कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसने आरबीआई के जो गवर्नर हैं शशिकांत दास को एशिया प्रशांत क्षेत्र का सेंट्रल बैंकर ऑफ द जो है ईयर चुना है? तो हमेशा ध्यान रखिएगा वो संस्था है द बैंकर। द बैंकर ने ऐसा चुनाव किया है। तो बहत्तर के बाद तिहत्तर नंबर की ओर बढ़ते हैं। तिहत्तर नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि हाल ही में किस दक्षिण एशियाई देश ने क्लासिकल स्वाइन फीवर को नियंत्रित करने के लिए नया टीका विकसित किया है? कौन सा वह दक्षिण एशियाई देश है जिसने क्लासिकल स्वाइन फीवर को नियंत्रित करने के लिए एक जो है नया टीका विकसित किया है? भारत वह देश है। इससे पहले भी मैंने ऊपर भी बताया था, भारत देश ने ऐसा किया है कि क्लासिकल जो स्वाइन फीवर होता है इसको नियंत्रित करने के लिए एक टीका विकसित कर लिया है। ठीक है, और इसको आईसीएआर ने किया है। किसके साथ मिलकर? आईवीआरआई के साथ मिलकर के। तिहत्तर के बाद चौहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। चौहत्तर नंबर आपसे पूछ रहा है, ठीक है, sophisticated analytical and technical help institutes जिसका नाम साथी है शॉर्ट फॉर्म में, किस मंत्रालय की पहल है? ठीक है, आखिर इसको किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो जब हम इसके सही उत्तर की बात करेंगे, सही उत्तर है आपका विज्ञान एवं कृषि जो है प्रौद्योगिकी मंत्रालय। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा साथी नाम की एक पहल की शुरुआत की गई है। ठीक है, ये जो साथी है योजना, इसमें हाई एंड एनालिटिकल टेस्टिंग उपकरण स्थापित किए जाएंगे। विज्ञान व जो प्रौद्योगिकी विभाग है इसने प्रतिवर्ष पांच साथी केंद्रों की स्थापना दी जाएगी, ऐसा इसने अभी अभी, ठीक है, अपना प्लान बनाया है। अब देखिए आगे क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, चौहत्तर के बाद पचहत्तर नंबर आपके सामने है। पचहत्तर नंबर सवाल आपसे पूछा है कि द्वितीय PEN Gauri Lankesh award for democratic idealism के विजेता कौन है? गौरी लंकेश जानते ही जानते हैं, इनका मर्डर हो गया था, तो इनके नाम पर अब अवार्ड दिए जाते हैं। तो दूसरा जो अवार्ड दिया गया है ये यूसुफ जमील को दिया गया है। ये आपके कश्मीर के पत्रकार हैं यूसुफ जमील, इनको जो है गौरी लंकेश अवार्ड के लिए चुना गया है। समझ गए? पचहत्तर के बाद छिहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। छिहत्तर नंबर आपसे कह रहा है कि हाल ही में बॉलीवुड की किस प्रसिद्ध अभिनेत्री को किशोर कुमार सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया? बॉलीवुड की वह कौन सी अभिनेत्री है जिसको किशोर का कुमार सम्मान 2018 दिया गया? तो वो अभिनेत्री है वहीदा रहमान, जिनको ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? ये पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, और पुरस्कार में दो लाख रुपए साल, श्रीफल और प्रशस्त पट्टिका दी जाती है। ठीक, तो मध्य प्रदेश सरकार इस पुरस्कार को देती है, ये मत भूलना। छिहत्तर के बाद सतहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। सतहत्तर नंबर आपसे कह रहा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में किस स्थान पर देश का नया बंदरगाह बनाने की मंजूरी प्रदान की। ठीक है, अभी एक नया बंदरगाह बनना है, वो कौन सा स्थान है? तो अगर स्थान के बारे में बात करें वो आपका है महाराष्ट्र का बधावन। ठीक है, महाराष्ट्र के बधावन क्षेत्र में देश का एक नया बंदरगाह बनने जा रहा है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। ठीक, ये बंदरगाह बड़े से बड़े जहाज को रखने में सहायक होगा और इस पर लगभग पचपन सौ चौवालीस करोड़ रुपए गवर्नमेंट खर्च करेगी। पचपन सौ चौवालीस करोड़ रुपए जो है इस पर खर्च करने जा रही है। ठीक है, या दुनिया के टॉप टेन कंटेनर जो है बंदरगाहों में शामिल हो जाएगा भारत उसके बाद। सतहत्तर के बाद अठहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने है। अठहत्तर नंबर कह रहा है कि किस राज्य द्वारा हाल ही में नागरिकों को विभिन्न सरकारी सेवाएँ प्रदान करने के लिए जनसेवक नामक योजना आरंभ की गई। ठीक है, जनसेवक नामक योजना किस राज्य सरकार ने प्रारंभ की है? अगर इसका सही उत्तर देखा जाए, ठीक है, कि वो राज्य कौन सा है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, कर्नाटका है। कर्नाटक राज्य ने जनसेवक नामक सहकारी योजना की घोषणा की है। इस योजना क्या है कि जितनी भी सरकारी आपकी योजनाएँ हैं उन सभी की जानकारी, उन सभी का लाभ हर कोई नागरिक, ठीक है, अपने घर पर ही पा जाएगा। तो बहुत बढ़िया सुविधा है। अठहत्तर के बाद उनसठ नंबर, उनहत्तर, उन्यासी नंबर पर बढ़ते हैं। उन्यासी नंबर आपसे पूछा है, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में गठित राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया? बताइए भाई, राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया? उस समय जब हुआ था तो के पराशरन को नियुक्त किया गया था। ठीक है, अब बदल चुके हैं, के पराशरन को उस दौरान नियुक्त किया गया था। 79 के बाद 80 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 80 नंबर 9 नंबर पूछ रहा है, इंडोनेशिया देश में किस नाम से एक इंस्टीट्यूट को देश की पहली हिंदू विश्वविद्यालय में बदल दिया गया? ठीक है, इंडोनेशिया में जो एक इंस्टीट्यूट था वहाँ पर उसको पहली हिंदू विश्वविद्यालय के रूप में बदला गया है। चलिए फटाफट अपने जवाब दीजिए। तो वो यूनिवर्सिटी आपकी है सुग्रीव विश्वविद्यालय। ठीक है, डी विकल्प आपका सही होगा, इसको पहला हिंदू विश्वविद्यालय में बदल दिया गया है। समझ गए? अब ये धर्म स्टेट यूनिवर्सिटी बन गई है इंडोनेशिया की। अस्सी के बाद इक्यासी नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। इक्यासी नंबर आपसे कह रहा है कि सीनियर महिला राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? सीनियर जो महिला राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप रही इसमें किसने स्वर्ण पदक जीता है? अगर इसमें सही उत्तर देखा जाए तो वो राखी हल्दर जी हैं, जिन्होंने यह कारनामा किया है, स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, पैंतीसवीं जो अभी सीनियर महिला, ठीक है, राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप रहा उसमें बंगाल की ये राखी हैं हल्दर, कहाँ से बिलोंग करती हैं? बंगाल राज्य से बिलोंग करती हैं। चौंसठ किलोग्राम जो है किलोग्राम वर्ग में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इन तीनों चीजों को याद रखिएगा।
इक्यासी के बाद बयासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। बयासी नंबर आपसे कह रहा है कि खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय के द्वारा 6000 करोड़ रुपए की लागत से शुरू की गई पीके पीएमकेएसवाई योजना की अवधि क्या है? बताइए भाई। खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय ने जो योजना शुरू की थी, ठीक है, 6000 करोड़ रुपए की लागत से शुरू की थी, इसकी, ठीक है, अवधि क्या है? चलिए हमेशा ध्यान रखिएगा 2016 से 20 को लेकर के इसने शुरू किया था, ठीक है, पांच सालों का टारगेट रहा, 16 से लेकर के 20 तक रहा है, ठीक है। इसके तहत क्या है, सबसे बड़ी चीज जो आप बार बार सुनते हो, मेगा फाट जो है फूड पार्क जो लगना है वो इसी योजना के तहत लगता है। मेगा फूड, मेगा जो है फूड पार्क लगाने के संबंधित ये है। एकीकृत जो प्रशीतन गृह बनते हैं उनके लिए भी ये योजना कार्य करती है, यानी तमाम ऐसी चीज़ों पर कार्य करती है। बयासी के बाद तिरासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। तिरासी नंबर आपसे कह रहा है कि रिजर्व बैंक ने 2019-20 के लिए सकल घरेलू उत्पाद की विकास दर कितने प्रतिशत रखी है? बताइए भाई। 2019-20 के लिए, ठीक है, सकल घरेलू उत्पाद जो वो है उत्पाद की विकास दर है, ये कितने फीसदी है? तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। ये जो आपकी है दर, ये सबसे पहले अगर देखा जाए पांच प्रतिशत इसने शुरुआती उसमें रखा था, लेकिन अगले वित्त वर्ष में इसे छह प्रतिशत निर्धारित किया है। तो यहां विकल्प आपका सी होगा। शुरुआत में इसको पांच प्रतिशत था, लेकिन अगले वित्त वर्ष में इसे छह प्रतिशत निर्धारित किया है। समझ गए? तिरासी के बाद चौरासी नंबर आपके सामने है। चौरासी नंबर आपसे कह रहा है कि लखनऊ में रक्षा प्रदर्शनी लगी थी अपनी डिफेंस एक्सपो 2020 में भारत और रूस के बीच कितने समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए? ठीक है, भारत और रूस के बीच में वैसे बहुत पर हुए हैं, लेकिन ये थोड़ा जरूरी है। उत्तर का विकल्प होगा सी। भारत और रूस के बीच जो है, ठीक है, ग्यारह आपके ऐसे समझौते हुए हैं जो डिफेंस से संबंधित हैं। समझ गए? चौरासी के बाद पचासी नंबर की ओर बढ़ रहे हैं। पचासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। पचासी नंबर आपसे पूछ रहा है कि भारतीय खेल प्राधिकरण और हॉकी इंडिया ने जूनियर और सब जूनियर खिलाड़ियों के लिए देश के कितने शहरों में हाई परफॉर्मेंस केंद्र बनाने की घोषणा की है। अगर इसमें सही उत्तर देखें कि कौन सा विकल्प सही होगा, देश में कितने आपके बनने जा रहे हैं, तो सात ऐसे हाई परफॉर्मेंस केंद्र बनाने जा रही है जहां से अब ओलंपिक के खिलाड़ियों की ट्रेनिंग होगी और वहां से ओलंपिक में उन्हें भेजा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पचासी के बाद छियासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। छियासी नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि बंगाल क्रिकेट संघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? बताइए भाई, बंगाल क्रिकेट संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो जब इसमें हम सही उत्तर की बात करेंगे तो सही उत्तर इसमें आपका होगा अभिषेक डालमिया। अभिषेक डालमिया को क्या बनाया गया? बंगाल क्रिकेट संघ का जो है अध्यक्ष बना दिया गया है। जब से बीसीसीआई के पूर्व, अगर इस इनके बारे में इतिहास देखें अभिषेक डालमिया के, तो बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष जगमोहन डालमिया के बेटे हैं, ठीक है, और ये सबसे युवा अध्यक्ष बन चुके हैं बंगाल क्रिकेट संघ के। समझ गए? ये अड़तीस वर्षीय, अड़तीस वर्ष के हैं। इससे पहले ये इसके सचिव थे अध्यक्ष बनने से पहले, अब तो वहां पर अध्यक्ष बनाए गए हैं।
अगला है छियासी के बाद सतासी नंबर। सतासी नंबर आपसे सवाल पूछ रहा, कह रहा है राष्ट्रीय एम एस एम ई पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? एम एस एम ई पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी बताइए। चलिए भाई, इसमें ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी की बात है, बी विकल्प आपका सही है। उन्नीस सौ तिरासी के बाद इसमें हर साल पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है। अभी इसके पुरस्कार दिए गए थे, ठीक है, सूक्ष्म एवं उद्योग मंत्रालय जो है, तो इस पुरस्कार की वजह से ये चर्चा में रहा, इसलिए आपसे स्थापना वर्ष पूछा गया है। दोनों चीजें क्लियर होनी चाहिए। सतासी के बाद अट्ठासी नंबर प्रश्न है। अट्ठासी नंबर आपसे पूछ रहा है, चलिए इस प्रश्न को देखते हैं। अट्ठासी नंबर को कह रहा रिजर्व बैंक ने मार्च तिमाही के लिए खुदरा मुद्रा स्फीति का अनुमान बढ़ाकर कितने प्रतिशत किया है? अगर इसमें सही उत्तर की बात करें तो इसमें आपका सही उत्तर होगा विकल्प बी, छह दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है। रिजर्व बैंक ने मार्च तिमाही के लिए खुदरा जो मुद्रास्फीति रही इसका अनुमान बढ़ाकर अब छह दशमलव पाँच फीसदी कर दिया है। और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि कच्चे तेल की कीमतों को आप जानते ही जानते हैं, ठीक है। कच्चे तेल की कीमतों में जो उछाल हुआ था इस वजह से उथल पुथल जारी रहने लगा। इस वजह से जो है चालू वित्त वर्ष की अंतिम तिमाही में मुद्रा जो खुदरा वो खुदरा मुद्रा स्फीति रही इसकी दर को बढ़ाकर छह दशमलव पाँच फीसदी कर दिया था। ये फरवरी की बात है, फरवरी के अंतिम, ठीक है, वो मार्च की बात है, मार्च तिमाही के लिए। अट्ठासी के बाद नवासी नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। नवासी नंबर आपसे कह रहा है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कुष्ठ रोग के उन्मूलन की दिशा में किए गए प्रयासों के लिए किसको अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार प्रदान किए? बहुत जरूरी प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार किसको प्रदान किया गया है? अगर इसमें सही उत्तर की बात करें नवासी नंबर में तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा वो व्यक्ति आपके हैं डॉक्टर एस एन धर्मशक्तु, ठीक है, विकल्प ए सही है, डॉक्टर एन एस धर्मशक्तु को, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया है। अगर इसको देखें, इनको मिशन ट्रस्ट संस्थागत श्रेणी के अंतर्गत मिला है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। किस श्रेणी के अंतर्गत? संस्थागत श्रेणी के अंतर्गत, क्योंकि अगर विशेष तौर पर पूछ लिया तो वहां कंफ्यूज हो सकते हैं आप। संस्थागत श्रेणी के अंतर्गत यह पुरस्कार दिया गया है। नवासी के बाद नब्बे नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। नब्बे नंबर आपसे पूछ रहा है कि किस देश के पूर्व राष्ट्रपति डेनियल अराप मोई का हाल ही में निधन हो गया? यानी डेनियल अराप मोई किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? आप बताइए फटाफट जवाब दीजिए। हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा ये क्या केन्या के जो है पूर्व राष्ट्रपति थे और इनका हाल ही में जो निधन हो गया। आगे बढ़ते हैं, नब्बे के बाद इक्यानवे प्रश्न नंबर प्रश्न आपके सामने है। इक्यानवे नंबर नब्बे नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा ग्रामीण तकनीकी महोत्सव अंतः प्रज्ञा 2020 किस राज्य में आयोजित किया गया? अंतः प्रज्ञा 2020 अगर देखें किस राज्य में आयोजित किया गया है तो वह राज्य आपका है तेलंगाना। ए विकल्प आपका सही है, ठीक है, तेलंगाना। ये भी जरूर ध्यान रखिएगा, यह सबसे बड़ा ग्रामीण तकनीकी महोत्सव रहा है अंतःप्रज्ञा 2020, इसलिए इसको मत भूलिएगा।
आगे बढ़ते हैं, इक्यानवे के बाद बानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है। बानवे प्रश्न आपसे कह रहा है कि इस वर्ष टोक्यो ओलंपिक में भारतीय टीम का सद्भावना दूत किसे बनाया गया है? टोक्यो जो ओलंपिक होना है इसमें भारतीय टीम का सद्भावना दूत कौन बन के जा रहा है? हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, वो व्यक्ति हैं आपके सौरव गांगुली, जिनको टोक्यो ओलंपिक में भारत की ओर से सद्भावना दूत के रूप में नियुक्त किया गया है। टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक आपका 24 जुलाई से लेकर के, ठीक है, 9 अगस्त तक होना है। 24 जुलाई से लेकर के 9 अगस्त तक होना है, मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बानवे के बाद तिरानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है। तिरानवे नंबर आपसे कह रहा है कि भारत और किस देश ने भारत को कच्चे तेल के आयात के लिए पहली बार अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? ठीक है, अब हम वहां से तेल मंगाएंगे, वो कौन सा देश है? तो वो देश आपका है रसिया। रसिया के साथ अभी समझौता हुआ है, जिससे अब रूस भी हमें कच्चे तेल की सप्लाई करेगा। ठीक है, तो बी विकल्प आपका एकदम सही है। तिरानवे के बाद चौरानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है। चौरानवे नंबर आपसे कह रहा है कि कोल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? ठीक है, अगर ये देखा जाए कि कोल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किन्हें बनाया गया, तो वो व्यक्ति आपके कौन से हैं? सी विकल्प प्रमोद अग्रवाल आपके जो है सही उत्तर है। प्रमोद अग्रवाल को कोल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है गया है। इनसे पहले इनके स्थान पर थे अनिल कुमार झा, तो इन्होंने अनिल कुमार झा का स्थान लिया है, यह भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, अनिल कुमार झा का स्थान लिया। चौरानवे के बाद पंचानवे प्रश्न आप सभी के सामने है। पंचानवे आपसे बोल रहा है कि वार्षिक उद्यानोत्सव का उद्घाटन किस शहर में किया गया? वार्षिक उद्यानोत्सव का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो आप सारे लोग जानते हैं। ठीक है, अगर इसमें सही उत्तर देखा जाए कौन सा जवाब सही होगा, तो इसमें दिल्ली होगा, नई दिल्ली। ठीक है, मुगल गार्डन वार्षिक उद्यानोत्सव वहीं शुरू किया जाता है। समझ गए? चलिए पंचानवे के बाद जो है आगे बढ़ते हैं। छियानवे नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। छियानवे नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि महिला जननांग विकृत के लिए अंतर्राष्ट्रीय शून्य सहनशीलता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ठीक है, महिला जननांग विकृत के लिए अंतर्राष्ट्रीय शून्य सहनशीलता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अगर इसका सही उत्तर देखें कौन सा विकल्प इसमें सही होगा, ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखिएगा वो आपका होगा विकल्प कौन सा सही, डी विकल्प आपका सही है, छह फरवरी। छह फरवरी को जो है अंतर्राष्ट्रीय आपका महिला जननांग विकृत दिवस मनाया जाता है या अंतर्राष्ट्रीय शून्य सहनशीलता दिवस मनाया जाता है। समझ गए, अब मत भूलना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़े। अगर छियानवे के बाद सत्तानवे नंबर प्रश्न पर, सत्तानवे नंबर आपसे प्रश्न कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने जनसेविका योजना शुरू की है? ठीक है, उत्तर प्रदेश से तेलंगाना, कर्नाटक या पश्चिम बंगाल। तो जनसेविका योजना के बारे में जब हम बात करेंगे तो वह राज्य आपका कर्नाटका है। सी विकल्प आपका सही है। कर्नाटक राज्य सरकार ने राशन कार्ड और वरिष्ठ नागरिक पहचान और स्वास्थ्य कार्ड जैसी विभिन्न सुविधाओं को, ठीक है, अब होम डिलीवरी सुनिश्चित करने के लिए जनसेविका योजना की शुरुआत की है। समझ गए? जनसेवक या जनसेविका, इससे पहले भी क्वेश्चन आया है। अट्ठानवे नंबर प्रश्न है। अट्ठानवे नंबर कह रहा है रवि सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? रवि सिंह जिनका हाल ही में निधन हुआ ये किस क्षेत्र से जुड़े थे? हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, ये कवि थे। ठीक है, कवि कहाँ के? ओडिशा के। ठीक है, और साथ ही साथ जो है ये स्वतंत्रता सेनानी भी थे। 1961 में इनको ओडिशा साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और 2017 अभी लेटेस्ट है, 2017 में भी इनको पुरस्कार दिया गया है, जगन्नाथ दास पुरस्कार सम्मान से इनको सम्मानित किया गया था। ठीक है, अट्ठानवे के बाद निन्यानवे नंबर प्रश्न आपके सामने है। निन्यानवे नंबर ये उत्तर प्रदेश विशेष से भी संबंधित है। उत्तर प्रदेश सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में घोषणा की है, तो इसमें अगर सही जवाब देखें कि कौन सी इसकी घोषणा हुई है, तो विकल्प ए में जो नाम दिया है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय, इसका नाम करने की जो है उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है, मंशा है, तो ऐसा उसने जो है घोषणा किया है। निन्यानवे के बाद सौ नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए सारे लोग। सौ नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो जो 2020 रहा, में उत्तर प्रदेश में नए निवेश से संबंधित कितने समझौते हुए हैं? ठीक है, उत्तर प्रदेश में निवेश से संबंधित अगर नए समझौते की बात की जाए तो सही जवाब आपका होगा तेईस। तेईस ऐसे समझौते हुए हैं जो उत्तर प्रदेश में अब नए निवेश के तौर पर होंगे, इसलिए आपका विकल्प कौन सा सही है? डी। इसके बाद सौ के बाद 101 नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। 101 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर प्रशासन में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी पीडीपी के नेता और पूर्व मंत्री जिनका नाम नईम अख्तर है, पर किस अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई है अभी? ठीक है, उनको नजरबंद कर दिया गया है फिर से। तो ये किस अधिनियम के तहत कार्रवाई हुई है तो आप सारे लोग जानते हैं। जम्मू कश्मीर ने एक एक्ट बनाया था, पब्लिक सेफ्टी एक्ट, इसी के तहत इनको जो है फिर से जो है नजरबंद कर दिया गया है और इसी धारा के तहत, ठीक। और इस कानून में जानते हैं क्या है विशेष तौर पर, इस कानून में बिना जो है बगैर सुनवाई के तीन महीने से लेकर दस वर्ष तक कर, तीन महीने से लेकर के दस साल तक किसी को बिना सुनवाई के जेल में रखा जा सकता है। तो बहुत बड़ी चीज है अपने आप में, इसी के तहत इनको जो है अंदर कर किया गया है। 101 के बाद 102 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 102 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि फरवरी में ऑस्ट्रेलिया में आए हुए चक्रवात का नाम क्या रहा? चक्रवात आया था आपके वहां पर ऑस्ट्रेलिया में, तो उसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है डेमिनन, डेमियन। ठीक है, ए विकल्प आपका सही होगा। ये ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र जिसका नाम है पिलबारा, ठीक है, पिलवारा क्षेत्र पर काफी ज्यादा हावी रहा, तो वहां पर आया था, लेकिन नाम जरूर ध्यान रखिएगा, डेमियन नाम है, डेमियन। 102 के बाद 103 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 103 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि उड़ान योजना के तहत उत्तराखंड की पहली हेलीकॉप्टर सेवा कहां से कहां के बीच शुरू की गई। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, उड़ान योजना के तहत पहली आपकी जो हेलीकॉप्टर सेवा रही उत्तराखंड की, ये कहां से कहां के बीच शुरू की गई? ये शुरू की गई है गोचर और चिन्याली सौंड के बीच। गोचर और चिन्याली, चिन्याली सौंड के बीच में यह आपकी योजना शुरू की गई है, उड़ान शुरू की गई है। और ये उड़े देश का आम नागरिक उड़ान योजना के तहत ही है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, 103 के बाद 104 नंबर। 104 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि जल जीवन मिशन के तहत किस वर्ष तक देश के सभी घरों को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। ठीक है, जल जीवन मिशन जो चला है इसके तहत किस साल तक सभी को क्या उपलब्ध करा दिया जाएगा? स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने का गवर्नमेंट का लक्ष्य है। इसमें विकल्प आपका कौन सा सही होगा? ए, 2024 तक गवर्नमेंट ने ऐसा लक्ष्य रखा है कि सभी घरों में स्वच्छ पेयजल उपलब्ध होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नई दिल्ली में अभी जो है पेयजल की व्यवस्था पर एक सम्मेलन आयोजित हुआ था, वहां पर यह बात कही गई है। तो 104 के बाद 105 नंबर आपके सामने। 105 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि हाल ही में टेस्ट मैच में हैट्रिक लेने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज कौन बने हैं? महमूदुल्लाह, नसीम शाह, मोहम्मद सामी या अब्दुल रज्जाक। अगर इसमें से सही उत्तर की बात किया जाए कि वह गेंदबाज जिसने टेस्ट मैच में हैट्रिक लिया, ठीक है, वह गेंदबाज आपका नसीम शाह है। बी विकल्प आपका सही होगा। ये पाकिस्तान का 16 साल का भी गेंदबाज है, बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट में हैट्रिक लेने वाला दुनिया का पहला गेंदबाज बना है। ठीक है, चलो भाई 105 के बाद 106 नंबर की ओर बढ़ते हैं। 106 नंबर सवाल आपसे कह रहा है कि उन्नत हाल ही में भारत के द्वारा एक नई और उन्नत श्रेणी की मिसाइल विकसित करने की घोषणा हुई है, इसका नाम क्या है? चलिए अगर इसके नाम की ओर बात करें कि भारत के द्वारा एक नई जो उन्नत श्रेणी की मिसाइल विकसित करने की घोषणा हुई है, ठीक, वो आपका क्या है? उसका नाम दिया गया है प्रनास। ये विकल्प आपका सही है, मत भूलिएगा, आपके जो है रक्षा से संबंधित मामला है, तो इसका नाम प्रनास दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। 106 नंबर प्रश्न का आपका सही उत्तर प्रनास वो मिसाइल है। ठीक है, ये एक नई और उन्नत श्रेणी की मिसाइल है जिसको भारत में अभी विकसित किया जाना है, इसका नाम प्रनास दिया गया है। साथ ही साथ इसकी अगर मारक क्षमता देखा जाए तो 200 किलोमीटर है। मारक क्षमता कितनी है? 200 किलोमीटर है, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। इसको विकसित कौन कर रहा है? वहीं अपना डीआरडीओ। ठीक है, डीआरडीओ इसको विकसित करने की जो है घोषणा किया है इसने, प्रनास मिसाइल। और यह मिसाइल पारंपरिक वारहेड से लैस होगी। किससे? वारहेड से इसको लैस होना है, पारंपरिक वारहेड जो आमतौर पर मिसाइलों में प्रयोग किए जाते हैं। अगली चीज, ये सतह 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 से सतह मारक, ठीक है, सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। समझ गए?
चलिए 107 नंबर प्रश्न आप सभी के सामने। 107 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि मानव निर्मित रेशे एम एम एफ जिसको बोलते हैं का 2018-19 के दौरान कुल कितने करोड़ रुपए जो है डॉलर में मूल्य का रेशा निर्यात किया गया। 2018-19 में कुल कितने करोड़ रुपए मूल्य का रेशा भारत से निर्यात हुआ है। अगर इसमें देखें कि जितने निर्यात किए गए हैं रेशे, उनकी कीमत कितनी है, उनकी कीमत आपकी है 6 अरब 13 करोड़ रुपए। इतने रेशे मानव निर्यात के द्वारा बनाए गए और इनको जो है कहां पर दूसरे देशों में निर्यात किया गया है। यह मुद्दा क्यों आया? क्योंकि मुंबई में आपका जो है अंतरराष्ट्रीय जो है वो निर्यात पुरस्कार समारोह आयोजित हुआ था, निर्यात पुरस्कार समारोह आयोजित हुआ था, तो उसमें यह वक्तव्य निकल के आया कि रेशा जो है, रेशा का निर्माण 18-19 के दौरान छह अरब तेरह अरब, छह अरब तेरह करोड़ डॉलर रहा है। इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। सरकार के द्वारा यह जो है प्रेषित किया गया। मुंबई में निर्यात पुरस्कार का जो है आयोजन हुआ था। 107 के बाद 108 नंबर प्रश्न आपके सामने है, पूछ रहा है बांग्लादेश, भूटान, भारत और नेपाल के बीच वर्ष 2015 में हुए यातायात समझौते के सिलसिले में अभी एक बैठक का आयोजन कहां हुआ? ठीक है, एक बैठक फिर से बुलाई गई थी और इस बैठक का आयोजन नई दिल्ली में हुआ था। ए विकल्प आपका सही होगा। ठीक है, 8 फरवरी को यह बैठक हुई थी। ठीक है, और इसमें जो यह समझौता 2015 में हुआ था इन चारों देशों के बीच में, इसको लागू किए जाने पर फिर से एक बार विचार विमर्श हुआ है। आगे बढ़ते हैं, 108 के बाद 109 नंबर आपसे पूछ रहा है कि विख्यात विचारक, लेखक और भारतीय विचार केंद्रम के संस्थापक जिनका हाल ही में निधन हुआ कौन है? ठीक है, अगर इसमें देखें कि वह व्यक्ति कौन है, उनका नाम है पी परमेश्वरन। ए विकल्प आपका एकदम राइट है, जिन लोगों ने चुना है इन्होंने। ठीक है, ये केरल के ओट्टापुलम में रहते थे, वहां पर इनका निधन हुआ है। 2004 में इनको पद्मश्री से नवाजा गया था। ठीक है, और उसके बाद 2018 में इनको पद्म जो है विभूषण से भी नवाजा गया। पहले पद्मश्री फिर पद्म विभूषण से इनको नवाजा गया है। इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। 1982 की बात है, 1982 की बात है, जब केरल में इन्होंने भारतीय विचार केंद्रम की स्थापना की थी 1982 की। इसलिए यह प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट बनता है। 9 के बाद 10 नंबर आपके सामने है। 10 नंबर सवाल कह रहा, वह मध्य अफ्रीकी देश जहां 7 वर्ष के बाद संसद और स्थानीय परिषदों के चुनाव संपन्न हुए हैं। मध्य अफ्रीकी देश वो कौन सा है? तो जहां पर 7 सालों के बाद चुनाव हुए वह देश आपका कैमरून है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वहां अलगाववादियों की हिंसा जारी थी लगातार, इस वजह से वहां पर चुनाव नहीं हो पाए। ठीक है, 7 वर्ष बाद वहां संसद और स्थानीय परिषद दोनों के चुनाव हो रहे हैं, समझ गए। और वर्तमान में अगर सत्तारूढ़ पार्टी के तौर पर देखा जाए तो वहां पर जो सत्तारूढ़ पार्टी है वो आपकी कैमरून पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है। कौन सी? कैमरून पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी वहां पर अभी भी सत्ता में थी। इस वजह से 7 सालों तक लगातार वहां पर हिंसा भड़की रही, अब जाकर वहां पर चुनाव संपन्न हुए हैं। 110 के बाद 11 नंबर प्रश्न आपके सामने है। ये पिछली बार भी पूछा गया था प्रश्न पत्रों में। हार्नबिल उत्सव के आयोजन को हाल ही में असम सरकार ने मनाए जाने की घोषणा की। इसका आयोजन किस जिले में होगा असम के? जब बात करते हैं हार्नबिल उत्सव की, हार्नबिल उत्सव जो है, ठीक है, ये त्रिपुरा में पहली बार मनाया जा रहा है। डी विकल्प आपका सही होगा, पहली बार। हार्नबिल एक पक्षी है और इस पक्षी के संरक्षण के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से आपका हार्नबिल उत्सव का आयोजन किया जाता है। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। 111 के बाद 112 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 112 आपसे पूछ रहा है आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप किसने जीता? ठीक है, चलिए अगर इसमें बात करते हैं तो इस जो वर्ल्ड कप का विजेता रहा या बांग्लादेश बना है, भारत उप विजेता रहा। भारत ने सेमीफाइनल में किसको पराजित किया था? पाकिस्तान को, और फाइनल में ये बांग्लादेश से पराजित हुआ है। इसीलिए ठीक है, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। 112 के बाद 113 नंबर प्रश्न आपके सामने है। पूछ रहा हाल ही में खबरों में देखी मुक्तोसरी क्या है? ठीक है, मुक्तोसरी क्या है? आर्सेनिक के लिए प्रतिरोधी चावल है या निर्देशित ऊर्जा हथियार है या एंटीवायरस या इनमें से कोई नहीं? अगर सही उत्तर इसमें से देखते हैं कि आखिर मुक्तोसरी है क्या, तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, बात है आपके वेस्ट बंगाल की, पश्चिम बंगाल की। यहां पर शोधकर्ताओं ने आर्सेनिक के लिए प्रतिरोधी चावल का निर्माण किया है। ये विकल्प आपका सही होगा। जिन लोगों ने भी ये विकल्प के बारे में सोचा वो लोग एकदम सही होंगे। ठीक है, और ये मुक्तोसरी चावल की एक किस्म है। इस किस्म को एक और नाम दिया गया है जिसका नाम है आईईटी। बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा, IET 21845, IET 21845 भी इसी को बोला जाता है। किसको? मुक्तोसरी को। अब मान लो वहां पर सीधा दे दे कि IET 21845 क्या है, ठीक है, तो वहां जरूर दिमाग में रखिएगा ये मुक्तोसरी का नाम है और ये प्रतिरोधी चावल की एक किस्म है, मत भूलिएगा। तेरह के बाद चौदह नंबर आपसे पूछा है कि महिला सुरक्षा को लेकर किस राज्य सरकार ने राज्य में देश का पहला दिशा महिला पुलिस स्टेशन खेल खोला है। ठीक है, दिशा पहला पुलिस स्टेशन आपका खोल रही है आंध्र प्रदेश सरकार। डी विकल्प आपका राइट है। आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में महिला सुरक्षा को लेकर राज्य में देश का पहला दिशा महिला पुलिस स्टेशन खेल खोला। ठीक है, आंध्र प्रदेश में 18 ऐसे महिला दिशा पुलिस स्टेशन जो है खोले जाने को लेकर प्रयास से वहां की सरकार का, देखते हैं कितना होता है। पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछा है 115, हाल ही में किसने ट्रैक जो है चेक ट्रंकेशन सिस्टम को पूरे देश में लागू करने की घोषणा की है? तो चेक वगैरह जो भी मामले होते हैं आप जानते हैं, इन सभी को कौन निर्देशित करेगा? आरबीआई। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक ने अभी हाल ही में घोषणा की है कि पूरे देश में चेक ट्रंकेशन सिस्टम को लागू किया जाएगा और यह सिस्टम सितंबर 2020 तक हर जगह शुरुआत हो जाएगी। कब तक? सितंबर 2020 तक हर जगह देश में हर जगह पर इसकी शुरुआत की जाएगी।
अगला 116 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 116 आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन ओकांकागुआ पर्वत पर चढ़ने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की बन गई? कामा कार्तिकेयन, धन्या सायनन या फिर प्रियंका मोहिते या बचेंद्री पाल। अगर सही उत्तर देखें तो मुंबई की आपकी नेवी चिल्ड्रन स्कूल की सातवीं कक्षा की छात्रा जिसका नाम काम्या कार्तिकेयन है, इसने अभी ओकांकागुआ पर्वत पर चढ़ने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की बन गई। अब मान लो इसमें से सीधा सीधा ना पूछे इस लड़की के बारे में, आपसे पूछ ले ओकांकागुआ पर्वतमाला कहां पर स्थित है, तो हमेशा ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा ये अर्जेंटीना में पड़ती है। कहां पर? अर्जेंटीना में, ठीक है। अर्जेंटीना का एक प्रांत है मेंडोजा, उस प्रांत में ये अवस्थित है। एंडीज पर्वतमाला के प्रमुख कालीडोरा में यह एक पर्वत है, समझ गए। दक्षिण अमेरिका और एशिया के बाहर सबसे ऊंची चोटी भी है आपकी कौन सी? ओकांकागुआ, ठीक है, दक्षिण अमेरिका में है और इससे बाहर देखा जाए एशिया से बाहर तो सबसे ऊंची चोटी विश्व की है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न आपका 117 नंबर आपसे पूछा है, प्रवासी भारतीयों पर लोकसभा में विदेश मंत्रालय द्वारा प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार विदेशों में भारतीयों की सबसे बड़ी संख्या निम्नलिखित में से किस देश में रहती है? ठीक है, रह रही है वर्तमान में। अगर देखा जाए प्रवासी भारतीयों में जो अभी विदेश मंत्रालय द्वारा आंकड़ा उपलब्ध कराया गया है उसके अनुसार अगर देखा जाए तो संयुक्त अरब अमीरात में सबसे ज्यादा भारतीय इस समय रहते हैं। ठीक है, ए विकल्प आपका सही है। अगर इसमें देखें लोकसभा में विदेश मंत्रालय ने यह आंकड़ा पेश किया था, उसमें उसने बताया कि एक दशमलव छत्तीस करोड़ भारतीय बाहर ही रहते हैं देश से, एक दशमलव छत्तीस करोड़ भारतीय बाहर रहते हैं और इसमें सबसे ज्यादा संयुक्त अरब अमीरात में रहते हैं, लगभग चौंतीस लाख बीस हजार, ठीक है, चौंतीस लाख बीस हजार के करीब भारतीय आपके ऐसे हैं जो संयुक्त अरब जो है अमीरात में निवास करते हैं। ये विकल्प आपका सही होगा। अगला 117 के बाद 118 नंबर प्रश्न है, आपसे पूछ रहा हाल ही में खबरों में दिखा फेरमेंटोफोन क्या है, बताइए। ठीक है, अगर फेरमेंटोफोन के बारे में बात किया जाए कि ये है क्या, तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। ठीक है, ये किण्वन जानते ही हैं जो जीवाणु या खमीर के द्वारा होता है, तो जो किण्वित फलों से बना एक खाद्य संगीत वाद्य यंत्र है, इसी को नाम दिया गया है फर्मेंटोफोन। समझ गए, मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं, 118 के बाद 119 नंबर आपके साम, आपके सामने है। आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन अपने उपन्यास पहला गिरमिटिया के लिए जाने जाते थे, जो महात्मा गांधी के दक्षिण अफ्रीका में रहने पर आधारित है, क्योंकि अभी इसके लेखक की क्या हुई है, ठीक है, लेखक की तिरासी वर्ष में निधन हुआ है, इस वजह से यह प्रश्न आपके लिए बहुत जरूरी बनता है और प्रश्न घुमा के आपसे पूछा गया है, आपको हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। वो लेखक हैं गिरिराज किशोर, ठीक है, इनका तिरासी वर्ष की अवस्था में मृत्यु हो गई है और इनका पहला जो उपन्यास था, ठीक है, इनका उपन्यास जो था जिसका नाम इन्होंने दिया था पहला गिरमिटिया, ठीक, इसके लिए ये बहुत फेमस हुए थे।
और इनको पद्मश्री साहित्य अकादमी पुरस्कार और व्यास सम्मान से भी सम्मानित किया गया है गिरिराज किशोर को। आगे बढ़ते हैं 120 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 120 नंबर आपसे कह रहा है, किस राज्य सरकार ने गांवों की मैपिंग के लिए ड्रोन लगाने का फैसला किया है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ओडिशा या पश्चिम बंगाल? अगर सही उत्तर देखें वो सरकार आपकी मध्य प्रदेश की है। मध्य प्रदेश सरकार अभी गाँव में मैपिंग के लिए ड्रोन लगाने जा रही है, समझ गए। 120 के बाद 121 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 121 पूछ रहा, बीसवें लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार किस शहर में आयोजित किया गया? बीसवां जो लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार रहा ये कहां पर आयोजित हुआ? तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, इसका आयोजन बर्लिन में किया गया है। कहां पर? बर्लिन में हुआ है। शेरोन स्टोन 17 फरवरी को बर्लिन में, ठीक है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड समारोह की मेजबानी की। शेरोन स्टोन उसका एक शहर है, ठीक है। और लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार की ये बीसवीं वर्षगांठ 2019 में सबसे बड़े खेल विजय का सम्मान करेगी। साथ ही लॉरियस आंदोलन के दो दशक और दुनिया भर के लाखों युवाओं के जीवन को बदलने में खेल शक्ति का जश्न भी मनाएगी। 121 के बाद प्रश्न संख्या 122 आपके सामने है, पूछ रहा बहुत इंपॉर्टेंट, ऑस्कर पुरस्कार समारोह का आयोजन कहां हुआ? बताइए भाई। ऑस्कर पुरस्कार आप जानते हैं अमेरिका के लॉस एंजलिस में इसका आयोजन किया जाता है, ठीक है, तो ये विकल्प सही है। इस बार ये अपने क्रम में 92 नंबर का था, बानवा था, इस चीज को मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं, 122 के बाद 23 नंबर आपसे पूछ रहा, ऑस्कर पुरस्कार में किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब दिया गया? ठीक है, चलिए भाई इसमें ध्यान रखिएगा, वो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता है आपका जॉक्विन फिनिक्स, इसको सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो है खिताब दिया गया है, समझ गए। चलिए, जोकर फिल्म देखा है ना, ये जोकर मूवी में अभिनय के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, 123 के बाद 24 नंबर पूछ रहा, ऑस्कर पुरस्कारों समारोह में किस फिल्म को बेस्ट पिक्चर अवार्ड जो है दिया गया है? वो कौन सी फिल्म है जिसको बेस्ट मूवी का अवार्ड मिला, बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला? तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, वो फिल्म है आपकी पैरासाइट, ठीक है। पैरासाइट ये कहाँ की फिल्म है? ये साउथ कोरिया की फिल्म है, मत भूलिएगा इसको, ठीक है। ये साउथ कोरिया की फिल्म है, इसको कहीं से नहीं भूलना है, साउथ कोरिया की मूवी है। और ठीक है, पैरासाइट, इसको ऑस्कर 2020 में बेस्ट फिल्म सहित चार अवार्ड्स और मिले हैं, ठीक है। इस बेस्ट फिल्म के साथ साथ इसको चार अवार्ड्स और दिए गए हैं। ये किसके निर्देशन में बनी है, इसका डायरेक्ट कौन है? तो डायरेक्टर इसका है बोंग बोंग जून हो नाम है इसका, इसके डायरेक्टर का क्या नाम है? बोंग जून हो, मत भूलिएगा। उसके निर्देशन में बनी फिल्म है, चार अवार्ड इसने धमाल मचा दिया। 125 नंबर आपके सामने है, आपसे पूछ रहा वन्य जीवों के संरक्षण के लिए संयुक्त राष्ट्र के कोप 13 सम्मेलन का आयोजन भारत में कहां किया गया? कोप 13 सम्मेलन का जो आयोजन किया गया है ये भारत के गुजरात में किया गया था। बी विकल्प आपका एकदम राइट है, ठीक है। वन्य जीवों के संरक्षण के लिए गुजरात के गांधीनगर में इसका आयोजन चला है, ठीक है। बहुत सारी चीजें हुई है इसके बाद में भी, लेकिन इस चीज को बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। 15 फरवरी से लेकर के 22 फरवरी तक इसका आयोजन चला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी जो है ओपनिंग भी की थी। 126 नंबर आपके सामने है, पूछ रहा है आपसे कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना शुरू की है। मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना योजना के बारे में जब भी हम बात करेंगे नाम आता है हरियाणा सरकार का। सी विकल्प आपका राइट है, ठीक है। इसने जब नई सरकार हरियाणा में बनी तो मनोहर लाल खट्टर जो वहां के वर्तमान में आपके मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने सरकार के 100 दिन पूरे होने पर मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना की शुरुआत की है, ठीक है। 126 के बाद 27 नंबर आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसे हाल ही में एफआईएच द्वारा 2019 की सर्वश्रेष्ठ उभरती हुई महिला खिलाड़ी के रूप में चुना गया है, ठीक है। चलिए अब इसमें अगर सही उत्तर देखते हैं कि कौन सी कौन सा विकल्प इसमें सही होगा, तो हमेशा दिमाग में बना लीजिए लार लाल रेम सियामी इनका नाम है, जिनको एफआईएच द्वारा 2019 की सर्वश्रेष्ठ उभरती हुई महिला खिलाड़ी के रूप में चुना गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते चलिए 127 के बाद 128 नंबर प्रश्न देखते हैं कि 128 नंबर प्रश्न आपसे क्या पूछा है। 128 नंबर आपसे कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने नवंबर 2020 से सीएफएल और फिलामेंट बल्ब पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। नवंबर 2020 से इस राज्य में आपको कोई भी सीएफएल और बल्ब देखने को नहीं मिलेंगे। वो राज्य आपका है केरला, ठीक है। डी विकल्प आपका राइट है। केरल सरकार के जो वित्त मंत्री हैं मौजूदा, जिनका नाम है थॉमस ईसाक, थॉमस ईसाक ने घोषणा की है कि नवंबर 2020 से केरल राज्य के अंतर्गत सीएफएल और फिलामेंट बल्ब कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, ठीक है। वहां सभी पर क्या लगेंगे, एलईडी लाइटों से बदल दिया जाएगा। जितनी स्ट्रीट लाइटें हैं, सरकारी दफ्तर है, ठीक है, उन सभी को एलईडी लाइटों से बदलना है। अगला है एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, विश्व यूनानी दिवस किस दिन मनाया जाता है। चलिए भाई सही उत्तर की ओर बढ़ते हैं। सही उत्तर आपका होगा विकल्प ए, 11 फरवरी। प्रतिवर्ष 11 फरवरी को जो है विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है। और यह दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? यूनानी विद्वान और समाज सुधारक जिनका नाम था हकीम, ठीक, अजमल खान, उनकी जयंती के दिन पर यह हर दिन हर वर्ष जो है मनाया जाता है विश्व यूनानी दिवस। समझ गए। एक सौ उनतीस के बाद 30 नंबर आपके सामने पूछा है आपसे कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय ने कोयला खदानों की स्टार रेटिंग के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है, अब कोयला खदानों की भी स्टार रेटिंग की जानी है, उसके लिए केंद्रीय मंत्रालय ने एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है और उसका नाम अगर इनमें से देखें तो इनमें से वह कोई विकल्प भी नहीं है। अगर सही चीज देखें, ठीक, कौन सा वह मंत्रालय है, जैसे इसमें वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है वो भी नहीं है, वित्त मंत्रालय वो भी नहीं, विद्युत मंत्रालय वो भी नहीं। इसके लिए जारी किया है किसने? कोयला मंत्रालय ने। कोयला मंत्रालय ने जारी किया है, इसलिए इसमें से वो कोई विकल्प नहीं है, दिमाग में बनाए रखिएगा। कोयला मंत्रालय ने अभी एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है जिसके जरिए कोयला खदानों की स्टार रेटिंग की जानी है। समझ गए।
130 के बाद 31 नंबर, 131 नंबर आपसे पूछ रहा है कि सिंगर रॉकी मित्तल को किस राज्य सरकार ने सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की पब्लिसिटी सेल का चेयरमैन नियुक्त किया है? ठीक है, सिंगर है जिनका नाम है रॉकी मित्तल, रॉकी मित्तल को नियुक्त किया है, वो कौन सी सरकार है? दिमाग में बना लीजिए, वो सरकार आपकी है हरियाणा। डी विकल्प आपका राइट होगा, हरियाणा सरकार ने, ठीक है, रॉकी मित्तल को सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की पब्लिसिटी सेल का चेयरमैन नियुक्त किया है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, 131 के बाद 132 नंबर प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस फुटबॉलर जो है खिलाड़ी ने शॉर्ट फिल्म हेयर लव के लिए ऑस्कर अवार्ड जीता है? वह कौन सा फुटबॉलर है खिलाड़ी जिसने एक फिल्म बनाई जो है शॉर्ट फिल्म है जिसका नाम हेयर लव है, इसके लिए ऑस्कर अवार्ड जीत लिया। तो हमेशा ध्यान रखिएगा पूर्व आपके फुटबॉलर जिनका नाम है मैथ्यू चेरी, मैथ्यू चेरी ने अभी एक शॉर्ट मूवी जिसका नाम हेयर लव है उसके लिए एक ऑस्कर अवार्ड जीता है। समझ गए? ठीक है, और ये ऑस्कर अवार्ड जीते अगर देखा जाए कि इससे पहले किसी एथलीट ने किया है तो हाँ, कोम्बे जो है कोबे ब्रायंट ने इससे पहले अवार्ड जीता था, उनके बाद अब मैथ्यू चेरी ने अवार्ड जीता है। समझ गए? दूसरे एथलीट ये बने हैं। 133 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है कि सूर्य के अध्ययन के लिए अंतरिक्ष एजेंसी नासा और किसने सोलर आर्बिटर मिशन लॉन्च किया है? दो ने मिलकर लॉन्च किया है। सूर्य का अध्ययन किया जाएगा तो सूर्य का अध्ययन अमेरिकी जो अंतरिक्ष एजेंसी है नासा के तौर पर जानते हैं और यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, इन दोनों ने मिल करके एक जो है आपका solar mission, solar orbiter mission launch किया है। यह आर्बिटर सूर्य के उत्तरी और जो है दक्षिणी ध्रुवों की पहली तस्वीरें खींचेगा। तो सी विकल्प आपका सही होता है। आगे बढ़ते हैं, 134 नंबर आपसे पूछा है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने किन देशों के खिलाड़ियों पर अभी प्रतिबंध लगाया है? ठीक है, तो हमेशा ध्यान में रखिएगा वो आपके देश ऑस्ट्रेलिया और वो बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया है। ओ सॉरी, बांग्लादेश ऑस्ट्रेलिया नहीं होगा, बांग्लादेश और भारत होगा। बी विकल्प आपका सही होगा। वो दोनों देश आपके बांग्लादेश और भारत हैं। बांग्लादेश और के तीन खिलाड़ी इसमें शामिल हैं, बांग्लादेश के तीन खिलाड़ी हैं और भारत के दो खिलाड़ी, यानी पांच खिलाड़ियों पर प्रतिबंध लगा है, जिनमें भारत के दो और बांग्लादेश के तीन खिलाड़ी। ठीक है, तो पांच खिलाड़ियों पर अभी प्रतिबंध लगा है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। 134 के बाद अगर देखें अगला जो आपका प्रश्न है, ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आपकी 135 की ओर। 135 आपसे पूछ रहा है कि राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन कहां हुआ? बताइए भाई, राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश में इसका राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ठीक है, राज्य को जल से समृद्ध बनाने के लिए रा-, इसकी राजधानी मध्य प्रदेश की भोपाल में राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन किया गया था। समझ गए? 135 के बाद 136 नंबर प्रश्न आपके सामने है। आपसे कह रहा भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा शुरू की गई कैश रिजर्व रेशियो छूट के साथ विशेष ऋण सुविधा की अवधि कितने माह की है? ठीक है, अभी एक भारतीय रिजर्व बैंक ने ऐसी स्कीम शुरू की थी, ठीक है, 14 फरवरी से ये शुरू होगी हुई है और इसके तहत जो ऋण पर छूट दी जा रही है अगले 5 साल तक जारी होगी। लेकिन ठीक है, इसमें यह बताया गया है कि ये जो विशेष व्यवस्था ये अगले छह माह तक जारी रहेगी, यानी बी विकल्प आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं 136 के बाद एक नंबर। एक नंबर सामान्य सा प्रश्न है आपसे, दिल्ली विधानसभा चुनाव में किस पार्टी को जीत मिली? आप जानते हैं अरविंद केजरीवाल फिर से, ठीक है, मुख्यमंत्री के तौर पर जीत के आए हैं, तो आम आदमी पार्टी जो है फिर से वहां पर बहुमत में आ चुकी है। एक के बाद 138 नंबर प्रश्न है, कह रहा लोकसभा ने किस राज्य के द्वारा पेश किए गए विशेष जनजातीय समुदायों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिए जाने संबंधित विधेयक को ध्वनिमत से पारित किया? वो राज्य कहां पर है जहां पर जो है जनजातीय समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया जाना है, ठीक है, और उसके लिए विधेयक को पास भी कर दिया है संसद ने, तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा वो आपका कर्नाटका राज्य है जिसके लिए ऐसा विधेयक संसद में पास किया गया। समझ गए? चलिए 138 के बाद एक सौ उनतालीस नंबर प्रश्न पर आ रहे हैं। एक सौ उनतालीस आपसे पूछा है कि वर्ष 2018-19 में देश में कुल मछली पालन कितने लाख टन रहा है। अगर देखा जाए आपका 18 और से 19 के दौरान मछली उत्पादन, तो अपने यहाँ 134 लाख टन मछली उत्पादन रहा है, ठीक है। लोकसभा में ये जवाब देते हुए जो आपके एक सांसद हैं मत्स्य पालन और पशुपालन मंत्री, जिनका नाम प्रताप नारंगी चंद्र सारंगी है, इन्होंने जो है बताया कि 134 लाख टन अपने यहाँ मछली उत्पादन 18-19 के दौरान रहा है। उनतालीस के बाद 40 नंबर प्रश्न आपके सामने है, पूछ रहा हाल ही में किस देश ने भारत के लिए एकीकृत वायु रक्षा प्रणाली की बिक्री की मंजूरी दी है? ठीक है, अभी अपने यहाँ वो कौन सा देश रहा जिसने एकीकृत वायु रक्षा प्रणाली की बिक्री की मंजूरी दी? तो आप सभी जानते हैं अमेरिका है। ठीक है, अमेरिका ने अभी भारत के लिए, ठीक है, एकीकृत वायु रक्षा प्रणाली की बिक्री को मंजूरी दी है। यह सौदा जो हुआ है ये एक अरब, ठीक है, छियासी करोड़ और साथ ही साथ सत्तर लाख डॉलर, एक अरब छियासी करोड़ सत्तर लाख डॉलर का समझौता हुआ है, ठीक है। और इससे क्या होगा, भारत सशस्त्र बलों को अत्याधुनिक और मौजूदा जो हमारी वायु प्रणाली है इसको हवाई हमलों से निपटने में सक्षम बनाएगी। बहुत तरीके की इसमें मतलब सिस्टम शामिल है जो सब कुछ भारत को मिलने वाले हैं। 141 नंबर प्रश्न आपके सामने है, आपसे कह रहा कि भारत के विभिन्न राज्यों में सांस्कृतिक एकता को बढ़ावा देने के लिए किस अभियान की शुरुआत की गई है। अगर देखा जाए कि भारत के विभिन्न राज्यों में सांस्कृतिक एकता को बढ़ावा देने के लिए एक अभी बहुत जल्द अभियान लॉन्च किया है जिसका नाम है एक भारत श्रेष्ठ भारत, ठीक है, बी विकल्प सही होगा। यह अभियान आपका 18 दिनों तक रहा है, ठीक है, चलता रहा है, जिसके तहत हर एक राज्यों में, ठीक है, इस अभियान की पहुंच की गई। 141 के बाद 142 नंबर प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है इंडियन प्रीमियर लीग 2020 के लिए किस टीम ने बल्लेबाज जेम्स फास्टर को टीम का फील्डिंग कोच नियुक्त किया है? ठीक है, आईपीएल के लिए तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा कोलकाता नाइट राइडर्स वह है जिसने फील्डिंग कोच के तौर पर जेम्स फास्टर की नियुक्ति की है। समझ गए?
आगे बढ़ते हैं। 142 के बाद 143 नंबर पूछा है, कोरोना वायरस का नया नाम क्या है जो यूएन ने दिया है, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं कोविड 19 यूएन के द्वारा दिया गया इसका नया नाम है। सी विकल्प आपका सही है। 143 के बाद 144 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 144 आपसे पूछ रहा है कि सार्वजनिक उद्यम सर्वेक्षण 2018-19 में किस कंपनी को सबसे अधिक लाभदायक सार्वजनिक उपक्रम के रूप में नामित किया गया? सबसे ज्यादा किसने लाभ दिया, किस कंपनी ने लाभ दिया है? तो इसमें ओएनजीसी वह कंपनी रही जिसने सबसे ज्यादा जो है सार्वजनिक उद्यम कार्यक्रम के रूप में, उपक्रम के रूप में लाभ दिया है। समझ गए? 144 के बाद 145 नंबर आपके सामने है। 145 आपसे पूछ रहा है 7 मार्च 2020 से कौन सा भारतीय हिल स्टेशन राष्ट्रीय, राष्ट्रीय जो है शीतकालीन खेलों की मेजबानी करेगा? ठीक है, तो वह राष्ट्रीय आपका जो हिल स्टेशन है ये गुलमर्ग है। ठीक है, गुलमर्ग आप जानते हैं ये जम्मू कश्मीर के का एक हिल स्टेशन है, मत भूलिएगा, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। 145 के बाद 146 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है कि भूजल स्तर में सुधार लाने के लिए किस राज्य ने भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है? भूजल स्तर में सुधार लाने के लिए भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी देने वाला राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश है। अब ये उत्तर प्रदेश विशेष का आपका यूपी स्पेशल का करंट का प्रश्न हो गया। ठीक है, डी विकल्प इसमें राइट होगा। आगे बढ़ रहे हैं, 146 के बाद 147 नंबर है। 147 आपसे कह रहा है आरबीआई के नोटिफिकेशन के अनुसार कौन एक नए करेंसी नोट पर हस्ताक्षर करेगा? ठीक है, अभी एक रुपए की नई आपकी जो है करेंसी नोट जारी होने वाली है, तो इस पर हस्ताक्षर वित्त सचिव का होगा। सी विकल्प आपका सही होगा। ठीक है, वित्त सचिव शीर्ष पर इसमें भारत सरकार लिखा जाएगा और हिंदी अंग्रेजी में वित्त सचिव जो आपके अतनु चक्रवर्ती हैं उनका हस्ताक्षर होगा। अतनु चक्रवर्ती, मत भूलिएगा कि मौजूदा आपके कौन वित्त सचिव कौन है, अतनु चक्रवर्ती हैं। एक सौ सैंतालीस के बाद 148 नंबर आपसे पूछा है कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री ने झारखंड विकास मोर्चा लोकतांत्रिक जिसको बोलते हैं पार्टी को भाजपा में विलय करने की घोषणा की। ठीक है, झारखंड विकास मोर्चा लोकतांत्रिक पार्टी का जो है बीजेपी में विलय होने जा रहा है और इसकी घोषणा की है बाबूलाल मरांडी ने। बी विकल्प आपका सही होगा। ठीक है, ये झारखंड के पहले मुख्यमंत्री और झारखंड विकास मोर्चा के अध्यक्ष हैं बाबूलाल मरांडी ने। इन्होंने हाल ही में से ये घोषणा की है कि उनकी पार्टी आधिकारिक रूप से बीजेपी के साथ विलय कर लेगी। एक सौ उनचास नंबर प्रश्न आप सबके सामने है। अब से कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे ऊंचा स्थल है जहां वैज्ञानिकों ने एक आइस कोर यानी बर्फ का अंतर्भाग से जलवायु रिकॉर्ड प्राप्त किया है। ठीक है, तो अगर इसमें देखें वह कौन सा आपका सबसे ऊंचा स्थल है, वो ऊंचा स्थल है दासोपू ग्लेशियर। ठीक है, दासोपी, दासोपू जो ग्लेशियर है इसमें वहां पर वैज्ञानिकों ने क्या किया है, सबसे ठीक है ऊंचे स्थल के तौर पर यहां पर एक आइस कोर से जलवायु के बारे में सर्वेक्षण प्राप्त किया है। समझ गए? ठीक है, जलवायु के बारे में कुछ रिकॉर्ड प्राप्त किया है। एक सौ उनचास के बाद 150, आपसे पूछ रहा है 150 कि वैज्ञानिकों ने डायनासोर जीवाश्म, जिसका नाम दिया गया है थानाटोथेरिस्ट, कहां पाया है? ये डायनासोर का जीवाश्म है, अगर इसमें देखें ये कहां पर मिला है, ये कनाडा में मिला है वैज्ञानिकों को। ए विकल्प सही होगा, कनाडा के अल्बर्टा प्रांत में। कहां पर? अल्बर्टा नामक जगह पर यह मिला है जीवाश्म। ठीक है, 2010 में डायनासोर का जीवाश्म मिला था और इसका जो नाम है टायरानोसोर की एक नई प्रजाति के अंतर्गत आता है। ठीक है, और इसका जो नाम दिया गया है थानाटोथेरिस्ट, इसका नाम है मौत को काटने वाला। समझ गए? 25 के बाद 100 जो है 50 के बाद एक सौ इक्यावन नंबर प्रश्न आपके सामने है। कह रहा हाल ही में समाचारों में देखा गया सुपर कैम क्या है? ठीक है, सुपर कैम क्या है भाई, फटाफट अपने जवाब दो। सुपर कैम जो है ये खनिज विज्ञान और रसायन विज्ञान के अध्ययन के लिए उपयोग किया जाने वाला एक रिपोर्ट है, जिसको नाम दिया गया है सुपर कैम। समझ गए, किसके किसके लिए? खनिज विज्ञान और रसायन विज्ञान के लिए। एक सौ इक्यावन के बाद एक सौ बावन नंबर आपके सामने है। आपसे पूछ रहा है मंत्रिमंडल ने प्रत्यक्ष कर जो विधेयक रहा, ठीक है, जिसका नाम है विवाद से विश्वास विधेयक 2020 में परिवर्तन की मंजूरी दी। अब इसमें कुछ कथन दिए हैं, उनसे संबंधित कथनों को विचार करना। पहला बोल रहा इसमें ऋण वसूली न्यायाधिकरणों में लंबित जो मामले हैं इनको शामिल कर लिया गया, पहला कथन हो गया। दूसरा बोल रहा इसका उद्देश्य प्रत्यक्ष कर विवाद से संबंधित मुकदमों में कमी लाना है। तीसरा बोल रहा वर्तमान में छह लाख करोड़ रुपए के कर से संबंधित मामले विभिन्न अदालतों में विचाराधीन है। तो इसमें अगर देखा जाए कि कौन सा विकल्प सही है, तो इसमें पहला और दूसरा विकल्प आपके सही है। ठीक है, तीसरा विकल्प आपका इसलिए नहीं सही है क्योंकि इसमें जैसे बताया गया कि यहां पर कितना छह लाख करोड़ रुपए के मामले लंबित हैं, जबकि वो छह लाख रुपए करोड़ रुपए नहीं है। ठीक है, नौ लाख करोड़ रुपए के मामले इस समय लंबित हैं अदालतों में, इसलिए आपका तीसरा नहीं सही था, बाकी पहला दूसरा दोनों सही थे। एक सौ बावन के बाद एक सौ तिरपन नंबर आपसे पूछा है कि फरवरी में मंत्रिमंडल के द्वारा कितनी बीमा कंपनियों में ढाई हजार करोड़ रुपए की पूंजी लगाने से प्रस्ताव को सैद्धांतिक रूप से मंजूर कर लिया गया। तो एक सौ तिरपन का अगर हम सही जवाब देखें तो इसका सही विकल्प होगा आपका सी। ठीक है, सी विकल्प आपका सही होगा। तीन ऐसी कंपनियां हैं जिन पर बीमा कंपनियों में ढाई हजार करोड़ रुपए गवर्नमेंट जो है लगाने जा रही है। आगे बढ़ते हैं, एक सौ तिरपन के बाद एक सौ चौवन नंबर आपसे कह रहा है कि आईसीसी की ताजा रैंकिंग के अनुसार एक दिवसीय क्रिकेट रैंकिंग में बल्लेबाजों की सूची में पहले स्थान पर कौन रहा? ठीक है, तो पहले स्थान पर आपके भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली ही बरकरार है। ठीक है, एक दिवसीय जो क्रिकेट रैंकिंग आई है बल्लेबाजी सूची में भारतीय कप्तान विराट कोहली और दूसरे जो है पायदान पर रोहित शर्मा बरकरार है। समझ गए? चलिए भाई, भारतीय अगर तेज गेंद गेंदबाज जस, जो आपके जसप्रीत बुमराह हैं इनके बारे में बस बात करें तो ये दूसरे स्थान पर खिसक गए गेंदबाजों वाले में। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौवन के बाद एक सौ पचपन आपसे पूछा है रेडियो फेस्टिवल 2020 का आयोजन कहां किया गया? ठीक है, बताइए भाई, रेडियो फेस्टिवल 2020 का आयोजन कहां हुआ? इसमें इसका आयोजन आपका नई दिल्ली में किया गया था। सी विकल्प आपका सही होगा क्योंकि आप जानते हैं तेरह फरवरी को, ठीक है, वर्ल्ड रेडियो डे मनाया जाता है। तेरह फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। अगला आपसे पूछ रहा, हाल ही में खबरों में देखा गया क्विनेन, ठीक है, या कानून जैसा बोलना चाहें क्या है? ये एक आपका षड्यंत्र है, सिद्धांत है, जिसमें अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनके समर्थकों के खिलाफ कथित डीप स्टेट द्वारा एक संभावित गुप्त साजिश का वर्णन है। तो ये विकल्प ही आपका सही है। कोनैन आपका क्या है? ये एक षड्यंत्र सिद्धांत है जिसमें यूएस के राष्ट्रपति आपके मौजूदा डोनाल्ड ट्रंप और उनके जो समर्थक हैं उन्हें डीप स्टेट के द्वारा एक गुप्त साजिश का विवरण किया गया था इसके माध्यम में। एक सौ सत्तावन, कोटा रानी हिंदू निम्न में से किस स्थान पर लोहारा वंश की अंतिम शासक थी? अब ये भी प्रश्न आपका अच्छा हो गया, क्यों ऐसा आया? क्योंकि ये करंट में कोई ना कोई मुद्दा रहा होगा। अब इसको ध्यान अगर दें आप, कोटा रानी हिंदू ये कश्मीर की आपकी क्या थी? अंतिम शासिका थी। अब इनका नाम अंतिम शासिका थी तो इनका नाम क्यों आया? ऐसा हुआ है कि जो जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री हैं महबूबा मुफ्ती, ठीक है, इनकी तुलना अभी जो है ट्विटर पर भी ट्रेंड हुआ हर जगह पर, महबूबा मुफ्ती की तुलना जो है इनसे की गई, किससे? कोटा रानी हिंदू से, ठीक है, क्योंकि अभी सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम के तहत इनको हिरासत में ले लिया गया, ठीक है, और खतरनाक और कपटी स्वभाव तथा हड़पने की प्रकृति के कारण इनकी तुलना जो है कोटा रानी से की गई। कोटा रानी की मृत्यु तेरह सौ उनतालीस में हो गई थी, ठीक है, ये लोहारा वंश की अंतिम शासिका थी, फिर भी इनकी तुलना किससे की गई है? महबूबा मुफ्ती से, ठीक, महबूबा मुफ्ती की तुलना इनसे की गई है। एक सौ सत्तावन के बाद एक सौ अट्ठावन नंबर आपके सामने है, पूछ रहा प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किस दिवंगत केंद्रीय मंत्री के नाम पर रखा गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो प्रवासी भारतीय केंद्र है इसका नाम अब सुषमा स्वराज भवन कर दिया गया, बी विकल्प आपका सही होगा, समझ गए। एक सौ अट्ठावन के बाद एक सौ उनसठ नंबर आपके सामने आपसे पूछ रहा है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस सैन्य इकाई को राष्ट्रपति रंग प्रदान किया, ठीक है, अगर देखा जाए, देखो राष्ट्रपति रंग एक बहुत बड़ा सम्मान होता है किसी भी सैन्य इकाई के लिए, और ये आईएनएस शिवाजी को, ठीक है, सी विकल्प आपका सही होगा, आईएनएस शिवाजी को 13 फरवरी 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राष्ट्रपति के रंग के साथ प्रस्तुत किया गया, और राष्ट्रपति का रंग किसी भी भारतीय सैन्य इकाई को दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं, 160 नंबर आपसे पूछा है कि किस राज्य सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के लिए पांच दिन का सप्ताह स्वीकृत किया है, यानी अब पांच दिन ही उनको काम करना है, तो वो आपका सरकार, राज्य सरकार ही महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र राज्य सरकार ने सरकारी कर्मचारियों को सिर्फ पांच दिन, ठीक है, एक सप्ताह में कार्य करने के लिए बुलाया है। एक ऐसा विधेयक भी आया, ऑर्डर भी आया। 160 के बाद 161 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 161 नंबर कह रहा है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अंगनफो, ठीक है, हब्बा कार्यक्रम शुरू किया। अंगनफो हग्गा हब्बा कार्यक्रम किसने शुरू किया है? वो राज्य सरकार आपकी मणिपुर की है। बी विकल्प आपका सही होगा। मणिपुर के जो मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है एन बीरेन सिंह, एन बीरेन सिंह ने यह कार्यक्रम आपका शुरुआत की है, मत भूलिएगा, ठीक है। तेरह फरवरी को इस कार्यक्रम का जो है शुरुआत की गई है।
इकसठ के बाद बासठ नंबर अभी मैंने बताया कि विश्व रेडियो दिवस किस दिन मनाया जाता है, हर साल कब? तेरह फरवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड रेडियो डे। समझ गए, मत भूलना। एक सौ बासठ के बाद तिरसठ नंबर कह रहा भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? दस फरवरी, ग्यारह फरवरी, बारह फरवरी, तेरह फरवरी। अगर देखा जाए कि भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है तो विकल्प आपका सी सही होगा। ठीक है, हर साल जो है तेरह फरवरी को मनाया जाता है, तो तेरह दस ग्यारह, तो यहां डी सही होगा। ठीक है, तेरह फरवरी को हर साल मनाया जाता है, इसलिए इसको दिमाग में बनाए रखिएगा। समझ गए, आगे बढ़ते हैं। नहीं, राष्ट्रीय महिला दिवस पूछा है, हाँ सही है, तेरह फरवरी को मनाया जाता है, डी विकल्प आपका एकदम राइट है। अगला है, अगला आपसे पूछा है दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का नाम बताएं। ठीक है, जिन्हें आधिकारिक तौर पर 12 फरवरी 2020 को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा सबसे पुराने जीवित व्यक्ति के रूप में पुष्टि की गई है। ठीक है, तो वो व्यक्ति कौन से हैं? चित्तेसु वतनबे, और इनकी मृत्यु हुई तो मार्च वाले में बताया कि अब कौन सा बन गया है। समझ गए, ये जापान के रहने वाले हैं। एक सौ चौसठ के बाद एक सौ पैंसठ नंबर आपसे पूछ रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां बनाया जा रहा है, जिसका उद्घाटन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा फरवरी 2020 में किया गया। ठीक है, आप जानते हैं गुजरात में बनना है, गुजरात का उसका नाम क्या दिया गया है? मोटेरा स्टेडियम। ये विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है मोटेरा, गुजरात में निर्माणाधीन है और इसे सरदार पटेल स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा। किसके नाम से? सरदार पटेल स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा। वी विकल्प यहां पर राइट है। एक सौ पैंसठ के बाद एक सौ छियासठ नंबर आपसे पूछा है कि एयर इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया? एयर इंडिया का प्रबंध जो है प्रबंध निदेशक और अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो वो आपके हैं राजीव बंसल। ए विकल्प आपका राइट होगा, राजीव बंसल। ठीक है, ये नागालैंड का एडर के आपके उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं, इनको एयर इंडिया का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। समझ गए। एक सौ छियासठ के बाद एक सौ सड़सठ नंबर है। एक सौ सड़सठ नंबर आपसे कह रहा है कि एफ I H यानी Fitch player of the year पुरस्कार में से किस भारतीय खिलाड़ी को सम्मानित किया गया? बताइए, वो कौन सा भारतीय खिलाड़ी है जिसको फिच जो है प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार मिला? वो खिलाड़ी है आपका मनप्रीत सिंह। ए विकल्प आपका राइट होगा। ठीक है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के ये कप्तान हैं आपके मनप्रीत सिंह जी, और इनको F I H player of the year पुरस्कार जीत जो है दिया गया। ऐसा करने वाले ये पहले भारतीय हैं, ऐसा पुरस्कार पाने वाले ये पहले आपके भारतीय बने हैं, इसलिए ये न्यूज थोड़ी सी आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। सड़सठ के बाद अड़सठ नंबर आपसे पूछा है कि पहले खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन, ठीक है, प्रदेश करेगा। तो जब बात करते हैं पहले खेल जो है खेलो इंडिया, ठीक है, शीतकालीन खेल, इसकी मेजबानी आपका करने जा रहा है लद्दाख, केंद्र शासित प्रदेश अपना लद्दाख इसका मेजबानी करेगा। एक सौ अड़सठ के बाद एक सौ उनहत्तर नंबर आपसे पूछा है कि इक्कीस से तेईस फरवरी तक जैविक खाद्यान्न से बने व्यंजनों के महोत्सव का आयोजन कहां किया गया? ठीक है, तो इसका सही विकल्प अगर देखें, इसका आयोजन कहां हुआ है? नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया इक्कीस से तेईस फरवरी तक, जहां पर जैविक खाद्यान्न से बने व्यंजन का महोत्सव रहा।
170 नंबर सवाल आपके सामने है, आपसे पूछ रहा है कि सार्वजनिक उपक्रम सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार इस अवधि में सबसे अधिक मुनाफे वाली कंपनी कौन सी है? ठीक है, 18-19 के दौरान सबसे अधिक मुनाफा किस कंपनी ने कमाया है? तो ओएनजीसी है। इससे पहले भी आपका प्रश्न आया था, वहां दूसरे तरीके से था, ठीक है, यहां दूसरे तरीके से पूछा है। ओएनजीसी वो कंपनी है जो 18-19 के दौरान सबसे अधिक मुनाफा कंपनी वाली, मुनाफा कमाने वाली कंपनी बनी है। 171 नंबर आपके सामने है, आपसे पूछ रहा है कि ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन 2020 का आयोजन निम्न में से किस शहर में किया गया? ई गवर्नेंस पर सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ था? मुंबई के, मुंबई में हुआ था, ठीक है। इस सम्मेलन में सार्वजनिक सेवाओं को प्रदान करने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म के उपयोग पर फोकस किया गया है, ठीक है। मुंबई में आयोजन हुआ है, जरूर इसको ध्यान रखिएगा। एक सौ बहत्तर नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि ली नगाई नी, लुई नगाई नी नाम है पूरा, निम्न राज्यों में से किसमें मनाया जाता है? एक त्योहार है, ठीक है, बताइए भाई ये त्योहार कहां मनाया जाता है? ये मणिपुर में मनाया जाता है। ए विकल्प आपका सही होगा, ठीक है। 14 से 15 फरवरी को मनाया जाता है। बसंत का ये एक तरीके से क्या है, त्योहार है, जिसका नाम है लुई नगाई नी। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, एक सौ बहत्तर के बाद एक सौ तिहत्तर नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है कि पुर्तगाल के राष्ट्रपति की भारत यात्रा के दौरान हस्ताक्षरित समझौतों या ज्ञापनों, ठीक है, या समझौता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला बोला, पुर्तगाली रक्षा मंत्रालय और नौवहन मंत्रालय के बीच में लोथल गुजरात में एक राष्ट्रीय समुद्री संग्रहालय विरासत परिषद की स्थापना के लिए सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ, ठीक है। दूसरा बोला, बी हब तेलंगाना और, ठीक है, पार्करविस कोविहेला वहां की कंपनी है के बीच महिला स्टार्टअप उद्यमियों के आदान प्रदान के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। इनमें से अगर देखें कौन से विकल्प सही है, ये दोनों कथन आपके सही होते हैं, ठीक है। पुर्तगाल के साथ ऐसे ऐसे समझौते हमारे दोनों हुए हैं, तो दोनों को ध्यान रखिएगा। एक सौ तिहत्तर के बाद एक सौ चौहत्तर नंबर पूछ रहा है आपसे, देश की पहली अंडर वाटर ट्रेन लाइनें निम्नलिखित में से किस स्थानों में होंगी? ठीक है, बताइए भाई, अंडर वाटर अपने यहाँ ट्रेन चलने जा रही तो कहां पर चलेगी बताओ? कोलकाता में। ए विकल्प आपका सही होगा, ठीक है। कोलकाता में जो है, कोलकाता में मेट्रो के पूर्व पश्चिम कॉरिडोर के पहले चरण का उद्घाटन जब जिस दिन किया था रेल मंत्री पीयूष गोयल ने, उसी दिन बोला था कि 5.8 किलोमीटर के इस खंड में यात्री सेवाएं साल्ट लेक के सेक्टर 5 और साल्ट लेक स्टेडियम के बीच चलेंगी। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। चौहत्तर के बाद 175 नंबर आपके सामने है, पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी द्विसाप्ताहिक ट्रेन भारत में वाराणसी, उज्जैन और ओंकारेश्वर में तीन ज्योतिर्लिंग स्थानों को जोड़ेगी? काशी महाकाल एक्सप्रेस है, वंदे भारत एक्सप्रेस है, उदय एक्सप्रेस है या तेजस एक्सप्रेस है? चलिए इसके बारे में अगर सही उत्तर देखा जाए तो तीन ज्योतिर्लिंगों को जोड़ने वाली आपकी कौन सी ट्रेन है? द्विसाप्ताहिक ट्रेन है। ये ट्रेन आपकी है काशी महापाल, महाकाल एक्सप्रेस। ये विकल्प आपका सही होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 फरवरी को वाराणसी से इसको रवाना किया है, ठीक है। 17 फरवरी को काशी महाकाल एक्सप्रेस का जो है वाराणसी से रवाना किया है, इसको हरी झंडी दिखाई है।
175 के बाद 176 नंबर आपसे पूछा है, एक वार्षिक दौड़ है, भैंस दौड़, कंबाला नाम है, ये कहाँ आयोजित किया जाती है? कंबाला दौड़ कहाँ पर होती है? चलिए भाई, अब करंट का मुद्दा रहा है, ए विकल्प होगा कर्नाटक में, ठीक है। क्यों ऐसा ये जो है आया? क्योंकि कंबाला जाकी श्रीनिवास गौड़ा इससे बहुत ज्यादा फेमस हुई है। श्रीनिवास गौड़ा को कहा जाता है, ठीक है, कि इन्होंने उसैन बोल्ट का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया अपने बैलों के साथ। ये इतनी तेज दौड़े कि तेरह दशमलव बासठ सेकंड में, ठीक है, ये 142.5 मीटर की दूरी जो है तय कर ले गए। तेरह दशमलव बासठ सेकंड में इन्होंने 142.5 मीटर की दूरी जो है जीती। और अगर इसको देखा जाए तो ये 9.55 सेकंड हो गया, 100 मीटर को इन्होंने 9.55 सेकंड में क्रॉस कर दिया। और जो आपके उसैन बोल्ट हैं वो 9.58 सेकंड लेते हैं 100 मीटर को क्रॉस करने में, इसने 9.55 सेकंड में क्रॉस कर दिया है श्रीनिवास ने। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। 176 के बाद 177 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में बोतलबंद पानी को आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के दायरे में ला दिया? ठीक है, 177 नंबर, 177 का विकल्प ए सही होगा, केरल। अभी मास्क और इन सभी को भी किसके आवश्यक वस्तुओं के अंतर्गत ला दिया गया है। इससे क्या होता है, सरकार जो पैसा फिक्स करेगी उतना ही दुकानदार ले पाएंगे, उससे ज्यादा नहीं। 177 के बाद 178 नंबर आपसे पूछा है कि अक्सर समाचारों में देखे जाने वाले गधिका उत्पाद किस राज्य के हैं? ठीक है, या गड़िका बोल सकते हैं या गधिका बोल सकते हैं, ये उत्पाद आपके केरल राज्य के हैं। ये विकल्प आपका सही होगा। पिछले साल जो है दिसंबर में केरल के अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति विभाग द्वारा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर लॉन्च किया गया था अमेजन गधिका उत्पाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 178 के बाद एक सौ नवासी नंबर प्रश्न है, आपसे पूछा है कि हुबेई कहां का एक लैंडलॉक प्रांत है। अब जाहिर सी बात है ये करंट में आया होगा तभी आपसे जीके में पूछा, तो इसको हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। हुबेई के बारे में जब हम बात करेंगे तो ये चाइना का एक प्रांत है, लैंडलॉक प्रांत है चाइना का, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। तो समझ गए ना, हुबेई जो प्रांत है आपका ये चाइना का है। दूसरी चीज इसको ध्यान रखिएगा, ये लैंडलॉक्ड है। आखिर ये क्यों आखिर जो है न्यूज में आया, क्योंकि आप जानते हैं कोविड टू थाउजेंड जो है वायरस के बारे में, जो कोविड नाइनटीन वायरस रहा, ठीक है, ये इसका प्रकोप बिंदु आपका क्या है, हुबेई प्रांत है। हुबेई में ही आपका क्या पड़ता है, इसकी जो राजधानी है, ठीक है, हुबेई मध्य चीन में एक लैंडलॉक प्रांत है, इसकी राजधानी वुहान है। वुहान ही आपका क्या है, जहां से ये कोविड नाइनटीन आपका वायरस फैला हुआ है, इसलिए इस चीज को ध्यान रखिएगा। प्रांत के नाम का अर्थ अगर देखा जाए हुबेई, तो हुबेई का अर्थ है झील के उत्तर में, समझ गए। इसके ये किस झील के उत्तर में है, इसकी झील पड़ती है वहां पर डोंगिंग, डोंगिंग झील के उत्तर में पड़ता है आपका, समझ गए, डोंगिंग झील।
तो मत बोलना। हुबोई आपका कहाँ का प्रांत है? चाइना का। चाइना और हुबोई प्रांत की राजधानी है वुहान। वुहान से ही फैला कोविड, समझ गए? आज दुनिया रो रही। 180 नंबर प्रश्न आपके सामने है, पूछ रहा, कह रहा है कि अन्य निगरानी क्षेत्राधिकार निम्न में से किसका औपचारिक नाम है? ठीक है, बताइए। अन्य निगरानी जो क्षेत्राधिकार है निम्न में से किसका जो है अतिरिक्त नाम है? ये नाम है आपका एफएटीएफ ग्रे लिस्ट का, ठीक है, ब्लैक लिस्ट नहीं, ग्रे लिस्ट का नाम है। ठीक है, ग्रे लिस्ट में जो लोग जाते हैं, क्योंकि इसमें पाकिस्तान पड़ा हुआ था, तो इसी पर एक बैठक चल रही है एफएटीएफ ग्रे लिस्ट की, ठीक है, कि इसको उसमें रखा जाए कि नहीं रखा जाए। आगे बढ़ते हैं, 180 के बाद 181 नंबर प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछ रहा है कि फिल्म फेयर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता एवं अभिनेत्री का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? ठीक है, फिल्म फेयर जो आपका अवार्ड आ, इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और अभिनेत्री किसे मिला? तो रणवीर सिंह और आलिया भट्ट, ये जोड़ी जो है, इन दोनों को जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और एवं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार दिया गया है। समझ गए? चलो भाई, और सर्वोत्तम अभिनेता का क्रिटिक अवार्ड जो मिला है ये आयुष्मान खुराना को फिल्म आर्टिकल 15 के लिए मिला है। ठीक है, और सर्वोत्तम अभिनेत्री का क्रिटिक अवार्ड जो दिया गया है भूमि पेडनेकर को और तापसी पन्नू को फिल्म सांड की आंख के लिए मिला है। समझ गए? एक सौ इक्यासी के बाद एक सौ बयासी नंबर है। एक सौ बयासी आपसे पूछ रहा है खासदार औद्योगिक महोत्सव का आयोजन कहां हुआ? खासदार औद्योगिक जो है महोत्सव का आयोजन कहां हुआ? इस महोत्सव का आयोजन नागपुर में किया गया। ए विकल्प आपका राइट होगा। नागपुर स्थित सूक्ष्म लघु और मझोले उद्यम विकास संस्थान में 14 से 16 मार्च के बीच में, 14 से 16 मार्च के बीच में जो है इसका आयोजन होना था। आगे बढ़ते हैं, एक सौ बयासी के बाद एक सौ तिरासी नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि भारत ने घुमंतु जंगली पशुओं के संरक्षण पर हस्ताक्षर कब किया था? बताइए, भारत ने घुमंतु पशुओं जो है जंगली पशुओं के संरक्षण पर हस्ताक्षर कब किया था? विकल्प सी आपका राइट होगा, उन्नीस सौ तिरासी की बात है। उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने जंगली पशुओं, ठीक है, घुमंती पशुओं के संरक्षण की संधि पर हस्ताक्षर किए थे। समझ गए? सी विकल्प आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, तिरासी के बाद चौरासी नंबर आपसे पूछा है, बेंगलोर ओपन। अगला आपसे पूछ रहा है कि Bangalore open ATP challenger tournament में सिंगल्स का खिताब किसने जीता? चलिए भाई बताइए फटाफट, सिंगल्स का जो खिताब जीता है ये जीता है जेम्स डकवर्थ ने। सी विकल्प आपका राइट होगा। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौरासी के बाद एक सौ पचासी नंबर प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत कब की गई? 2014, 15, 16 या 17? कल मैंने जनधन और इन सबसे बहुत सारे टॉपिक्स को आपको कवर कराया था, ये सब करंट में रहे इसीलिए इनके पूछे जाने की चांसेस हैं। 2015 में शुरुआत हुई थी मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की। आखिर इससे पूछा क्यों गया? क्योंकि आप जानते हैं 2015 में जब इसकी शुरुआत की गई थी, 15 से 17 के चरण में अगर देखा जाए तो 10 करोड़ से अधिक मृदा स्वास्थ्य कार्ड वितरित किए गए और दूसरे चरण में 11 करोड़ से अधिक जो है मृदा कार्ड वितरित किए गए।
तो इसकी शुरुआत कब? पंद्रह में की गई। छियासी नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, कह रहा है कि रक्षा मंत्रालय ने 2019 में भारतीय सेना के कितनी कोरों में अस्थायी नियुक्ति का प्रावधान किया था? ठीक है 19 में इससे पहले भारतीय सेना में महिलाओं की नियुक्ति को लेकर के खासकर, ठीक है, तो महिलाओं की नियुक्ति के लिए 10 कोरों में पहले ही प्रबंध किया जा सकता है। अब अस्थायी कमीशन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया है, समझ गए। इससे पहले 10 में होती थी, लेकिन अब जो है इसने सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सभी कोरों में अस्थायी कमीशन दिया जाए महिलाओं को। एक सौ सतासी नंबर प्रश्न आपके सामने है, पूछ रहा है अटल भूजल योजना को लागू करने के लिए हाल ही में भारत सरकार और किसके बीच समझौता हुआ? बताइए भाई। एक सौ सतासी नंबर अगर, अगर प्रश्न देखा जाए तो ये विकल्प आपका राइट होगा विश्व बैंक के बीच में। अटल भूजल योजना को लागू करने के लिए हाल ही में भारत सरकार और विश्व बैंक के बीच में समझौता हुआ है। देश में जमीन के अंदर पाए जाने वाले जो भूजल का स्तर है अपने यहाँ, ये लगातार डाउन हो रहा है, घट रहा है, इसी की वजह से ये समझौता हुआ है दोनों के बीच में। एक सौ सतासी के बाद एक सौ अट्ठासी नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है केंद्र सरकार ने देश की कामकाजी आबादी को कौशल संपन्न बनाने के लिए 2030 तक उच्च शिक्षा में कितने प्रतिशत के सकल दाखिला अनुपात का महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित किया है? ठीक है, 2030 तक कितना होना चाहिए उच्च शिक्षा के लिए? 50% का लक्ष्य हमने हासिल किया है। कल भी मैंने इस प्रश्न को कराया था, ठीक है, लेकिन वहां भाषा दूसरी थी। अगला आपसे पूछ रहा एक सौ नवासी, कह रहा है राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम की स्थापना कब की गई? जाहिर सी बात है ये करंट में रहा, इस वजह से आपसे पूछा गया। 18 जुलाई दो, 18 अक्टूबर 2010 की बात है जब इसकी स्थापना की गई थी, समझ गए, इसीलिए इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक सौ नवासी के बाद 190। 190 आपसे कह रहा है कि गुजरात के गांधीनगर में चल रहे कॉप थर्टीन सम्मेलन का शुभंकर क्या है। मैंने तो ये तो बताया था कि ये चल रहा है, इसका जो शुभंकर रखा गया है ये गिबी को रखा गया, सी विकल्प आपका सही होगा, समझ गए, गिबी, ठीक। ये जो गिबी है ये दक्षिण भारत की पारंपरिक कला विधा है गिबी, ठीक है, कोल्लम से ये प्रेरित है, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं, एक सौ नवासी के बाद ओ 190 के बाद एक सौ इक्यानवे आपसे पूछा है कि एक नया वेब फॉर्म स्पाइस प्लस जिसे हाल ही में समाचार में देखा गया है किसकी पहल है, बताइए। एक सौ इक्यानवे का सही प्रश्न अगर देखा जाए तो वो कारपोरेट कार्य मंत्रालय के द्वारा जो है स्पाइस प्लस, ठीक है, एक नया वेब फॉर्म लॉन्च किया गया है कारपोरेट कार्य मंत्रालय के द्वारा। एक सौ इक्यानवे के बाद एक सौ बानवे प्रश्न आपके सामने कह रहा मेडारम यात्रा का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? मेडारम यात्रा का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है, बताइए भाई। ये तेलंगाना राज्य में आपका मनाया जाता है, ठीक है, मेडारम यात्रा का त्यौहार, समझ गए, मत भूलना। बानवे के बाद एक सौ तिरानवे प्रश्न आपके सामने है। एक सौ तिरानवे प्रश्न आपसे पूछ रहा कि छिपकली लिजार्ड की एक नई प्रजाति जिसका नाम जो है साइट्रोडाइक्टाइलस अर्बुनस, ठीक है, है, कहां पाया गया है? एक छिपकली की नई प्रजाति मिली है और ये प्रजाति असम में मिली है, असम के गुवाहाटी में। तो ये विकल्प इसमें सही होगा, ठीक है। एक सौ तिरानवे के बाद एक सौ चौरानवे प्रश्न आपके सामने है, पूछ रहा है कि विश्व भाषा डेटाबेस एथनोलॉग द्वारा जारी नवीनतम रिपोर्ट में हिंदी विश्व में बोले जाने वाली बोलियों में किस स्थान पर है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हिंदी अब विश्व में बोली जाने वाली अगर स्थान देखें तो ये, ठीक है, किस स्थान में पहुंच गई? यह स्थान में पहुंच गई है तीसरी। सी विकल्प आपका राइट होगा। प्रथम स्थान पर अगर देखें तो अंग्रेजी भाषा है, प्रथम स्थान जरूर याद रखना इंग्लिश है, अंग्रेजी है। तृतीय भाषा आपकी हिंदी पहुंच गई। दूसरी भाषा अगर देखी जाए, ठीक है, तो दूसरी भाषा कौन सी होगी? चीन की मंदारिन। अभी तक क्या था, मंदारिन पहली भाषा थी, लेकिन अब इंग्लिश पहली भाषा हो गई, हिंदी तीसरी भाषा हो गई। समझ गए, मत भूलना। चौरानवे के बाद पंचानवे आपसे पूछा है कि ऑस्ट्रेलिया ने भारत को, भारत में अपना अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया? ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ने भारत में अपना अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया है? तो एक सौ पंचानवे का सही जवाब अगर हम देखें तो वो बैरी ओफ्रेल है, जिनको ऑस्ट्रेलिया ने भारत में अपना अगला जो है उच्चायुक्त नियुक्त किया है। एक सौ पंचानवे के बाद एक सौ छियानवे प्रश्न आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि जो एफएटीएफ यानी वित्तीय कार्रवाई कार्यबल रहा का एक सप्ताह का सम्मेलन कहां पर हुआ? ठीक है, जिस पर पाकिस्तान पर फैसला लेना था, यह सम्मेलन पेरिस में आयोजित हुआ था। सी विकल्प आपका राइट होगा। यहां पर फैसला यह लेना था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखें या निकाला जाए। अगला प्रश्न एक सौ सत्तानवे नंबर आपसे पूछ रहा है, उत्तर प्रदेश विशेष हो गया कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा राज्य विधानसभा में 2020-21 के वार्षिक बजट का आकार कितना है। ठीक है, तो एक सौ सत्तानवे हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। इस राज्य बजट जो सरकार है उत्तर प्रदेश सरकार, इसका बजट पांच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए का है। सी विकल्प आपका राइट होगा। ठीक है, चलिए एक सौ अट्ठानवे प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछ रहा है कि देश में उत्पादन के किस क्षेत्र में आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए किस नए अभियान चलाने को, ठीक है, निर्णय सरकार द्वारा लिया गया है। अभी मोटे अनाज का जो है उत्पादन बढ़ाना है, इसके लिए सरकार ने मोटे अनाज बोला, ठीक है, तिलहन का जो है उत्पादन बढ़ाने के लिए सरकार ने क्या किया, एक मिशन शुरू किया है और इस मिशन के द्वारा दस हजार, ठीक है, कृषि उत्पादक संगठनों को बनाने पर सरकार जोर दे रही। किसके लिए? तिलहन के लिए, मत भूलना, ठीक है। तिलहन के क्षेत्र में उत्पादन की आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए एक नया मिशन लॉन्च किया गया है। एक सौ निन्यानवे नंबर आप प्रश्न आपके सामने है, आपसे पूछा क्या है, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना से संबंधित इन कथनों पर विचार करिए। पहला बोला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के सूरतगढ़ में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत की थी। दूसरा बोला, इस योजना के पांच वर्ष पूरे हो चुके, पंद्रह पांच बीस, जाहिर सी बात है। इसके दो चरणों में 22 करोड़ से अधिक किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड जारी किए गए। तीसरा बोला, इस योजना का उद्देश्य हर दूसरे साल किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड जारी करना है ताकि उन्हें पता चल सके कि उनके खेतों की मिट्टी में किस चीज की कमी है। अब इसमें अगर हम देखा जाए कौन सा विकल्प सही है, तो इसमें जितने कथन कहे गए, पहला भी कहा गया, दूसरा भी, तीसरा, तीनों कथन आपके सही हैं। समझ गए। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं 200 नंबर पर।
200 नंबर पूछ रहा अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष बता दीजिए भाई। अनुसूचित अनुसूचित जो है जनजाति आयोग के अध्यक्ष बताइए कौन है। ठीक है, बी विकल्प आपका सही होगा, नंद किशोर साई है अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष। समझ गए क्यों? क्योंकि अभी जो है इसकी स्थापना देखें तो अनुच्छेद 338 में इसकी स्थापना की बात कही गई है, इसको भी मत भूलिएगा, डायरेक्ट भी आपसे पूछ सकता है। ठीक है, चलिए भाई अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए 201 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 201 नंबर में आपसे पूछा है कि बायो एशिया सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था। अब इसमें अगर हम बायो एशिया सम्मेलन के आयोजन की बात करें तो आप सभी को ध्यान है बायो एशिया जो सम्मेलन हुआ था इसका आयोजन हुआ था हैदराबाद में। डी विकल्प आपका सही है। और यह जो आयोजन हुआ था इसमें खासकर आपको ध्यान रखना है कि भारतीय फार्मा, सबसे पहली चीज किनके किनके बीच में आखिर किया गया, तो भारतीय फार्मा जो है और साथ ही साथ बायोटेक उद्योग, इन दोनों का एक तरीके से यह सम्मेलन रहा बायोटेक उद्योग से संबंधित। इसमें <clears throat> क्या चीजें आई, इन दोनों के सम्मेलन में क्या निष्कर्ष निकला, यह निष्कर्ष आया कि 2025 तक का, ठीक है, 2025 तक ये दोनों जो कंपनियाँ हैं, इन दोनों में मतलब जो करार हुआ है, इस करार के अनुसार 2025 तक 40 अरब डॉलर से बढ़कर, इस समय जो इनका मौजूदा व्यापार है ये 40 अरब डॉलर से बढ़कर 100 अरब डॉलर, ठीक है, 100 अरब डॉलर तक इनकी उम्मीद है कि इनका जो मौजूदा व्यापार है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, आगे बात करें, हर सम्मेलन में नोवार्टिस के जो सीईओ हैं, भारतीय फार्मा यानी नोवार्टिस के जो सीईओ हैं, जिनका नाम है <clears throat> इस समय अगर देखें तो इनका नाम है आपका डॉक्टर वास नरसिम्हन, डॉक्टर वास नरसिम्हन है। इनके द्वारा अगर देखा जाए जेनोम वैली एक्सेलेंस पुरस्कार इनको दिया गया है। डॉक्टर वास जो है नरसिम्हन को जेनोम वैली, ये जरूर ध्यान रखना है आपको, जेनोम वैली साथ ही साथ एक्सेलेंस पुरस्कार, जेनोम वैली एक्सेलेंस पुरस्कार जो है इनको सौंपा गया है, इस चीज का जरूर ध्यान रखना है। डॉक्टर वास नरसिम्हन को किसमें, बायो एशिया सम्मेलन में। आयोजन कहाँ हुआ, हैदराबाद में। समझ गए। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। 201 के बाद 202 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 202 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है कि रन फॉर इंडिया टी का आयोजन कहाँ किया गया, कोलकाता में, त्रिपुरा में, कर्नाटका में या फिर केरला में। रन फॉर टी इंडिया का आयोजन कहाँ किया गया, इसका सही जवाब हमें चुनना है। तो सही उत्तर अगर इसमें देखें, जो ऑप्शंस आपके दिए हैं उसमें सही सही विकल्प आपका है बी विकल्प Tripura. Run for tea India का जो आयोजन हुआ इंडिया टी, इसका आयोजन त्रिपुरा राज्य में हुआ है। और किस लिए किया गया, आखिर इसका नाम जैसा रहा, इसके पीछे उद्देश्य क्या रहा कि त्रिपुरा राज्य अपनी चाय को पूरे देश में बढ़ावा देने के उद्देश्य से इस जो है खेल एक तरीके से उत्सव प्रतियोगिता का आयोजन इसने किया था। साथ ही साथ इसमें किनका किनका योगदान रहा, तो इसमें भारतीय चाय बोर्ड ने त्रिपुरा चाय बोर्ड का योगदान किया है। किसने? जो भारतीय चाय बोर्ड है, भारतीय चाय बोर्ड के साथ साथ त्रिपुरा चाय बोर्ड का इसमें सहयोग रहा और दोनों ने मिलकर इस सम्मेलन का आयोजन किया था, रन फॉर इंडिया टी। तो यह आयोजित करने वाला आपका त्रिपुरा है। आगे बढ़ते हैं, 202 के बाद 203 आपसे पूछा है, कह रहा है ये थोड़ा सा और जरूरी है, भारत में अपनी तरह का पहला सिटी स्कैनर जिसका नाम सीमेंस सोमा जो है सोमाटम ड्राइव है, को अरुणाचल प्रदेश में कहां स्थापित किया गया? ठीक है, ये अपने तरीके का पहला सिटी स्कैनर है भारत में इस तरीके का लगने वाला, और इसका हमें पूछा है कि यह अरुणाचल प्रदेश में स्थापित हुआ, यह भी अब बात आपको पता है, लेकिन कहां पर अरुणाचल प्रदेश के जिले आपके दिए हुए हैं। इसमें अगर बात करें तो सही उत्तर है नाहरलागुन में। अरुणाचल प्रदेश का नाहरलागुन एक जिला पड़ता है, उस जिले में इसको स्थापित किया गया है। नाहरलागुन में Tombo Riba institute of health and medical science में, ठीक है, इसका उद्घाटन करने पहुंचे थे आपके मौजूदा गृह मंत्री अमित शाह जी, <clears throat> जहां पर उन्होंने इसका जो है उद्घाटन किया है, इस चीज को ध्यान रखना है। साथ ही साथ वहां ईटानगर में, अरुणाचल प्रदेश की जो आपकी मौजूदा राजधानी है ईटानगर में जो है एक और चीजें हुई हैं, राज्य पुलिस बल के नए मुख्यालय भी बना है और विधायक अपार्टमेंट की भी उन्होंने नींव रखी है। तो सबसे ज्यादा जरूरी आपका यह है कि अरुणाचल प्रदेश के नाहरलागुन जिले में इसको स्थापित किया गया है, जो भारत में अपनी तरह का पहला सिटी स्कैनर है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। दो, 2005 नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोगों की वार्षिक बैठक का आयोजन कहां हुआ? हरियाणा, दिल्ली, लखनऊ, नई दिल्ली या मुंबई? जब हम बात करेंगे राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में, तो इसका जो आयोजन हुआ है यह आयोजन आपका नई दिल्ली में किया गया। सी विकल्प आपका एकदम सही है। इसकी जो अध्यक्षता की वो किसने की? तो इसकी अध्यक्षता जो आपका राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, जिसके अध्यक्ष इस समय वर्तमान में आपके एच एल दत्तू हैं, इन्होंने किया था। ठीक है, एच एल दत्तू ने इसकी जो है अध्यक्षता की है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। एच एल दत्तू ने इसकी अध्यक्षता की और एच एल दत्तू आपके राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के इस समय वर्तमान में सदस्य वो हैं, ठीक है, अध्यक्ष हैं। अगला 206 नंबर पूछा है कि फीफा अंडर 17 विश्व कप टूर्नामेंट का आधिकारिक स्लोगन क्या है? Fulfil your dreams, let's go for victory, kick up the dream, just give your best. सही उत्तर अगर इसमें देखें 206 नंबर प्रश्न का, तो हमेशा ध्यान रखिएगा जो आपका फीफा जो है अंडर 17 विश्व कप है, इसका जो इस बार का आधिकारिक स्लोगन है वो स्लोगन है किक ऑफ द ड्रीम. ठीक है, यह विकल्प आपका सी राइट है। और विश्व कप टूर्नामेंट का जो ये आधिकारिक स्लोगन लॉन्च किया गया, उसके बाद केंद्रीय जो खेल मंत्री हैं अपने इस समय किरण रिजिजू, रिजिजू जी, इनके द्वारा क्या किया गया था, नई दिल्ली में अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप के लिए 5 मेजबान शहरों के नाम की घोषणा भी हो गई। ठीक है, ये 2 नवंबर से आपका शुरू हो चुका है शुरू होना है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। 21 नवंबर को फाइनल इसका मैच होना है, इसके भी आपको ध्यान रखना है। 2 नवंबर से शुरुआत होगा, 21 नवंबर को फाइनल मैच होगा। अपने यहाँ 5 मेजबान शहर बनाए गए हैं जहां पर इनके अलग-अलग मैच खेले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, 206 के बाद 207 आपसे पूछा है कि कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट कमांड का पता लगाने वाले किस कंप्यूटर साइंटिस्ट का हाल में निधन हो गया? Larry Tesler, Alan Turing, Donald Knuth या फरीड ब्रुक्स। अगर इसमें बात करें कि कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट कमांड का जो पता लगाए थे, जिन्होंने एक तरीके से इसकी एक रिसर्च करके दी, वो थे आपके लैरी टेस्लर। ए विकल्प आपका सही है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। इनका हाल ही में अभी चौहत-, जो है 74 वर्ष की आयु में निधन हो गया। समझ गए। 1960 के दशक में ये आपके सिलिकॉन वैली में काम करना प्रारंभ किया था उन्होंने, और धीरे धीरे फिर इन्होंने एक महान खोज दुनिया को बताई जो आपका कट कॉपी और पेस्ट कमांड होता है, जिस पर आज की दुनिया आधारित है। 7 के बाद 8 नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है सेवानिवृत्त जो लेफ्टिनेंट जनरल कौन से ऐसे हैं को राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण का सदस्य नियुक्त किया गया। ठीक है, अब आपको चुनना है सही जवाब, इसमें ध्यान रखिएगा सैयद अता हसनैन है जिनको राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का सदस्य नियुक्त किया गया है। तो डी विकल्प आपका राइट है। 208 के बाद 209 नंबर प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। 209 नंबर आपसे पूछ रहा कि पूरे विश्व में 21 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता? विश्व सामाजिक न्याय दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, विश्व विज्ञान दिवस या फिर विश्व सुरक्षा दिवस। जब हम बात करेंगे आपके 21 फरवरी की, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा यह पूरे विश्व में मनाया जाता और 21 फरवरी को आपका, ठीक है, जिन लोगों ने जवाब के तौर पर दिया है कौन सा वी विकल्प, वो लोग एकदम सही है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता। क्वेश्चन नंबर 9 के बाद 209 के बाद 210 देखते हैं। 210 आपसे पूछा है टोक्यो ओलंपिक का आधिकारिक आदर्श वाक्य निम्न में से क्या है? Unity by sports, unity by Tokyo, united by emotions, unity by Beijing. सही उत्तर अगर 210 नंबर आपका प्रश्न देखते हैं तो इसमें जो आपका सही जवाब होगा, जिन लोगों ने जवाब चुना है आपका यूनाइटेड बाय इमोशंस एकदम सही है। ठीक है, जो आपका टोक्यो ओलंपिक होने जा रहा है जापान की राजधानी में 2020 वाला, इसमें ठीक है ग्रीष्मकालीन आपका ओलंपिक है, इसकी जो मतलब आयोजन कर रहा है या मेजबानी कर रहा है वो आपकी जापान की राजधानी टोक्यो है। ऐसा दूसरी बार हो रहा है जब जापान में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन जो है हो रहा है, इस चीज को ध्यान रखिएगा सारे लोग। 210 के बाद 11 नंबर ध्यान दीजिए। 11 नंबर आपसे पूछा है ब्लू ओरिजिन प्रोग्राम, ठीक है, याद होगा ना, ब्लू ओरिजिन प्रोग्राम निम्न में से किससे संबंधित है? वायुयान से, अंतरिक्ष यान से, अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना या नासा के मिशन से संबंधित है? सही उत्तर अगर देखें कि ब्लू ओरिजिन प्रोग्राम जो है ये किसके अंतर्गत है, तो जिन लोगों ने भी विकल्प के तौर पर आपका चुना है बी, यह एक अंतरिक्ष यान से संबंधित आपका प्रोग्राम है। क्यों ऐसा? अमेरिकी जो आपकी खासकर इसमें देश कौन सा जुड़ा है, इससे अमेरिका जुड़ा है। अमेरिका निजी वित्त रूप से पोषित यह एक अंतरिक्ष यान है। अमेरिका का ये निजी वित्त पोषित जो है एक यान है। साथ ही साथ इसकी जो स्थापना हुई थी ये वर्ष 2000 में की गई थी। किसमें? वर्ष 2000 में। इस समय 2020 चल रहा है, यानी 20 सालों से ये काम कर रहा है। और इसकी स्थापना जेफ बेजोस ने जो है की थी। किसने? जेफ बेजोस ने। इस चीज को ध्यान रखना है। दूसरी चीजें, ब्लू जो आपका ओरिजिन प्रोग्राम है, इसका आखिर विजन क्या है? अगर इस विजन के बारे में बात करें कि 20 सालों से ही आखिर ये कार्य क्या कर रहा, हमेशा ध्यान रखिएगा ये है उस चीज पर कार्य करता है कि अंतरिक्ष में जो लगातार लोग रह रहे हैं और वहां काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रोग्राम का मुख्य उद्देश्य यह है कि पुनः प्रयोज्य लॉन्च वाहनों के साथ अंतरिक्ष तक पहुंच लागत को कम करना, क्योंकि अंतरिक्ष में आप जानते हैं वहां जितने स्टेशन है उसमें बहुत सारे लोग रह रहे हैं। 211 के बाद 212 नंबर प्रश्न आपके सामने है। आपसे पूछ रहा कि जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2021 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ठीक है, भारत है, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। जब इसका 212 नंबर सही उत्तर देखते हैं तो यहां जो जवाब मिलेगा, जिन लोगों ने जवाब आपका चुना है भारत, वो लोग एकदम सही है। भारत में आपके अंतर्राष्ट्रीय हॉकी ने, ठीक है, हाल ही में 2021 के लिए विश्व कप आयोजन जो 2021 का आयोजन है, इसका आयोजन भारत को देने की घोषणा की है। तो ये विकल्प आपका राइट है, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा। लेकिन साथ ही साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि महिला जो जूनियर विश्व कप का आयोजन है यह है साउथ अफ्रीका में होगा, दक्षिण अफ्रीका में होगा महिला वाला। लेकिन यहां पर जो होना है ये आपका जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप का होना है, ठीक है। लेकिन जूनियर जो वुमेन आपका हॉकी विश्व कप है इसका आयोजन साउथ अफ्रीका में होगा। बारह के बाद तेरह नंबर आप सभी के सामने, तेरह पूछ रहा देश के सबसे पहले खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल का आयोजन ओडिशा के किस शहर में किया गया? जब इसमें हम सही उत्तर देखते हैं तो इसमें सही जवाब होगा विकल्प ए, कटक। कटक में आपका खेलो इंडिया जो है विश्वविद्यालय खेल का आयोजन किया गया है सबसे पहले। तेरह के बाद चौदह नंबर आपसे पूछ रहा है कि दुनिया के सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? सरदार पटेल, मेलबर्न, कोलकाता का ईडन गार्डन्स। अभी तक आपका मेलबर्न था, लेकिन हिंदुस्तान के गुजरात प्रांत में सरदार पटेल स्टेडियम बनने के बाद यह आपका सबसे छोटा हो गया, जिसको आप मोटेरा स्टेडियम के नाम से जानते हैं, ठीक है। चौदह के बाद पंद्रह नंबर आपसे पूछ रहा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय अर्बन मिशन, अर्बन नहीं अर्बन मिशन कब शुरू किया गया था? इस बारे में अगर देखा जाए तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, यह आपकी शुरुआत हुई थी 21 फरवरी 2016 की बात है। आज इसको चार साल हो गए हैं। ये जो आपका श्यामा प्रसाद आपका मुखर्जी अर्बन मिशन है, इसमें 21 फरवरी को ही ये चीजें आई थी, ठीक। 21 फरवरी को इसका एक तरीके से स्थापना दिवस आता है। उस दिन क्या हुआ था, इस मिशन का उद्देश्य जो था वो था कि विकास की देहरी पर खड़े ग्रामीण क्षेत्रों में मूलभूत सुविधाओं को बढ़ावा देकर उनका आर्थिक विकास करना है, ठीक है। इसकी जो है इसको शुरुआत किसने किया था? 21 फरवरी 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी। 216 नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है किसे प्रधानमंत्री का नया सलाहकार नियुक्त किया गया है। जब हम नए सलाहकार के बारे में बात करते हैं मौजूदा प्रधानमंत्री के, तो अमरजीत सिंह और साथ ही साथ भास्कर खुलवे, इन दोनों व्यक्तियों को प्रधानमंत्री का नया सलाहकार अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। समझ गए? ये जो सलाहकार होता है इसका भी आपका जो पद होता है ये सचिव के समकक्ष होता है। ठीक है, 216 के बाद 217 नंबर आपसे पूछ रहा, कह रहा है कि ब्रिटेन के आर्थिक और व्यापारिक अनुसंधान केंद्र की रिपोर्ट के अनुसार भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कब बन जाएगा? इकोनॉमी से संबंधित है, बहुत जरूरी भी है। यह 2034 की बात है जब इंडिया जो है विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा, जैसा कि जो है ब्रिटेन ने बताया है। ब्रिटेन के आर्थिक और व्यापारिक अनुसंधान केंद्र की रिपोर्ट आई है। 2034 तक भारत विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न 217 के बाद 218 आपसे पूछा है, कह रहा तीन दिवसीय राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव कहां आयोजित हुआ? तीन दिवसीय यानी तीन दिन तक चलने वाला आपका राष्ट्रीय जैविक जो आपका खाद्य महोत्सव रहा, इसका आयोजन आपका नई दिल्ली में किया गया है। ये विकल्प यहां पर राइट है। अब इसका नाम देखिए, राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव, आखिर इसकी विशेषता क्या रही? इसमें किया क्या गया था? जैविक जो मुख्य रूप से इसका कार्य रहा, जैविक उत्पादों की तैयारी में जो महिला उद्योगी आपकी उद्योगी लगी थी उनको प्रोत्साहित करने के जो है उद्देश्य से इस जो है कार्यक्रम को आयोजन इस महोत्सव का किया गया। इस चीज को ध्यान रखिएगा। 18 के बाद 19 नंबर आपसे पूछा है बुढ़ा नाला, आखिर इस ऐसे प्रश्न क्यों आए? अब ये टीसीएस वाले पैटर्न पर हो गया। बुढ़ा नाला निम्नलिखित में से किस सहायक नदी की एक मौसमी नदी? अभी बुढ़ा नाला चर्चा में रहा तो इससे सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया, यह किस एक सहायक जो है मौसमी सहायक नदी है किसी नदी की, तो आपको दिमाग में बनाए रखना है यह सतलज नदी की आपकी सहायक नदी है बुढ़ा नाला। ठीक है, पंजाब मंत्रिमंडल ने क्या किया है, सबसे पहले चरण में अत्यधिक प्रदूषण वाले बुढ़े नाले की कायाकल्प के लिए 650 करोड़ रुपए यहां पर स्वीकृत किए हैं कि 650 करोड़ रुपए खर्च करके बुढ़े नाले को क्या किया जाएगा, प्रदूषण मुक्त किया जाएगा। 19 के बाद 20 नंबर सवाल आप सभी के सामने है, पूछ रहा आपसे, कह रहा हाल ही में खबरों में देखा गया संजीवपुरी विशेषज्ञ समूह किससे संबंधित है? संजीवपुरी, ठीक है, ये एक विशेषज्ञ हैं, इनके अध्यक्षता में एक समूह बना है। तो बताइए, कृषि निर्यात को प्रोत्साहित करने हेतु राज्यों के लिए मान जो है मापनीय प्रदर्शन संबंधी प्रोत्साहनों की सिफारिश के लिए है या अन्य कोई है? तो इसमें हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, जो आपका ये बना है, ठीक है, संजीवपुरी विशेषज्ञ समूह, ये इसीलिए बनाया गया है कि कृषि निर्यात को प्रोत्साहित करना है। राज, इसके लिए राज्यों के लिए मापनीय प्रदर्शन संबंधी प्रोत्साहनों की सिफारिश भी करना है। ठीक है, तो ये विकल्प आपका यहां पर एकदम राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं 20 के बाद 21 नंबर प्रश्न पर। 21 नंबर आपसे पूछा है कि राष्ट्रीय जैविक भोजन जो है उत्सव कहां मनाया गया? राष्ट्रीय जैविक भोजन उत्सव कहां मनाया गया? नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या कोलकाता? जब इसमें हम सही उत्तर देखेंगे तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, यह दो दिवसीय आपका आयोजन रहा, 21 से 23 फरवरी 2020 के बीच में चला है और इसका आयोजन नई दिल्ली में ही किया गया। ये विकल्प आपका राइट है, 21 से लेकर 23 फरवरी तक चला है, समझे। इसमें लगभग 150 संख्या बल में महिला उद्यमियों ने भाग लिया था। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। इसके बाद 222 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है। 222 नंबर अब ये इस वजह से आपके सामने आया है क्योंकि अभी 8 मार्च से पहले 8 मार्च आना था, तो उससे पहले बहुत सारी चीजें जो है आपसे पूछी गई। कह रहा है प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत किसानों के बीच फरवरी तक कितने करोड़ रुपए का वितरण किया गया? ठीक है, बताइए। तिरपन हजार करोड़, छियासठ है, पचहत्तर है, पचास हजार आठ सौ पचास है। हमेशा दिमाग में बना लीजिए, जो प्रधानमंत्री किसान आपकी योजना चलाई जा रही है, इस योजना के तहत फरवरी तक अगर देखा जाए तो किसानों को लगभग पचास हजार आठ सौ पचास करोड़ रुपए वितरित किए गए हैं। ठीक है, इस योजना को जो है 24 फरवरी को एक साल हो गया, 24 फरवरी को एक साल पूरा हो गया है, इस वजह से यह चर्चा में आई थी। तो अगले फरवरी तक, मतलब एक साल फरवरी तक देखा जाए तो किसानों को पचास हजार आठ सौ पचास करोड़ रुपए इसके द्वारा दिए गए। इसका जो है पिछले साल फर-, 24 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी ने गोरखपुर से इसकी शुरुआत की थी, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसकी शुरुआत गोरखपुर से करी थी। आगे बढ़ते हैं, दो हजार, अ, दो सौ बाईस के बाद दो, अ, अगला प्रश्न आप सभी के सामने है। 223 नंबर आपसे पूछा है कॉप 13 वाला, जीव जंतुओं की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से संबंधित तेरहवां C M S C O P thirteen कहां पर संपन्न हुआ? ठीक है, कॉप 13 जो सम्मेलन आयोजन हुआ ये कहां पर हुआ है आप सभी को मालूम है। कॉप 13 का जो आयोजन किया गया ये है गुजरात के गांधीनगर में इसका आयोजन हुआ था। ये उत्तर आपका एकदम सही है, समझ गए। ये जीव जंतुओं की जो प्रवासी प्रजातियां होती हैं उनके संरक्षण से संबंधित आपका सम्मेलन था कॉप 13। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 223 के बाद 224 नंबर आप सभी के सामने है। आपसे पूछा है श्यामा प्रसाद मुखर्जी ग्रामीण मिशन के चौथे वार्षिक समारोह का आयोजन कहां किया गया?
जब इसमें हम सही उत्तर देखेंगे कि आखिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ग्रामीण मिशन का चौथा जो वार्षिक समारोह रहा, इसका आयोजन कहाँ हुआ, इसका भी आयोजन आपका नई दिल्ली में किया गया था। ए विकल्प आपका सही है। आगे बढ़ते हैं 224 के बाद 225 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा कि नौसेना की किस दिव्यांग बच्ची को खुले पानी में तैराकी में विश्व रिकॉर्ड बनाने के लिए सम्मानित किया गया। दिव्यांग है वो बच्ची, फिर भी तैराकी में इसने जो है विश्व रिकॉर्ड बनाया है, इसके लिए सम्मान दिया गया है जीआरआई को। डी विकल्प आपका एकदम सही है। जीआरआई वह बच्ची है जिसने, ठीक है, ये आईएनएस सिकरा में तैनात आर्म्स द्वितीय में मास्टर चीफ हैं मदन राय, उनकी ये बेटी है, मदन राय की ये बेटी है। और इस जो है लड़की ने क्या किया है, दिव्यांग होकर के भी तैराकी में विश्व रिकॉर्ड बनाया है अपने आप में, तो ये बहुत बड़ी चीज है। आगे बढ़ते हैं, 225 के बाद 226 नंबर आपके सामने है। सवाल पूछा है, कारोबार में सुगमता यानी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की सरकार की पहल के तहत किस मंत्रालय ने S P I C I plus, ठीक है, नाम से एक नया वेबफॉर्म लॉन्च किया है। तो जब हम बात करेंगे आपका किसका, S P I C I की, ठीक है, या जिसको आप सिप्सी बोल सकते हैं, सिपिकी बोल सकते हैं, जो भी बोलना चाहें, इसको लॉन्च आपके किसके द्वारा किया गया है, इसको लॉन्च किया है आपके कारपोरेट कार्य मंत्रालय ने। ए विकल्प आपका एकदम राइट आंसर है, मत भूलिएगा। 226 के बाद 27 आपसे पूछा है, 227 नंबर आपसे कह रहा है, थोड़ा सा मैं जूम बढ़ा रहा हूं, आपसे कह रहा है कि आयुध अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ जो आया था उन्नीस सौ उनसठ में, इसमें एक अधिसूचना भी हाल ही में जारी की गई है तथा आयुध नियम 2016 में किए गए बदलाव से संबंधित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला कथन बोला है कि जो नया नियम आपका आया है 19 वाले में, इसके अनुसार अब अंतरराष्ट्रीय पदक विजेता है या कोई विख्यात निशानेबाज है को कुल 12 तक जो है कुल 12 तक अतिरिक्त शस्त्र रखने की रियायत दी गई, जो पहले 5 थी। अब बोल रहा है वो व्यक्ति जो है 12 शस्त्र रख सकता। दूसरा बोल रहा इन रियायत वर्गों के शस्त्रों के अतिरिक्त भी खिलाड़ी दो शस्त्र आयुध अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ के बतौर एक सामान्य नागरिक भी रख सकते हैं। तीसरा बोला गृह मंत्रालय ने आयुध अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में आयुध अधिनियम संशोधन 2019 के तहत किए गए संशोधनों के कारण आयुध नियम 2016 में अन्य जरूरी संशोधन भी किए हैं। अब इनमें से हम सही उत्तर देखें तो हमेशा ध्यान रखिएगा, इसमें जो आपका सही उत्तर है यह कथन आपका दूसरा और तीसरा सही है, यानी बी जवाब आपका सही है। पहला नियम इसलिए नहीं सही है क्योंकि इसमें कह रहा है कि नए नियम जो आए हैं 19 में, इसके अनुसार अंतरराष्ट्रीय अगर कोई पदक विजेता है या विख्यात निशानेबाज है को कुल 12 तक अतिरिक्त शस्त्र रखने की हिदायत रियायत दी गई, जो पहले 5 थी, ये पहले आपकी 7 थी, अब जाकर के इसको 5 और बढ़ा के 12 कर दिया गया। तो बाकी आपके दोनों कथन सही थे, इसी में यह गलती थी।
27 के बाद 28 नंबर पर बढ़ते हैं। 28 नंबर आपसे पूछ रहा है, कह रहा है जो गणतंत्र दिवस परेड 2020 के लिए सेना के सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दस्ता का पुरस्कार किसे दिया गया? ठीक है, सेना का सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दस्ता आपका कौन बना है? वो बना है आपकी इंडियन एयरफोर्स, वायुसेना को दिया गया है। इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 28 के बाद आपका 29 नंबर प्रश्न है, आपसे पूछा है कि फिल्म हिडन फिगर से संबंधित प्रसिद्ध हुई नासा की गणितज्ञ का क्या नाम है जिनका 101 वर्ष की आयु में निधन हो गया? हिडन फिगर्स जो आई थी मूवी इसकी, इनसे ये फेमस हुई थी और वो थी कैथरीन जॉनसन। सी विकल्प आपका राइट है, कैथरीन जॉनसन। ठीक है, ये नासा के कंप्यूटर पूल की एक प्रमुख हिस्सा थी। इन्होंने अपोलो थर्टीन, अपोलो जो थर्टीन रहा उसको चंद्रमा चंद्रमा पर उतरने और अंतरिक्ष यात्रियों का सकुशल पृथ्वी पर लाने में महत्वपूर्ण गणनाएं की थी। और इन्हीं पर 2016 में हॉलीवुड ने एक मूवी उतारी थी, ठीक है, जिसका नाम दिया था द हिडन फिगर्स। 2017 में इनके सम्मान में कैथरीन जी जॉनसन, ठीक है, एक नाम से रिसर्च फैसिलिटी भी नासा ने प्रारंभ की है। इनके ही नाम से एक रिसर्च फैसिलिटी भी नासा ने इनके सम्मान में शुरू की है। 29 के बाद 30 नंबर आपसे पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी पर मैच फिक्सिंग के आरोप के कारण सात वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल ने निम्न में से किस खिलाड़ी पर मैच फिक्सिंग के आरोप में सात वर्ष का अभी जो है प्रतिबंध लगाया है? इसमें जब सही उत्तर देखते हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा वह खिलाड़ी आपका है यूसुफ अब्दुल रहीम अल बालुशी। ए विकल्प आपका सही है। यह किससे संबंधित है? इन पर जो प्रतिबंध लगाया गया ये अगले सात साल तक लगाया है, ठीक है। और इन पर यह बोला गया कि ये मैच को प्रभावित करने के लिए भ्रष्टाचार निरोधक जो संहिता है आईसीसी की 2.1.1 को इन्होंने प्रभावित किया, इस वजह से इनको बैन कर दिया गया, सात साल के लिए सीधा बैन किया है। 230 के बाद 31 आपसे बोल रहा कि यूनिसेफ द्वारा जारी हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार किस दक्षिण एशियाई में बाल कुपोषण तेजी से घटा? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। यूनिसेफ ने जो रिपोर्ट जारी की है उसके यूनिसेफ के अनुसार जो आपका बाल कुपोषण है ये है सबसे तेजी से घट रहा है बांग्लादेश में, ठीक है। दक्षिण एशियाई देश बांग्लादेश है जहां पर आपका बाल कुपोषण तेजी से घट रहा है, समझ गए। 231 के बाद 232 नंबर प्रश्न पर बढ़ रहे। 232 आपसे पूछा है कि किस शहर में स्थापित राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की 25 फरवरी 2020 को पहली वर्षगांठ मनाई गई? आप सभी जानते हैं यह जो स्मारक है ये आपका नई दिल्ली में स्थापित किया गया है। डी विकल्प आपका सही है।
मतलब पिछले साल ये 25 फरवरी 2019 को वो पहली बार इसको शुरू किया गया था और इस बार इसकी वर्षगांठ मनाई गई, पहली वर्षगांठ। 33 नंबर सवाल आपसे पूछा है 233 भारत द्वारा 2020 में किस शहर में राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? चंडीगढ़ है, बेंगलोर है, पुणे है, नई दिल्ली है। तो इसमें जब हम सही उत्तर देखेंगे 2022 में राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी जो चैंपियनशिप है, इसका आयोजन कहां पर होना था? चंडीगढ़ में होना था। ये विकल्प आपका एकदम राइट है। समझ गए? आगे बढ़ लेते हैं। ये जुलाई में आपका होना है, 27 जुलाई से 7 अगस्त के बीच में, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं। अगला 234 नंबर आपसे पूछा है, कह रहा है मेनालिया, मेलानिया ट्रंप द्वारा दिल्ली के सरकारी स्कूलों में किस शिक्षा प्रणाली को देखने के लिए विशेष दौरा किया गया? Personal class, happiness class, laughing class या योगा क्लास? किसको देखने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति की, ठीक है, पत्नी मेलानिया ट्रंप ने दिल्ली के स्कूलों का विजिट किया? तो ये हैप्पीनेस क्लास को देखने के लिए गई थी। बी विकल्प आपका राइट है, ठीक है। ये दिल्ली सरकार द्वारा सरकारी स्कूलों में शुरू की गई हैप्पीनेस क्लास का जायजा लेने अमेरिका की प्रथम महिला मेलानिया ट्रंप ने एक सरकारी स्कूल का दौरा किया था। समझ गए? और वो जिस स्कूल में गई थी वो दक्षिण दिल्ली में स्थित नानकपुरा का एक स्कूल है, ठीक है, जहां पर उन, उन्होंने इस चीज का दौरा किया। 34 के बाद 35 नंबर पर आते हैं। 235 आपसे बोला कि किस देश में 2003 से नजरबंद बौद्ध भिक्षु जिनका नाम थिक क्वांग डुक है का हाल ही में निधन हो गया। ये 2003 से लगातार जो है नजरबंद थे और इनका हाल ही में डेथ हुआ है। यह देश आपका वियतनाम है। वियतनाम में जो इनको नजरबंद कर दिया गया था। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। 235 के बाद 236 नंबर प्रश्न आपके सामने है। पूछ रहा किस राज्य सरकार ने कॉलेज के छात्रों को वित्तीय सहायता देने हेतु जगन्ना वसाठी दिव्याना योजना जो है प्रारंभ की है? वो कौन सी राज्य सरकार है? जब इसमें हम बात करेंगे तो वो राज्य सरकार बिल्कुल जो आप सोच रहे हो आंध्र प्रदेश ही आपका राइट ऑप्शन है। आंध्र प्रदेश सरकार ने, ठीक है, जो इस समय वहां के मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम आप सभी जानते हैं, वाई एस जगमोहन रेड्डी। कौन? वाई एस जगमोहन रेड्डी, उन्होंने इसकी शुरुआत की है। समझ गए? अब मत भूलिएगा, हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा कि जो आपकी जगन्ना वसाठी दीवा, दीवेना योजना है, ठीक है, या दीवाना योजना भी मिल सकती है, ये किसके द्वारा? आंध्र आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा चालू की गई है। 236 के बाद दो सौ सैंतीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने कह रहा, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में दिल्ली विधानसभा का स्पीकर चुना गया? अभी फरवरी में आपका चुनाव था और फिर रिजल्ट आया तो उसी में पूछ रहा, यहाँ डी विकल्प आपका सही होगा, श्री राम निवास जो है गोयल को, इनको अभी क्या किया गया है, दिल्ली विधानसभा जो नई गठित हुई, अरविंद केजरीवाल फिर से मुख्यमंत्री बने, तो उसमें उस कार्यकाल में इनको क्या चुना गया, स्पीकर चुना गया है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, दो सौ सैंतीस के बाद दो सौ अड़तीस नंबर आपसे पूछ रहा, कह रहा निम्नलिखित में से किसे हाल ही में national hydro electric power corporation का चेयरमैन और प्रबंध निदेशक चुना गया? विजय सरदाना, अभय कुमार सिंह, अंकुश पाल या नीतीश नितिन नारायण वर्मा। हमेशा इसको दिमाग में बनाए रखिएगा। इसमें अभय कुमार सिंह को national hydro electric power corporation का चेयरमैन और प्रबंध निदेशक दोनों नियुक्त किया गया है। ठीक है, इनकी जो सेवानिवृत्ति होनी है, ठीक है, ये 31 अगस्त 2020 को होगी आगे, वो 31 अगस्त 2022 तक इनका कार्यकाल बना रहेगा। ठीक, उसके बाद इस समय जो है, जैसे मौजूदा अगर देखा जाए तो मौजूदा ये स्थान लेने जा रहे हैं रतीश कुमार का, रतीश कुमार, ठीक है, इस समय मौजूद थे, उनकी जगह पर इनको नियुक्त किया गया है। अड़तीस के बाद उनतालीस नंबर आप सभी के सामने पूछ रहा, मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री श्री संजय धोत्रे ने स्वच्छ वायु प्रौद्योगिकियों के बारे में आयोजित प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया? जब हम बात करेंगे जो आपके मौजूदा मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री हैं संजय धोत्रे जी, इन्होंने, ठीक है, एक स्वच्छ वायु प्रौद्योगिकी से संबंधित आयोजन की जो प्रदर्शनी रही, इसका उद्घाटन राजधानी नई दिल्ली में किया है। ठीक है, ए विकल्प यहां पर सही है। आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या किया गया प्रदर्-, इस प्रदर्शनी में जो है आईआईटी बॉम्बे, रोपड़ और धनबाद और दिल्ली के द्वारा स्वच्छ जो आपकी एयर क्वालिटी के बारे में जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं जानकारियां देती हैं, इन सभी का प्रदर्शन हुआ है। 40 नंबर आपसे पूछ रहा, ये भी चर्च जो है करंट का विषय है, भारतीय आदिम जाति सेवक संघ से संबंधित कथनों पर ध्यान दें। इसका 24 अक्टूबर 1948 को पूज्य ठक्कर बापा द्वारा गठन किया गया। ठीक, पूज्य ठक्कर बापू होगा, फिर ठक्कर बापा या ठक्कर बापू दोनों मिलता है। Thakkar Bapa servants of Indian society के समर्पित सामाजिक कार्यकर्ता थे। तीसरा बोला, संघ के पहले अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो देश के पहले राष्ट्रपति बने और जब तक जीवित रहे वह राष्ट्रपति पर बने रहे। अब भारतीय आदिम जाति सेवक संघ से संबंधित हम इन कथनों में जो कथन सही हैं उनको हमें चुनना है, तो हमेशा दिमाग में बनाए रखिएगा, जब इसमें हम सही उत्तर देखेंगे तो ये चीज एकदम दिमाग में होनी चाहिए आपके कि इसमें जितनी भी बातें आपसे कही गई, इसका जो गठन हुआ ये 24 अक्टूबर 1948 को हुआ था। ठीक है, और गठन किसके द्वारा? ठक्कर बापा के द्वारा किया गया। Thakkar Bapa servants of Indian society के समर्पित सामाजिक कार्यकर्ता थे।
और इस संघ के पहले अध्यक्ष कौन? आपके पहले देश के राज्य वो राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, तो इसमें तीनों विकल्प आपका सही है, उपरोक्त सभी जो है कथन इससे संबंधित हैं और सत्य हैं। 241 नंबर आपसे पूछ रहा है, ये बहुत ज्यादा चर्चा में चला, ब्लू डॉट नेटवर्क के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला तो बोला कि ब्लू डॉट जो नेटवर्क है वैश्विक अवसंरचना विकास के लिए उच्च गुणवत्ता वाले विश्वसनीय मानकों को बढ़ावा देने के लिए सरकारों, निजी क्षेत्र और नागरिक समाज को एक साथ लाने के लिए बहुहितधारक पहल है। यानी सभी को आपस में कनेक्ट करने के लिए इसको बनाया गया है ब्लू डॉट नेटवर्क को। दूसरा बोल रहा यह चीन द्वारा की गई एक पहल है, यानी इसकी शुरुआत चीन ने की है। तो इसमें जब हम देखेंगे कि कौन सा इसमें सही उत्तर है, हमेशा ध्यान रखिएगा कि ये जो ब्लू डॉट नेटवर्क है, जब आपके अमेरिकी राष्ट्रपति भारत में दौरे पर आए थे उस दौरान चर्चा में आया था कि अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप और भारतीय प्रधानमंत्री के बीच में इस पर चर्चा हो गई। ये जो ब्लू डॉट नेटवर्क है ना, अगर इसके बारे में आप देखें तो वैश्विक जो अवसंरचना है विकास के लिए उच्च गुणवत्ता वाले विश्वसनीय मानकों को बढ़ावा देने के लिए सरकारी, निजी क्षेत्र और नागरिक समाज को एक साथ लाने की बहुहितधारक पहल है। ठीक है, तो ये चीज आपका पहला कथन सही हो गया। दूसरा अगर देखें, यह प्रस्ताव अमेरिका की इंडो पैसिफिक रणनीति का हिस्सा है, तो इसमें जैसे पहल चीन की द्वारा की गई, ये गलत हो जाएगा, तो केवल एक सही होगा कथन, ए विकल्प यहां पर राइट है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, 241 के बाद 42 नंबर आपसे कह रहा, हाल ही में खबरों में देखी गई, क्या बोल रहा, क्राइसोपेडोट्रोपिस, ठीक, और आगे नाम दिया है ग्रेटा थनबर्ग। पूरा नाम सुनिए इसका, क्रैस क्राइसोपेडोटोरो जो है ट्रोरिप्स, और फिर ग्रेटा थनबर्ग क्या है। अब ग्रेटा थनबर्ग के बारे में आप सारे लोग पढ़े हैं, लेकिन ये है क्या? हाल ही में पाया गया डायनासोर का जीवाश्म या उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों से घोंघे की नई प्रजाति या केपलर अंतरिक्ष दूरबीन द्वारा खेजा खोजा गया पृथ्वी के आकार का कोई ग्रह या इनमें से यह कोई नहीं है। तो इसको दिमाग में आप बना लीजिए, जो स्वीडिश की आपकी कार्यकर्ता हैं जलवायु से संबंधित, ग्रेटा थुनबर्ग या जो भी आप थर्नबर्ग भी बोलते हैं, जैसा भी नाम उनका बोले, इन्हों इनके नाम पर एक घोंघे की नई प्रजाति रखी गई है, स्नेल जिसको आप बोलते हैं, तो घोंघे की नई प्रजाति का नाम इनके नाम पर रखा गया है। ठीक, तो इसमें जो विकल्प आपका सही होगा, यह विकल्प आपका बी राइट है। ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में घोंघे की एक नई प्रजाति पाई गई है, तो इस प्रजाति का नाम जो है किसके, ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर कर दिया गया है। बयालीस के बाद तैंतालीस नंबर आप सभी के सामने पूछ रहा आपसे, कह रहा हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
पहला बोल रहा कि हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि राज्य 100 प्रतिशत एलपीजी गैस कवरेज करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। दूसरा बोल रहा, बिना एलपीजी कनेक्शन के राज्य के सभी घर इसके लिए पात्र थे, यानी जहां पर एलपीजी कनेक्शन नहीं है वो भी इस योजना के लिए सारे लोग पात्र थे। क्या ऐसी बातें सही हैं? इसमें ध्यान दीजिएगा, ये बात है आपके दिसंबर 19 की, ठीक है, दिसंबर 2019 की बात है। क्या हुआ था, हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने घोषणा की कि यह राज्य जो है 100 प्रतिशत एलपीजी गैस कवरेज करने वाला राज्य बना है और वो भी देश का पहला राज्य। तो पहला कथन आपका सही है इस योजना से। दूसरा बोल रहा, ठीक है, कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के कार्यान्वयन के बाद राज्य सरकार ने मई 2018 में शेष घरों को कवर करने के लिए हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना शुरू की। तो दूसरा आपका जो है इसमें कहीं से भी आपका सही नहीं होगा, पहला कथन आपका सही होगा, ठीक है। यानी जो गवर्नमेंट ने शुरू किया था उज्ज्वला योजना, उसके अंतर्गत जिन्हें नहीं मिला है उन्हें जो है ये कनेक्शन दिया जा रहा। 43 के बाद 44 नंबर सवाल आप सभी के सामने है। आपसे कह रहा कि पूर्वोत्तर क्षेत्र द्वारा पहला बांस औद्योगिक पार्क असम के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हमेशा ध्यान रखिएगा। यानी पूर्वोत्तर क्षेत्र में यह पहला बांस औद्योगिक पार्क है, असम के किसी जिले में हो रहा है। उस जिले की अगर बात करें तो उस जिले का नाम है दीमा हसाओ। डी विकल्प आपका राइट है। और यह भारत का पहला बांस औद्योगिक पार्क है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। लगभग 50 करोड़ रुपए की लागत से इसको जो है स्थापित किया जा रहा है और लगभग 75 हेक्टेयर भूमि पर, 75 हेक्टेयर भूमि पर जो है इसको 50 करोड़ पैसे के साथ जो है निवेश के साथ इसको लागू किया जा रहा है, स्थापित किया जा रहा है। मार्च 2021 तक इसके पूरा होने की संभावना है। कब तक? मार्च 2021 तक, ठीक है। तो इसमें फरवरी माह से बनने वाले आपके लगभग 244 प्रश्न रहे। इसको ध्यान से देखिए, इसकी पीडीएफ आपको जल्द उपलब्ध होगी, ठीक है। ऐप पर आपको पीडीएफ मिलनी है, इसलिए इस चीज को बहुत ध्यान से देखिएगा सारे लोग, ठीक है। बाकी अन्य भी आपको वीडियोज मिलती रहेंगी। आप Pariksha Plus पर बहुत सारी सीरीज चलाई जा रही है, लाइव क्लासेस चलाई जाती है, इसलिए हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी पुश कर देना है, जब आपकी कोई लाइव क्लास हो तो उसमें आपको लाइव नोटिफिकेशन मिलता रहे। ऐसे जल्द ही सीरीज के साथ जनवरी की भी, ठीक है, दिसंबर की भी, अन्य सारी सीरीज के साथ मैं आपको जल्दी मिलूंगा। तब तक मस्त होकर इस चीज को पढ़िए। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।